Hey what's up guys, Anuj here और आज की इस वीडियो के अंदर हम Python सीखने वाले हैं बहुत ही बिगिनर फ्रेंडली तरीके से। आज हम बहुत बेसिक टॉपिक्स कर रहे होंगे Python के और एडवांस टॉपिक्स भी कर रहे होंगे। आज की वीडियो इस तरीके से बनाई यार जिससे कि अगर आप लोग बिल्कुल बिगिनर हो, आप लोगों को बिल्कुल प्रोग्रामिंग नहीं आती तो भी आप इसके साथ फॉलो कर सकते हो और आप अपनी Python as a first programming language भी सीख सकते हो। Python का यूज करके आप लोग कमाल कमाल की चीजें कर सकते हो आज की डेट में। Python in 2021 is very important और आप लोग मल्टीपल टाइप के प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। आप लोग डेटा साइंस के अंदर जा सकते हो, आप लोग मशीन लर्निंग कर सकते हो, राइट, आप लोग डेटा एनालिटिक्स कर सकते हो, आप लोग ऑटोमेट कर सकते हो चीज़ों को। आजकल हर जगह Python यूज़ हो रही होती है। आप लोगों के सीबीएसई बोर्ड के अंदर Python डाला गया है, तो आप लोग इस वीडियो के जरिए अपने सीबीएसई बोर्ड के लिए भी पढ़ सकते हो। और आप लोग अगर कहीं कंपनी वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हो तो वो भी आप लोग कर सकते हो। बहुत ही ईजी तरीके से हम लोग सीख रहे होंगे, स्टेप बाय स्टेप जा रहे होंगे। तो आज हम बहुत ही बेसिक टॉपिक्स लाइक आपके वेरिएबल्स क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं, आप लोगों की if else condition, for loops, ये सब चीज़ें देख रहे होंगे। देन थोड़े एडवांस टॉपिक्स भी देख रहे होंगे like different type of data types, आपके Sets कैसे काम करते हैं, लिस्ट क्या होता है, Dictionary क्या होता है, Tuples क्या होते हैं। देन आप लोगों के थोड़े और चीज़ें लाइक Functions किस तरीके से काम करते हैं और आपकी File Handling क्या होती है, ठीक है, File Handling कैसे करते हैं Python के अंदर। तो ये सारे के सारे टॉपिक्स हम कवर कर रहे होंगे आज की इस एक वीडियो के अंदर। आज की वीडियो को आप लोगों को किस तरीके से देखना है, अगर आप लोग एकदम बिगिनर हो प्रोग्रामिंग के अंदर तब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि थोड़े थोड़े चंक्स को देखो, प्रैक्टिस करो, उसके बाद फिर आगे पढ़ो, उसके बाद दोबारा से पढ़ो, उसके बाद प्रैक्टिस करो, फिर आगे बढ़ो, इस तरीके से आगे बढ़ो। बट अगर आप लोगों को ऑलरेडी Python आती है और आप लोग एज अ रिविजन देखना चाहते हो तो आप लोग पूरा का पूरा एक सिटिंग के अंदर इस वीडियो को देख सकते हो। तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं यार बाय इंस्टॉलेशन ऑफ Python. आप लोगों को विंडोज के अंदर Python इंस्टॉल करना पड़ेगा। मैक के अंदर ऑलरेडी Python आता है, आप लोगों का 2.7 फिलहाल मैक के अंदर डल के आता है क्योंकि मैक के अंदर सॉफ्टवेयर्स को Python की जरूरत पड़ती है चलने के लिए। बट स्टिल हम Python इंस्टॉल करेंगे मैक के अंदर क्योंकि हम Python 3 के अंदर अपना काम करने वाले हैं, राइट। तो उसको इंस्टॉल करने के लिए आपको यार python डॉट ओ आर जी पर जाना है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ से आप लोगों को डाउनलोड्स में जाना है और उसके बाद अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से डाउनलोड कर लेना है। विंडोज़ हो, लिनक्स हो, मैक हो, उसके हिसाब से आप लोग डाउनलोड कर लोगे। अभी फिलहाल इसका 3.10 वर्जन है, इसको आप लोगों को डाउनलोड करना है। उसके बाद इंस्टॉलर को क्लिक करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। बस एक चीज़ का ख्याल रखना विंडोज़ के लिए कि जब आप विंडोज़ में इसे इंस्टॉल कर रहे होते हो तो नेक्स्ट नेक्स्ट करते टाइम पे एक ऑप्शन आता है कि add Python 3.10 to the path या फिर add Python 3.10 to environment variables, तो उसको जरूर टिक कर देना सो दैट आप लोग Python को डायरेक्टली टर्मिनल से एक्सेस कर पाओ। अदरवाइज आप लोगों को खुद से जाना पड़ेगा, उसको पाथ को ऐड करना पड़ेगा एनवायरनमेंट वेरिएबल के अंदर जाके, ठीक है। इसके बाद आप लोगों को अपना टर्मिनल खोलना है। आप लोग विंडोज़ के अंदर तो अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर सकते हो या फिर अगर मैक के अंदर तो अपना टर्मिनल ओपन कर सकते हो और टर्मिनल से आप लोग Python को बहुत ईजिली एक्सेस कर सकते हो। तो ये रहा मेरा टर्मिनल। अगर आप लोगों को चेक करना है कि आपका Python ठीक से इंस्टॉल हुआ या नहीं हुआ है तो उसके लिए आपको लिखना है Python 3 हाइफन हाइफन वर्जन। तो मैक के अंदर मुझे लिखना पड़ता है Python 3 हाइफन हाइफन वर्जन। अगर आप लोग विंडोज़ के अंदर हो तो आपको लिखना है सिर्फ Python हाइफन हाइफन वर्जन, ठीक है। आप लोगों को वहाँ पे Python 3 नहीं लगाना। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मैक के अंदर ऑलरेडी Python 2.7 डला हुआ है, तो अगर मैं यहाँ पे लिखूंगा Python हाइफन हाइफन वर्जन तो मुझे वो पुराने वाले Python का वर्जन यहाँ पर बता रहा होगा, इसलिए मुझे एक्सप्लिसिटली बताना पड़ेगा यहाँ पर कि नहीं Python नहीं Python 3 का वर्जन बताओ।
ये आप क्लिक करोगे तो आप लोगों को दिखेगा 3.8.2। यहाँ पे मेरे पास 3.8.2 आ रहा है, आप लोगों का जो भी लेटेस्ट वर्जन होगा Python का वो आप लोगों को वहाँ पर दिखने लग जाएगा। ऑलराइट, तो ये अगर हो गया तो आप लोगों का Python ठीक से इंस्टॉल हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आप लोगों को ये मैसेज नहीं दिख रहा है इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई है इंस्टॉल करते टाइम Python को। अगर इंस्टॉल करते टाइम कोई भी एरर आया तो आप लोगों को उस एरर को बस गूगल पर सर्च करना है। आप लोग पहले इंसान नहीं होगे जिसके पास वो एरर आया होगा। Python बहुत बड़ी कम्युनिटी यूज़ करती है, तो वो एरर आप लोगों को कहीं ना कहीं मिल जाएगा और आप लोग बहुत ईजिली उसे रिजॉल्व कर पाओगे। उसके बाद आप लोगों को डायरेक्टली Python के अंदर आना है। अब ये तो हो गया आप लोगों का Python इंस्टॉल। इसकी हेल्प से आप लोग Python के प्रोग्राम्स को रन कर सकते हो, लेकिन अपने प्रोग्राम्स को कहीं पे लिखना भी पड़ेगा। आप लोग टर्मिनल्स के अंदर नहीं लिखोगे, आप लोगों को एक कोड एडिटर चाहिए होगा, ठीक है, कोड एडिटर। तो उसके लिए आप लोग यूज़ कर सकते हो अपना नोटपैड, नोटपैड यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं उसको रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं बोलूँगा आप लोगों को कि आप लोग सबलाइम टेक्स्ट 4 या फिर अपना एटम या फिर आप लोग यूज़ करो विजुअल स्टूडियो कोड, या फिर एक आईडीई आती है which is integrated development environment, जो कि होती है पाईचार्म आईडी, हाँ ठीक है, इंटेलिजे की, वो भी आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो। बट वो बहुत ज़्यादा एडवांस प्रोजेक्ट जब हम कर रहे होते हैं तब उसकी जरूरत पड़ती है। अगर आप लोगों को बस नॉर्मल सीखने के लिए चाहिए तो आप लोग अपना सबलाइम टेक्स्ट में भी काम कर सकते हो। आज हम सबलाइम, सबलाइम टेक्स्ट के अंदर काम कर रहे होंगे। लेकिन अगर आप लोगों को Python इंस्टॉल नहीं करना और अगर आप लोगों को बस सीखना है तो आप लोग डायरेक्टली ब्राउजर के अंदर भी ऑनलाइन बहुत सारे कंपाइलर आते हैं आजकल Python के, तो उनके अंदर जाके आप लोग Python का कोड रन कर सकते हो। उसके लिए कुछ भी चीज़ इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। एक बार ये आप लोगों का इंस्टॉल हो गया, उसके बाद आप लोगों को अपना कोड एडिटर खोलना है। तो मैं यहाँ पर अपना सबलाइम टेक्स्ट खोलता हूँ। सबलाइम टेक्स्ट ओपन हो चुका है लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में मेरा टर्मिनल है। आप इसके अंदर अपना पहला कोड लिख सकते हो। तो पहली जो लाइन में लिखने वाला हूँ वो होगी हमारी प्रिंट हेलो वर्ल्ड। अब यहाँ पे हो क्या रहा है, अभी टेंशन मत लो अगर समझ में नहीं आ रहा, अगर आप लोग बिल्कुल बिगनर हो टेंशन मत लो कि क्या चल रहा है, मैं आपको एक एक चीज़ अच्छे से समझाने वाला हूँ। तो मेरा ये पहला प्रोग्राम है, इसको आप सेव करोगे, इस फाइल को आप लोग सेव कर रहे होगे। सेव करने के लिए आप लोग एक्सटेंशन यूज़ कर रहे होगे which is dot P Y, ठीक है। तो मेरा ये hello world dot P Y के नाम से मैं सेव कर देता हूँ। आप लोग कुछ भी नाम दे सकते हो इस फाइल का। मैं यहाँ पे इसका हेलो वर्ल्ड दे रहा हूँ, dot P Y, dot P Y extension लगाना पड़ेगा। एक्सटेंशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जैसे आपकी जावा फाइल के अंदर डॉट जावा होता है, एम पी थ्री होता है ऑडियो फाइल्स के लिए, एम पी फोर होता है वीडियो फाइल्स के लिए, ऐसे ही आप लोगों का डॉट पी वाई होता है Python फाइल्स के लिए। आप लोग इसे सेव कर दोगे और आप लोग देख रहे हो यहाँ पर अपने आप ही इसने कलर कोडिंग इसकी कर दी है। और अब आप इस प्रोग्राम को रन कर सकते हो। अब जरा देखते हैं इस प्रोग्राम को हम रन कैसे करने वाले हैं। उसके लिए पहले आप लोगों को जिस फोल्डर के आप के अंदर आपने इसे सेव किया है उस फोल्डर के अंदर जाना पड़ेगा अपने टर्मिनल के अंदर, ठीक है। तो मैं अपने टर्मिनल से उस फोल्डर के अंदर जाता हूँ जहाँ मैंने इसे सेव किया इस फाइल को। उसके लिए मैं कमांड यूज़ करूँगा सी डी, ठीक है, चेंज डायरेक्टरी, सी डी डॉक्यूमेंट्स में मैंने सेव किया इसे। डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैंने एक Python ट्यूट्स नाम से एक फोल्डर बनाया था, उसके अंदर मैंने इस फाइल को डाला हुआ है। आप लोग चेक कर सकते हो एल एस करके। तो यहाँ देख रहे हो hello world dot P Y है। एक first file dot P Y भी है, इसको आप इग्नोर कर सकते हो। इसके अंदर hello world dot P Y है जो अभी अभी हमने बनाई है, ठीक है। अगर आप विंडोज़ के अंदर हो तो आपके लिए एल एस कमांड नहीं होगी, आप लोगों के लिए एक डी I R command होगी। आप लोग अगर मुझे बोलोगे कि कमांड प्रॉम्प्ट के ऊपर एक वीडियो बना दो तो मैं कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर भी एक वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर हम लोग कमांड प्रॉम्प्ट की बहुत सारी बेसिक कमांड्स जो होती है जो आपको पता होनी चाहिए उसके बारे में बात कर रहे होंगे, तो वो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। तो ये आप लोगों की hello world dot P Y हो गई। अब इसे रन करना है हमें, तो रन करने के लिए हम लिखेंगे Python three then hello world dot P Y.
आ, इसको मैं ज़रा लेफ्ट साइड कर देता हूँ। तो Python three hello world dot P Y करके आप लोग रन करोगे, इसे एंटर करोगे तो आपका यहाँ पर वो प्रोग्राम रन हो गया है और जो हमने चीज़ यहाँ पर लिखी थी हेलो वर्ल्ड वो यहाँ पर प्रिंट भी हो रही है। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, अगर आप लोग ये कर पाए तो आप लोगों ने अपना पहला Python का प्रोग्राम लिख लिया है। एक चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग जैसे जैसे मैं पढ़ाते जा रहा हूँ, अगर आप लोगों के पास लैपटॉप है, आपके पास अगर Python इंस्टॉल्ड है तो आप लोग Python के अंदर डायरेक्टली मेरे साथ कोड करना स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं भी है तो भी टेंशन मत लो, आप लोग अपने कॉपी पेन के अंदर भी चीज़ें नोट कर सकते हो, अपने खुद के नोट्स बना सकते हो। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारा पहला प्रोग्राम रन यहाँ पर। एक और चीज़, यहाँ पर मैंने Python थ्री स्पेस देके hello world dot P Y लिखा है क्योंकि मैं मैक के अंदर हूँ। अगेन मैं बता रहा हूँ, अगर आप लोग विंडोज़ के अंदर हो तो आप लिखोगे Python space hello world dot P Y, ठीक है। आप लोग वहाँ पर Python थ्री नहीं लिखोगे क्योंकि अगर मैं लिखूंगा Python तो वहाँ पर हमारा Python टू पॉइंट सेवन जो इसके अंदर डला हुआ है पहले से वो यूज़ हो रहा होगा। मैं आप लोगों को बता भी देता हूँ कैसे मैं बोल रहा हूँ कि मैं अगर लिखूंगा Python हाइफन हाइफन वर्जन तो यहाँ पर देख लो Python two point seven point one six आ रहा है जो कि पहले से इंस्टॉल था, इसकी जरूरत नहीं है हमें, हम Python थ्री के अंदर अपना काम कर रहे होंगे क्योंकि Python थ्री के अंदर कुछ कमाल कमाल की चीज़ें, नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई हैं। ऑलराइट, तो ये हो गया हमारा पहला कोड। अब जरा देखते हैं इस कोड के अंदर मैंने क्या किया है। तो Python के अंदर क्या होता है यार, लाइन बाय लाइन चीज़ें एग्जीक्यूट होती हैं। जो चीज़ें आपने ऊपर लिखी थी वो पहले एग्जीक्यूट होगी, उसके बाद नीचे वाली चीज़ एग्जीक्यूट होगी। एग्जीक्यूट होने का क्या मतलब है कि कंपाइलर आएगा, इंटरप्रेटर आएगा। बेसिकली Python के अंदर इंटरप्रेटर होता है जो कि क्या करता है, इस कोड को इंटरप्रेट करता है और उसके बाद उसे रन करता है। क्योंकि आपने जो चीज़ यहाँ पर लिखी है, ये लिखा है आपने प्रिंट लिखा है और आपने फिर ये एक, इसके बाद एक ब्रैकेट लगाया, तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब Python को कैसे पता चलेगा? तो Python क्या करेगा, इस चीज़ को इंटरप्रेट करेगा अपनी खुद की लैंग्वेज के अंदर और उसको कन्वर्ट करेगा बाइनरी के अंदर, क्योंकि कंप्यूटर को तो बाइनरी समझ में आता है, ठीक है, वन जीरो वन जीरो समझ में आता है और प्रिंट हमें समझ में आता है, तो बीच में एक इंटरप्रेटर की जरूरत होती है। तो वो Python का इंटरप्रेटर होता है जो कि अपना काम कर रहा होता है और वो कैसे काम करता है, वो एक बाय लाइन बाय लाइन चीज़ें चल रहा होता है, ठीक है। तो पहली लाइन को वो देखेगा और उसको वो एग्जीक्यूट करेगा, उसके बाद वो अगली लाइन पे जाएगा। सपोज करो उसके बाद मैंने एक और लाइन लिख दी प्रिंट, इसको मैं सेव करता हूँ, तो मैंने यहाँ पर एक और लाइन लिख दी है और इसको मैं रन करता हूँ। आप देख रहे हो पहले प्रिंट हुआ हेलो वर्ल्ड, उसके बाद hi my name is Anuj print हो रहा है। तो एक एक करके लाइन एग्जीक्यूट हो रही है। आप जरा देखते हैं इस लाइन के अंदर क्या लिखा है। तो मैंने लिखा है प्रिंट स्टेटमेंट। अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ प्रिंट करानी है Python के अंदर तो उसके लिए आपका फंक्शन होता है प्रिंट, बहुत ही सिंपल है। उसके बाद आप लोग इन ब्रैकेट्स के अंदर यहाँ पर मैंने सिंगल कोट्स के अंदर चीज़ें लिखी हैं कुछ, राइट। तो सिंगल कोट्स के अंदर जब भी कोई चीज़ लिखते हैं तो वो हो जाती है आपकी स्ट्रिंग, ठीक है। स्ट्रिंग होती है, स्ट्रिंग बेसिकली एक लिस्ट ऑफ कैरेक्टर्स होती है, लिस्ट ऑफ कैरेक्टर्स जिन्हें हम कहते हैं वर्ड्स या फिर सेंटेंसेस, वो सब आप लोगों की स्ट्रिंग बनती है। तो स्ट्रिंग बनाने के लिए Python के अंदर आप लोग ऐसे सिंगल कोट्स या फिर डबल कोट्स के अंदर भी लिख सकते हो। तो आप लोग चाहो तो यहाँ पर मैंने सिंगल कोट्स में लिखा है, इसको आप लोग डबल कोट्स में भी लिख सकते हो, ये भी एक वैलिड स्ट्रिंग मानी जाएगी। तो सिंगल कोट्स भी यूज कर सकते हो स्ट्रिंग के लिए और डबल कोट्स भी यूज कर सकते हो। स्ट्रिंग के बारे में हम आगे डिटेल में देख रहे होंगे अच्छे से। अभी फिलहाल मेरे को बस आप लोगों को प्रिंट बताना था कि प्रिंट का काम होता है चीज़ें प्रिंट करना है अगर आप लोगों को टर्मिनल के ऊपर या फिर कंसोल के ऊपर।
आइडेंटिफायर्स की बात करते हैं। आइडेंटिफायर्स Python के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। आप लोगों को किसी भी चीज़ को कोई नाम देना है तो वहां पर आप लोग आइडेंटिफायर यूज करते हो। आइडेंटिफायर आप लोगों को आइडेंटिफाई करने काम में आते हैं। जैसे मेमोरी के अंदर कोई भी चीज़ आपने स्टोर कर दी, आपने सपोज करो किसी की एज स्टोर कर दी, किसी का नाम स्टोर कर दिया, तो वो नाम मेमोरी के अंदर पड़ा हुआ है, लेकिन उसको आप लोगों को एक्सेस करना है तो उसके लिए आप लोगों को उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। और वो आप करते हो एक आइडेंटिफायर की हेल्प से। आइडेंटिफायर बेसिकली नाम होता है, किसी भी वेरिएबल का नाम हो सकता है या फिर किसी भी क्लास का नाम हो सकता है। ये सब चीज़ें अभी हम देख रहे होंगे। अभी फिलहाल हम समझते हैं कि आइडेंटिफायर्स को बनाने के क्या क्या रूल होते हैं। तो आइडेंटिफायर मतलब बेसिकली नाम, किसी को नाम किस किस तरीके से आप दे सकते हो, ठीक है। तो नाम मतलब आइडेंटिफायर के क्या क्या रूल होते हैं। पहला रूल होता है use only alpha numeric characters. Alpha numeric characters के अंदर आप लोगों के अल्फाबेट्स आते हैं और नंबर्स आते हैं। अल्फाबेट्स, नंबर्स एंड अंडरस्कोर्स। तो आप लोगों की तीन चीज़ें ही आप लोग यूज़ कर सकते हो अपने आइडेंटिफायर्स बनाते टाइम। पहला हो गया आप लोगों का अल्फाबेट्स, दूसरा हो गया आप लोगों का डिजिट्स और तीसरा हो गया आप लोगों का अंडरस्कोर, ठीक है। इन तीनों के अलावा कोई भी और करेक्टर आप लोग यूज़ नहीं कर सकते आइडेंटिफायर बनाते टाइम। अगला है never start with a number. कभी भी आप लोग नंबर के साथ स्टार्ट नहीं करोगे, ठीक है, डिजिट के साथ आप लोग स्टार्ट नहीं करोगे। अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर डाल सकते हो, लेकिन पहली डिजिट हमेशा, पहला कैरेक्टर हमेशा एक अंडरस्कोर या फिर एक अल्फाबेट होना चाहिए, कभी भी नंबर नहीं होना चाहिए। और उसके बाद है use underscore to separate two words. अगर आप लोगों का आइडेंटिफायर दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, लाइक फर्स्ट नेम, ठीक है, ये आपका आइडेंटिफायर है फर्स्ट नेम, तो यहाँ पर दो वर्ड्स हैं तो इसको आप लोग सेपरेट कर रहे होगे एक अंडरस्कोर के साथ। और keywords can not be an identifier. तो कीवर्ड्स होते हैं, स्पेशल वर्ड्स होते हैं Python के अंदर, वो भी हम देखेंगे आगे, वो आइडेंटिफायर की तरह आप लोग यूज नहीं कर सकते। इन सबको जरा एक बार एग्जांपल से समझते हैं। तो मैंने यहाँ पर आइडेंटिफायर्स के नाम से एक फाइल बनाई है, इसके अंदर जरा देखते हैं किस किस टाइप के आइडेंटिफायर्स होते हैं। तो सपोज करो आप लोगों को किसी की एज स्टोर करनी है, तो उसके लिए आप लिखोगे एज इक्वल्स टू 24, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों की एज स्टोर हो रही है। अगर आप लोगों को किसी का नाम स्टोर करना तो आप लिखोगे नेम इक्वल्स टू और नाम होगा आप लोगों का स्ट्रिंग, राइट। स्ट्रिंग हमने देख ही लिया ऑलरेडी, वैसे बहुत ब्रीफ देखा, अभी हम आगे और डिटेल में देख रहे होंगे कि स्ट्रिंग के अंदर आप लोग डबल कोट या सिंगल कोट यूज करते हो और उसके अंदर आप लोग वर्ड सेंटेंसेस लिख सकते हो। तो मेरा नाम यहाँ पर अनुज है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों का ये जो एज है और ये जो नेम है ये आइडेंटिफायर है, और 24 एक वैल्यू है। वैल्यू आप लोगों की मेमोरी के अंदर कहीं पर स्टोर हो गई होगी, लेकिन अगर आप लोगों को इसे एक्सेस करना है तो उसे आप लोग एक्सेस कर रहे होगे इस आइडेंटिफायर की हेल्प से। जरा इसे एक्सेस करके देखते हैं कैसे एक्सेस कर सकते हैं। सपोज करो मुझे बाद में चल के कभी इस एज को प्रिंट कराना है, तो प्रिंट कराने के लिए अगेन हम प्रिंट फंक्शन यूज करेंगे जो हमने देखा ऑलरेडी, और इस प्रिंट फंक्शन के अंदर हम लिखेंगे एज। अब आप यहाँ पर एक चीज़ नोटिस कर रहे हो, मैंने एज के दोनों तरफ ये नहीं लगाया, ठीक है, सिंगल कोट्स या डबल कोट्स नहीं लगाया, क्योंकि अगर मैं ये लगा दूंगा तब तो आप लोगों का एज ऐसे कैसे ही एज अ स्ट्रिंग प्रिंट हो जाएगा। हम चाहते हैं इस एज के अंदर जो वैल्यू है वो प्रिंट हो, तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ से सिंगल कोट्स हटाने पड़ेंगे और उसके बाद आप लोगों की यहाँ पर एज प्रिंट होगी। मैंने यहाँ पर एक नई फाइल बनाई थी यहाँ पर आइडेंटिफायर्स डॉट पी वाई के नाम से। इस फाइल को जरा रन कर लेते हैं। तो Python three identifiers dot P Y तो यहाँ पर देख लो 24 प्रिंट हो रहा है। तो आप लोगों की एज यहाँ पर, एज के अंदर जो वैल्यू थी 24 वो यहाँ पर प्रिंट हो रही है। आप लोगों को अगर नेम प्रिंट करना है तो उसके लिए आप लोग प्रिंट करोगे अपना नेम। इसे सेव करते हैं, इसे रन करते हैं, तो यहाँ पर देख रहे हो पहले आपकी एज प्रिंट हो रही है, देन आपका नेम प्रिंट हो रहा है। हम जरा देखते हैं जो हमने रूल्स देखे थे आइडेंटिफायर्स बनाने के, उसके हिसाब से क्या क्या वैलिड आइडेंटिफायर होते हैं, क्या क्या इनवैलिड आइडेंटिफायर होते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिख दिए हैं, ऊपर आप लोगों के वैलिड आइडेंटिफायर्स थे, नीचे आप लोगों के इनवैलिड आइडेंटिफायर्स के एग्जाम्पल हैं। जरा देखते हैं क्यों ऊपर वाले वैलिड हैं और नीचे वाले इनवैलिड हैं। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा ये वैलिड है, ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है क्योंकि आप लोगों के अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर और अंडरस्कोर आ सकते हैं। ये भी वैलिड है क्योंकि अंडरस्कोर से आप लोग स्टार्ट कर सकते हो। ये भी वैलिड है क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स और नंबर आ सकते हैं, तो यहाँ पर नंबर आ रहा है। अब जरा देखते हैं ये इनवैलिड क्यों है। तो ये इनवैलिड है क्योंकि आप लोगों के नंबर से स्टार्ट नहीं कर सकते आप लोग आइडेंटिफायर को। ये भी इनवैलिड है क्योंकि आप लोगों के अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर और अंडरस्कोर के अलावा कोई और कैरेक्टर नहीं आ सकता। यहाँ पर आप लोगों का डॉलर साइन आ रहा है। ये भी इनवैलिड है। अब जरा सोचो ये इनवैलिड क्यों है। यहाँ पर तो बस आपने अल्फाबेट्स लिखे हैं, ये आपका इनवैलिड क्यों है? लेकिन ये इनवैलिड इसलिए है क्योंकि class is a keyword. Keyword होते हैं Python के अंदर, कुछ रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं, तो ये सारे सारे आप लोगों के कीवर्ड्स होते हैं। बेसिकली Python ने बोल रखा है कि ये वर्ड्स हमको चाहिए आप लोगों के कोड को समझने के लिए, ठीक है। इनमें से काफ़ी सारे कीवर्ड्स को अभी हम देख रहे होंगे इस वीडियो के अंदर। तो ये सारे सारे वर्ड्स आप लोग यूज़ नहीं कर सकते एज आइडेंटिफायर, इसके अलावा कुछ भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आप लोगों को आइडेंटिफायर समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक छोटा सा टेस्ट, यहाँ पर मैंने काफ़ी सारे आइडेंटिफायर्स लिखे हैं, आप लोग बताओ इनमें से कौन सा वैलिड है कौन सा इनवैलिड है। तो आप लोग यहाँ पर पॉज कर सकते हो और आप लोग खुद से देख सकते हैं कौन सा वैलिड है कौन सा इनवैलिड है। Python के अंदर Data Types की बात करते हैं तो डेटा आप लोगों का मेमोरी के अंदर स्टोर होता है और डेटा के कुछ कुछ टाइप्स होते हैं, उनको हम कहते हैं Data Types. किस किस टाइप का डेटा हो सकता है? सपोज करो आप लोगों का नंबर स्टोर करना है तो नंबर का डेटा टाइप होता है इंट या फिर लॉन्ग। अगर आप लोगों को डेसिमल नंबर स्टोर करना है तो उसके लिए फ्लोट या डबल होते हैं। अगर आप लोगों को किसका नाम स्टोर करना है तो उसके लिए आपका स्ट्रिंग होता है। अगर आप लोगों को ट्रू या फॉल्स वैल्यू स्टोर करनी है, जैसे कि यस या नो होता है इंग्लिश के अंदर, वैसे ट्रू या फॉल्स स्टोर करना है तो उसके लिए आपका बूलियन होता है। अगर आप लोगों को एक लिस्ट स्टोर करनी है, बहुत सारी चीज़ें स्टोर करनी है तो उसकी लिस्ट होती है, तो लिस्ट डेटा टाइप होता है। इस तरीके से मल्टीपल डेटा टाइप होते हैं आप लोगों के। तो यहाँ पर देख रहे हो मैंने मल्टीपल डेटा टाइप बता रखे हैं, integer, long, float, complex numbers का भी डेटा टाइप होता है। बूलियन बेसिकली आप लोगों का ट्रू या फॉल्स स्टोर करने काम आता है। तो इन सारे सारे डेटा टाइप्स को जरा एक्शन में देखते हैं अपने कोड के अंदर। तो मैंने एक नई फाइल बना ली यहाँ पर data underscore types dot P Y के नाम से। इसके अंदर अगर आप लोगों को सपोज करो किसी के रेटिंग स्टोर करनी है, ठीक है, किसी ऐप की रेटिंग स्टोर करनी है, तो रेटिंग इक्वल्स टू 4.7, तो ये रेटिंग हो सकती है। और 4.7 आप लोगों का डेसिमल नंबर है, तो ये आप लोगों का एक डेटा टाइप हो गया। अगर आप लोगों को सपोज किसी का नेम स्टोर करना है तो नेम हमने ऑलरेडी देख ही लिया वैसे तो, कि इस तरीके से आप लोगों को स्ट्रिंग डेटा टाइप स्टोर कर सकते हो। अगर आप लोगों को किसी के मार्क्स स्टोर करने हैं तो वो आप लोग इस तरीके से स्टोर कर सकते हो, तो ये आप लोगों का इंट डेटा टाइप हो गया। इस तरीके से मल्टीपल और डेटा टाइप होते हैं, जरा वो देखते हैं। तो ये इस पास्ट है आप लोगों का ट्रू या फॉल्स इसके अंदर स्टोर कर सकते हो। माई कॉम्प्लेक्स नंबर आप लोग कॉम्प्लेक्स नंबर इस तरीके से स्टोर कर सकते हो। कॉम्प्लेक्स नंबर के अंदर ये जो पहला वाला पार्ट होगा ये आप लोगों का रियल पार्ट होगा, और जिसके अंदर जे लिखा हुआ है ये आप लोगों का इमेजिनरी पार्ट होगा। ऐसे आप लोग लिस्ट आप लोगों को स्टोर करनी है तो लिस्ट को आप लोग ऐसे स्टोर कर सकते हो। स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर कॉमा सेपरेटेड आप लोग मल्टीपल चीज़ें डाल सकते हो। तो यहाँ पर मैंने स्ट्रिंग की लिस्ट बनाई है, तो ये आप लोगों का बेसिकली लिस्ट डेटा टाइप हो गया। अगर आप लोगों को चेक करना है कि कोई वैल्यू किस डेटा टाइप की है तो वो भी आप लोग चेक कर सकते हो बाय यूजिंग अनदर फंक्शन। जैसे प्रिंट था ना, प्रिंट हमने हेलो वर्ल्ड में देखा था, यहाँ पर ये प्रिंट एक फंक्शन था, फंक्शन को हम और डिटेल में देख रहे होंगे, लेकिन इसी तरीके से मल्टीपल Python ने अपने फंक्शन दे रखे हैं हमें ऑलरेडी, और उनमें से एक फंक्शन होता है टाइप। तो उस फंक्शन का यूज़ करके हम देख सकते हैं कि किसी चीज़ का, किसी वेरिएबल का, किसी आइडेंटिफायर का क्या डेटा टाइप है। तो वो जरा देखते हैं एक बार। तो अगर आप लोगों को रेटिंग का डेटा टाइप चेक करना है कि रेटिंग का डेटा टाइप क्या है, तो आप लोग प्रिंट कर सकते हो। प्रिंट करना है हमें रेटिंग का डेटा टाइप, तो रेटिंग में लिख देता हूँ पहले कि रेटिंग मुझे प्रिंट करनी है, और रेटिंग का डेटा टाइप जो होगा वो टाइप से मिल जाएगा मुझे, ठीक है, टाइप ऑफ रेटिंग। तो यहाँ पर मैंने प्रिंट के अंदर दो चीज़ें डाली हैं, पहला है मेरा रेटिंग, उसके बाद मैं कॉमा से एक सेपरेट कर रहा हूँ। तो प्रिंट के अंदर आप लोग ऐसे कॉमा से सेपरेट करके मल्टीपल चीज़ें डाल सकते हो। तो ये चीज़ अगर आप लोग प्रिंट करोगे यहाँ पे, तो मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ Python 3, तो यहाँ पर देख रहे हो 4.7 जो रेटिंग है, और उसके बाद इसकी जो टाइप है, इसका टाइप है फ्लोट। तो यहाँ पर ये जो रेटिंग है ये फ्लोट टाइप का है एक्चुअली। तो इस तरीके से मैं सभी का एक बार टाइप प्रिंट करके दिखाता हूँ कि हर वैल्यू के लिए क्या क्या टाइप प्रिंट हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने हर एक वेरिएबल के लिए एक एक प्रिंट स्टेटमेंट डाल दिया है। सबसे पहले मैंने उस वेरिएबल को लिखा है, उसके बाद मैंने उस टाइप लिखा है। तो इसे प्रिंट करा के देखते हैं, इस कोड को मैं रन करता हूँ। तो यहाँ पर देख रहे हो पहले वाले के लिए 4.7 क्लास फ्लोट है, देन अनुज के लिए क्लास स्ट्रिंग है एस टी आर, देन 98 के लिए क्लास है हमारी इंट जो कि नंबर होता है, ट्रू के लिए जो क्लास है वो है हमारी बूल, फोर प्लस फाइव जे के लिए जो क्लास है वो है हमारी कॉम्प्लेक्स, जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर भी स्टोर कर सकते हो, एप्पल बनाना कीवी की जो लिस्ट है उसके लिए क्लास है हमारी लिस्ट, और बस, ठीक है। तो ये सारे सारे आप लोगों के डेटा टाइप्स होते हैं। तो इस तरीके से आप लोग मल्टीपल टाइप का डेटा Python के अंदर स्टोर कर सकते हो। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए डेटा टाइप के अंदर एक छोटा सा टेस्ट है कि आप लोगों को एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है जिसके अंदर ये सारी सारी वैल्यू एक यूजर की आप लोग सेव कर रहे होगे, name, age, year of birth, is new user और लिस्ट ऑफ हिज और हर फेवरेट फूड। तो ये आप लोग कैसे स्टोर करोगे वो वाला प्रोग्राम आप लोगों को लिखना है। मैं रिकमेंड करूँगा कि आप लोग पहले से खुद से वो प्रोग्राम लिखो, लेकिन मैं एक बार जरा इसका सोल्यूशन बताता हूँ आप लोगों को। तो सबसे पहले नेम लिखना है, तो नेम, देन एज, देन और क्या था, year of birth, then is new user, favourite food. तो ये था आप लोगों का सोल्यूशन। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं Python के अंदर ऑपरेटर्स की। ऑपरेटर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, ये आप लोगों के ऑपरेशन करने के काम में आते हैं, क्योंकि आप लोगों ने कुछ कंप्यूटर बनाया, राइट। उस कंप्यूटर से आप लोगों को कुछ प्रोग्राम, कुछ इंस्ट्रक्शन देने उस कंप्यूटर को। Programs are nothing but a set of instruction, और आप लोगों को वो इंस्ट्रक्शन देने हैं, आप लोगों से उससे कुछ प्रोग्रामिंग करानी है, कुछ काम ऐसा कराना है जो कि आप लोग खुद नहीं करना चाहते, तो उसके लिए कुछ ना कुछ ऑपरेशन उसे करने पड़ेंगे, राइट। हो सकता है प्लस करना हो, मल्टीप्लाई करना हो, डिवाइड करना हो, या फिर कुछ भी कॉम्प्लेक्स काम करना है, तो उसके लिए ऑपरेशन की जरूरत पड़ती है। तो मल्टीपल टाइप के ऑपरेटर्स हमें मिलते हैं यार। अरिथमेटिक ऑपरेटर्स होते हैं जो कि आपके ऑलरेडी हमने देखे हैं, प्लस माइनस डिवाइड मल्टीप्लाई, ये सारे सारे होते हैं आप लोगों के अरिथमेटिक ऑपरेटर्स। देन इसके अलावा असाइनमेंट ऑपरेटर्स होते हैं, देन रिलेशनल ऑपरेटर्स होते हैं और लॉजिकल ऑपरेटर्स होते हैं। तो एक एक करके हम सारे सारे ऑपरेटर्स को देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अरिथमेटिक ऑपरेटर्स की। तो इसके लिए मैंने एक फाइल बना ली है ऑपरेटर्स डॉट पी वाई करके।
इसके अंदर मैं दो वेरिएबल्स बनाता हूँ। तो ये आप लोगों के बेसिकली वेरिएबल होते हैं। जो डेटा टाइप्स के अंदर हमने चीज़ें देखी थी ना, वो बेसिकली आप लोग बोलते हो वेरिएबल्स। वेरिएबल्स को आप इस तरीके से समझ सकते हो कि आप लोगों ने कुछ ऐसी वैल्यू डाल दी है जो कि बाद में हो सकता है चेंज कर दो आप लोग, राइट। वेरिएबल्स जैसे मैथ के अंदर क्या होता था, अगर कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना होता तो हम बोलते थे let the value be x, ठीक है। तो वो एक्स जो होता था वो वेरिएबल होता था। उसी तरीके से आप समझ सकते हो कि वेरिएबल है बेसिकली किसी भी मेमोरी के अंदर कोई भी चीज़ पड़ी हुई है उसको वो आइडेंटिफायर कर रहा है, ठीक है। आइडेंटिफायर तो बेसिकली चीज़ का नाम हो गया। आइडेंटिफायर का यूज़ करके आप लोग वेरिएबल का नाम डिफाइन कर सकते हो, आइडेंटिफायर का यूज़ करके आप लोग क्लास का नाम डिफाइन कर सकते हो, ऑब्जेक्ट का नाम डिफाइन कर सकते हो, फंक्शन का नाम डिफाइन कर सकते हो। तो वो तो बेसिकली आपका आइडेंटिफायर हो गया। वेरिएबल बेसिकली आप लोगों को मेमोरी के अंदर कोई भी चीज़ पड़ी हुई है उसको एक्सेस करने काम में आता है, ठीक है। तो ये डेटा टाइप्स के अंदर हमने जो भी चीज़ें देखी थी, rating, name, marks, is passed, ये सारी सारी चीज़ें वेरिएबल्स हैं। तो पहला मान लो मेरा ए नाम से हो गया, ये एक वैलिड आइडेंटिफायर है, ये एक वैलिड वेरिएबल नेम है। इसके अंदर मैंने डाल दिया सपोज करो फाइव, और बी के अंदर मैं डालता हूँ थ्री। तो मैंने यहाँ पर दो वेरिएबल्स बना लिए हैं और मुझे अब यहाँ पर ऑपरेशन देखने हैं सारे के सारे। तो मैं प्रिंट करना चाहता हूँ सपोज करो ए प्लस बी, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से इसे प्रिंट कर सकता हूँ। मैंने लिखा ए बी और बीच में लिख दिया मैंने प्लस, तो ये आप लोगों का अरिथमेटिक ऑपरेटर होता है। इसको जरा सेव करते हैं और रन करके देखते हैं क्या होता है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा Python three operators dot P Y. तो यहाँ पर देख रहे हो आप लोगों का एट प्रिंट हो रहा है। तो ये बेसिकली आप लोगों का यहाँ पर एट प्रिंट हो गया क्योंकि फाइव प्लस थ्री जो है वो एट होता है। इसी के साथ और भी मल्टीपल ऑपरेटर्स होते हैं, जरा वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे सारे अरिथमेटिक ऑपरेटर्स लिख दिए हैं, इसको मैं सेव करता हूँ और एक बार जरा रन करके देखते हैं क्या प्रिंट होता है हर एक वैल्यू के लिए। तो यहाँ पर देख रहे हो बहुत सारी वैल्यूज प्रिंट हो रही हैं। पहले है ए प्लस बी, वो है आपका eight, then five minus three, A minus B आप लोगों का टू है, five multiply by three, A multiply by B आप लोगों का फिफ्टीन है। मल्टीप्लाई करने के लिए आप लोग ये एस्ट्रिस्क साइन यूज़ करते हो जिसे हम कहते हैं स्टार या एस्ट्रिस्क। उसके बाद ए डिवाइड बाय बी, ये आप लोग स्लैश यूज़ करते हो। फाइव बाई थ्री होता है आप लोगों का one point six six six. Then अगला है आप लोगों का ए मॉड्यूलो बी। मॉड्यूलो के लिए आप लोगों का ये वाला ऑपरेटर होता है, ठीक है, इसे हम कहते हैं परसेंटेज साइन। और इससे आप लोगों का जब ए को बी से डिवाइड करते हो तो जो रिमाइंडर आता है वो चीज़ प्रिंट होती है, ठीक है, वो चीज़ रिटर्न होती है। तो ए मॉड्यूलो बी, तो जब फाइव को आप लोग थ्री से डिवाइड कर रहे होगे तो आप लोगों का क्वोशेंट आएगा वन, लेकिन रिमाइंडर आएगा टू, राइट। तो यहाँ पर जो रिमाइंडर होता है वो हमें मिल रहा है, रिमाइंडर आप लोगों का टू। देन अगला है ए डिवाइड डिवाइड बी, तो ये बेसिकली आप लोगों का एक क्वोशेंट रिटर्न करता है। जब आप लोग ए डिवाइड बाय बी करते हो तो आप लोगों को देख रहे हो कितना बड़ा नंबर मिला, वन पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स। लेकिन ए डिवाइड डिवाइड बी जब आप लिखते हो तो इससे बेसिकली आप लोगों को सिर्फ क्वोशेंट मिलता है। तो फाइव को जब थ्री से डिवाइड कर रहे होंगे तो क्वोशेंट होगा वन, तो वो हमें यहाँ पर मिल गया। देन अगला है ए स्टार स्टार बी, इसका मतलब होता है A raise to the power B, तो फाइव रेज टू पावर थ्री होता है वन ट्वेंटी फाइव, तो वो आप लोगों को यहाँ पर मिल रहा है। तो इस तरीके से आप लोगों के ऑपरेटर्स काम होते हैं। तो यहाँ पर तो आप लोग अपने ऑपरेशन के रिजल्ट को डायरेक्टली प्रिंट कर रहे हो, लेकिन आप लोग चाहते हो कि नहीं मैं इन ऑपरेशन को करना चाहता हूँ, उसके बाद इसे एक दूसरे वेरिएबल में सेव करना चाहता हूँ, तो वो भी आप लोग कर सकते हो। सपोज करो आप लोग एक दूसरा वेरिएबल बनाते हो, नाम है इसका सी, और इसके अंदर आप लोग लिखते हो ए प्लस बी, तो इससे क्या होगा, ए प्लस बी होगा और जो उसका रिजल्ट होगा वो सी में स्टोर हो जाएगा। उसके बाद आप लोग चाहो तो सी को एक्सेस कर सकते हो, सी को प्रिंट करा सकते हो। तो मैं इन सबको कर देता हूँ कमेंट। अच्छा, Python के अंदर कमेंट भी होता है, जरा, जरा वो भी एक बार जल्दी से देख लेते हैं। तो किसी भी लाइन को अगर आप लोगों को Python के अंदर बोलना है कि ये लाइन फिलहाल के लिए एग्जीक्यूट मत करो, इसको इग्नोर मार दो, Python इंटरप्रेटर इस लाइन को इग्नोर कर दो, तो उसके लिए आप लोगों को उस लाइन के आगे ये हैश लगाना होता है। इससे ये लाइन एक ही कमेंट बन जाती है और ये जो कमेंट लाइन होती है ये बेसिकली Python का जो इंटरप्रेटर होता है इसको इग्नोर कर देता है। इस कमेंट का यूज़ क्या होता है यार, फिर कमेंट का यूज़ होता है बेसिकली यूज़र को बताने के लिए कि इस लाइन का मतलब क्या है, ठीक है, इसके नीचे जो लाइन है इसका मतलब क्या है। जैसे मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, यूज़र को बता सकता हूँ, तो यहाँ पर मैंने यूज़र को बताया देखो कि this line is for adding. अब ये जो चीज़ मैंने लिखी है यहाँ पर, अगर मैं इस चीज़ को डायरेक्टली ऐसे ही लिख देता बिना आगे हैश लगाए, तो यहाँ Python को एक एरर मिलता है, ठीक है। Python बोलता है ये क्या लिखा आपने, दिस क्या होता है, लाइन क्या होता है, मुझे नहीं पता। इसको मैं अगर रन करता हूँ, सेव करता हूँ और रन करूँगा तो आप लोगों को एरर मिलेगा। देखो यहाँ पर एक एरर आ गया, this line is for adding, यहाँ पर इनवैलिड सिंटैक्स एरर आ गया, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ Python को पता ही नहीं है कि ये सब क्या होता है। तो ये सब चीज़ें अगर आप लोगों को लिखनी है तो इसको आप लोगों को एज अ कमेंट लिखना पड़ेगा और कमेंट करने के लिए आप लोगों को बस उसके आगे एक हैश लगाना है। अगर आप लोगों को मल्टीपल लाइन्स को एक साथ कमेंट करना है, जैसे मैंने यहाँ पर किया था, तो उसके लिए आप लोग कमांड स्लैश यूज़ कर सकते हो यार, कमांड स्लैश या फिर कंट्रोल स्लैश, इससे आप लोग मल्टीपल लाइन्स को इस तरीके से कमेंट अनकमेंट कर सकते हो। एक और तरीका होता है कमेंट और अनकमेंट करने का Python के अंदर, मैं आपको बताता हूँ। अगर आप लोगों को मल्टीपल लाइन्स को कमेंट करना है तो या तो एक काम करो कि हर एक लाइन में जा जाके हैश लगाओ, या फिर उसके अलावा आप लोग क्या कर सकते हो, जैसे मैं इन सारी लाइन को अनकमेंट करता हूँ एक बार, तो आप लोगों को अगर मल्टीपल लाइन को कमेंट करना है बिना हैश लगाए तो उसके लिए आप लोग ये ट्रिपल कोट्स लगा सकते हो, ठीक है, triple single quotes, triple single quotes आगे लगाओ और ट्रिपल सिंगल कोट्स पीछे लगा दो, तो यहाँ से यहाँ तक का ब्लॉक आप लोगों का कमेंट हो चुका है। तो दो तरीके हो गए कमेंट करने के लिए, एक आगे आप हैश लगा सकते हो और दूसरा आप लोग ये ट्रिपल सिंगल कोट्स भी लगा सकते हो। तो ये हो गया आप लोगों का कमेंट। अब जरा वापस आते हैं ऑपरेटर्स के अंदर, तो मैंने सी के अंदर रिजल्ट डाला हुआ है ए प्लस बी का और मैंने उसको फिर प्रिंट कराया। जरा इसको चला के देखते हैं, तो मैं इसे सेव करता हूँ और इसे मैं रन करता हूँ, तो यहाँ पर देख रहे हो एट प्रिंट हो रहा है मेरा। एट क्यों प्रिंट हो रहा है, मैंने तो सी प्रिंट कराया था, तो सी के अंदर रिजल्ट है A plus B, A plus B है फाइव प्लस थ्री, तो इसलिए यहाँ पर इस तरीके से आप लोगों का रिजल्ट प्रिंट हो रहा है। आगे बढ़ने से पहले अरिथमेटिक ऑपरेटर का एक टेस्ट कर लेते हैं यार, कि आप लोगों को एक प्रोग्राम लिखना है, write a program to take the average of three numbers. Three numbers लिखने हैं आप लोगों को और उनका एवरेज करना है यूजिंग अरिथमेटिक ऑपरेटर्स। तो ये आप लोग खुद से करो। तो इसका सोल्यूशन देख लेते हैं क्या होगा। तो सबसे पहले आप लोगों को थ्री नंबर्स लोगे, थ्री नंबर सपोज करो पहला नंबर है फोर, दूसरा नंबर है हमारा सेवन, एंड then तीसरा नंबर है सपोज करो एट। तो मैं ए बी सी करके लिख रहा हूँ, आप लोग चाहो तो कुछ भी लिख सकते हो यहाँ पर, राइट। फर्स्ट नंबर ऐसे करके लिख सकते हो। तो इस तरीके से मैंने तीन नंबर्स लिए और उनका मैं एवरेज करूँगा, तो एवरेज नाम से मैं एक अलग वेरिएबल बनाता हूँ और एवरेज किस तरीके से होगा इनका, first number plus second number plus third number divide by three. तो यहाँ पर देखो ये लाइन बहुत लंबी हो गई और मेरे पास इतनी बड़ी जगह थी नहीं। तो एक और चीज़ आप लोग कर सकते हो यार कि आप लोग इनको दूसरी दूसरी लाइन में लिख सकते हो, ठीक है। तो first number plus second number plus third number divide by three, तो ये भी लिखोगे तो भी आप लोगों का कोड चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक और चीज़ आप लोग नोटिस कर रहे होगे कि यहाँ पर मैंने यहाँ पर ब्रैकेट्स लगाए हैं, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ पहले इन तीन नंबर्स का प्लस हो और उसके बाद जो तीनों को नंबर्स को प्लस करने के बाद आए उसको आप लोग तीन से डिवाइड करो, ठीक है। तो ये आप लोगों का नॉर्मल बोर्ड मास होता है, तो वो चीज़ मैंने यहाँ पर करी है। और एवरेज निकालने के लिए तीन नंबर्स का एवरेज निकाला है तो डिवाइड बाय थ्री करना पड़ेगा, उसके बाद इस एवरेज को प्रिंट करा लेते हैं।
सेव करते हैं, इसे रन करते हैं। तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है आप लोगों का सिक्स पॉइंट थ्री थ्री, आप लोगों के तीन नंबर थे फोर सेवन एट, इनको ऐड करेंगे तो आएगा आपका नाइनटीन, नाइनटीन डिवाइड बाई थ्री आप लोगों का सिक्स पॉइंट थ्री थ्री होता है। तो इसके साथ हम आगे मूव करते हैं। अब बात करते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर्स की। तो ये बहुत ही ईजी होते हैं यार, ये आप लोगों के अरिथमेटिक ऑपरेटर के जैसे ही होते हैं। बस यहाँ पर देख रहे हो ऊपर वाला जो है प्लस है तो यहाँ पर प्लस इक्वल टू है, माइनस है तो माइनस इक्वल टू, डिवाइड है तो डिवाइड इक्वल्स टू, मल्टीप्लाई है तो मल्टीप्लाई इक्वल टू। इसका मतलब क्या है जरा ये समझ लेते हैं। तो असाइनमेंट ऑपरेटर बेसिकली ऑपरेशन करने के बाद उसी वेरिएबल में असाइन करने के काम में आते हैं। क्या बोलना चाह रहा हूँ मैं, तो सपोज करो ए के अंदर आपने लिखा था सिक्स, आप चाहते हो कि ए के अंदर फाइव ऐड हो और जो रिजल्ट आए वो ए के अंदर ही चला जाए, तो आप लोग क्या करोगे उसके लिए A equals to A plus five कर सकते हो, ठीक है। एक ये तरीका हो सकता है कि ए के अंदर फाइव ऐड किया और जो रिजल्ट आया उसको ए में डाल दिया। ये ना लिखने की बजाय आप लोग ये भी लिख सकते हो ए प्लस इक्वल्स टू फाइव। तो A plus equals to five लिखो चाहे A equals to A plus five लिखो, बात बराबर ही है। तो एक बार जरा रन करके देखते हैं दोनों चीज़ों को। तो प्रिंट करता हूँ मैं ए को यहाँ पर, और पहले नीचे वाले लाइन को मैं कर देता हूँ कमेंट, कमेंट करने के बाद कमांड स्लैश सेव करते हैं इसे और रन करते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों का 11 प्रिंट हो रहा है क्योंकि ए के अंदर आप लोगों का 11 आएगा, ठीक है। ए के अंदर पहले 6 था, 6 के अंदर 5 ऐड हुआ 11, और वो 11 आपका ए में स्टोर हो गया। अब मैं ऊपर वाले लाइन को कर देता हूँ कमेंट और नीचे वाले लाइन को करता हूँ अनकमेंट, और इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ दोबारा से। तो अगेन आप लोगों का 11 ही प्रिंट हो रहा है। तो दोनों लाइन्स का मतलब बराबर है, A equals to A plus five लिखो चाहे ए प्लस इक्वल टू फाइव लिखो, बात बराबर है। नीचे वाली चीज़ को हम कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर। तो इस चीज़ को आप लोग यूज़ कर सकते हो प्लस के साथ, मल्टीप्लाई के साथ, माइनस के साथ, किसी भी चीज़ के साथ। तो जरा मैं करके दिखाता हूँ तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। A minus equals to five का मतलब है A equals to A minus five, A multiply equal to five का मतलब है A equals to A multiply by five, A divide equals to five का मतलब है A equals to A divide by five की ए को फाइव से डिवाइड करो, उसके बाद जो रिजल्ट आएगा उसको ए में डाल दो। ये होते हैं आप लोगों के असाइनमेंट ऑपरेटर्स। आगे मूव करते हैं रिलेशनल ऑपरेटर्स के ऊपर यार। तो रिलेशनल ऑपरेटर्स कह लो या फिर कंपेरिजन ऑपरेटर्स कह लो, इनका काम होता है दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए, ठीक है, कि ए और बी में से बड़ा क्या है, या फिर ए बी में से छोटा क्या है, या फिर क्या ए बी के बराबर है या फिर नहीं है। तो ये सारे सारे वो ऑपरेटर्स होते हैं। पहला होता है आप लोगों का इक्वल्स टू, दूसरा होता है not equals to, then less than, greater than, then less than equal to और ग्रेटर देन इक्वल टू। तो इनका काम होता है बेसिकली दो चीज़ों को कंपेयर करने के लिए, तो इसलिए कहते हैं ना कंपैरिजन ऑपरेटर। जरा इनको देखते हैं एक्शन के अंदर। तो सपोज करो ए के अंदर आपने डाल दिया कोई भी नंबर सपोज 45 और बी में डाल दिया आपने कोई नंबर सपोज करो 23। आप लोगों को चेक करने का ए बड़ा है बी से, तो वो आप लोग चेक कर सकते हो, प्रिंट कर सकते हो आप लोग, क्या ए बड़ा है बी से। तो आप लोगों को दिख रहा है हाँ ए बड़ा है बी से, ए के अंदर 45 है, बी के अंदर 23 है, तो ए ग्रेटर देन बी ये आप लोगों को देना चाहिए true. A greater than B, A less than B, ये सारे सारे जितने भी कंपैरिजन ऑपरेटर होते हैं यार, ये सारे सारे बुलियन वैल्यू रिटर्न करते हैं, ठीक है, इधर ट्रू या फॉल्स। हमने बुलियन ऑलरेडी देखा था डेटा टाइप, तो आप लोगों की इधर ट्रू मिलेगा या फॉल्स मिलेगा। तो क्या ए ग्रेटर देन बी है? हाँ ए ग्रेटर देन बी है, तो आप लोगों को यहाँ पर ट्रू मिलना चाहिए। इसको मैं सेव करता हूँ, इस कमांड प्रॉम्प्ट को मैं जरा क्लियर करता हूँ, तो कमांड के से आप लोगों को क्लियर हो जाएगा ये, और उसके बाद मैं इसे रन करता हूँ।
तो Python three operators dot py आप लोगों का यहाँ पर ट्रू प्रिंट हो रहा है। ट्रू क्यों प्रिंट हो रहा है? क्योंकि A is greater than B इसके अलावा और भी ऑपरेटर होते हैं, जरा वो भी देखते हैं। तो इन छह ऑपरेटर्स के लिए मैंने यहाँ पर छह लाइन्स लिखी हैं। हर लाइन में क्या लिखा है मैंने? पहले एक स्ट्रिंग डाली है कि उस लाइन के अंदर मैं क्या ऑपरेटर टेस्ट करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर टेस्ट करना चाहता हूँ ए ग्रेटर देन बी तो उसके लिए मैंने स्ट्रिंग के अंदर डाल दिया ए ग्रेटर देन बी यहाँ पर मैं टेस्ट करना चाहता हूँ क्या ए लेस देन बी है तो उसके लिए मैंने स्ट्रिंग के अंदर डाल दिया A less than B similarly बाकी सारे के लिए कर दिया मैंने। इसको मैं जरा सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो आप लोग देख रहे हो क्या ए ग्रेटर देन बी है? तो हाँ ए ग्रेटर देन बी है। क्या ए लेस देन बी है? तो नहीं ए लेस देन बी नहीं है, इसीलिए यहाँ पर फॉल्स प्रिंट हो रहा है। क्या A greater than equal to B है? तो ये तब ट्रू रिटर्न करेगा जब आपका ए बी के बराबर हो या फिर ए बी से बड़ा हो। तो क्योंकि ए बी से बड़ा है ऑलरेडी इसीलिए यहाँ पर ट्रू प्रिंट हो रहा है। क्या A less than equal to B है? तो A less than equal to B नहीं है। ए लेस देन बी भी नहीं है और ए बराबर बी के भी नहीं है, इसलिए यहाँ पर मुझे फॉल्स मिल रहा है। उसके बाद क्या ए बराबर बी के है? तो ए बी के बराबर नहीं है, इसलिए यहाँ पर मुझे फॉल्स मिल रहा है। क्या A not equals to B ठीक है? तो नॉट इक्वल्स टू के लिए होता है यार आप लोगों का ये। पहले आप लोग एक्सक्लेमेशन साइन लिखते हो, उसके बाद आप लोग इक्वल टू लिखते हो। इससे होता है आप लोगों का A not equals to B तो क्योंकि ए आपका बी के बराबर नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये ट्रू प्रिंट हो रहा है। अब जरा कुछ वैल्यूज़ को मैं चेंज करता हूँ और उसके बाद हम दोबारा से देखते हैं। सपोज़ करो बी की वैल्यू भी मैंने 45 लिख दी, ठीक है? और इसे मैं सेव करता हूँ और अब मैं दोबारा से सेम कोड को रन करता हूँ तो अब चीज़ें अलग अलग प्रिंट हो रही हैं। अब क्या प्रिंट हो रहा है जरा देखते हैं। तो क्योंकि ए और बी दोनों 45 के बराबर हैं, इसलिए ए ग्रेटर देन बी तो नहीं कह सकते। 45 is not greater than 45 right 45 is equal to 45 इसलिए यहाँ पर मुझे फॉल्स मिल रहा है। Similarly A is not less than B 45 is not less than 45 इसलिए मुझे यहाँ पर भी फॉल्स मिल रहा है। क्या A greater than equal to B है? हाँ A greater than equal to B है। ए ग्रेटर देन बी नहीं है, लेकिन ए इक्वल टू बी तो है ना तो greater than equal to B हमेशा ट्रू देता है जब आप लोगों का ए या तो बड़ा हो बी से या फिर ए इक्वल टू हो बी के। तो यहाँ पर क्योंकि इक्वल है, इसलिए ट्रू मिल रहा है। सिमिलरली यहाँ भी ट्रू मिल रहा है A less than equal to true क्या ए इक्वल टू बी है? हाँ ए इक्वल टू बी है। क्या A not equal to B है? नहीं A not equal to B नहीं है, ठीक है? ए एक्चुअली बी के बराबर है, इसलिए A not equal to B में हमें फॉल्स मिल रहा है। तो ये हो गया आप लोगों के कंडीशनल ऑपरेटर्स इनका बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है आप लोगों का if else condition के अंदर फॉर लूप्स वगैरह के अंदर, जो भी हम इस वीडियो में आगे देख रहे होंगे। लेकिन आप लोगों को समझ में आ गया होगा यार, ये छह टाइप के कंडीशनल ऑपरेटर्स होते हैं। इसके बाद हम आगे मूव करते हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स के अंदर। ये तीन टाइप के होते हैं बेसिकली सिर्फ़ एंड नॉट और और ठीक है? ये तीन होते हैं एंड नॉट और। इन तीनों को देखते हैं। तो लॉजिकल ऑपरेटर बेसिकली आप लोगों के बूलियन वैल्यूज़ पे काम करते हैं। इन सब के लिए आप लोगों को इनकी ट्रूथ टेबल्स का पता होना ज़रूरी है। जरा ट्रूथ टेबल्स देख लेते हैं यार हर एक की। तो नॉट बेसिकली सिर्फ़ एक ऑपरेटर पे काम करता है। इसके अंदर जो भी वैल्यू आप पास करते हो ये उसका इन्वर्स करता है, ठीक है? अगर आप लोग इसमें ट्रू पास करोगे तो ये फॉल्स देगा, फॉल्स पास करोगे तो ये ट्रू देगा। तो यहाँ पर ज़ीरो का मतलब है फॉल्स, वन का मतलब है ट्रू, ठीक है? तो ज़ीरो ज़ीरो पास किया तो मुझे मिल रहा है वन, वन पास किया तो मुझे मिल रहा है ज़ीरो। ये होता है आप लोगों का नॉट. एंड देखते हैं, एंड बेसिकली क्या करता है कि अगर आप इसके अंदर दो ऑपरेटर्स पे काम करता है, बेसिकली दो ऑपरेंड्स पे काम करता है, एक्स ऑपरेंड है, वाई ऑपरेंड है, एंड एक ऑपरेटर है, ठीक है, तो दो ऑपरेंड एक ऑपरेटर। और ये बेसिकली क्या करता है कि अगर दो वैल्यू ट्रू हैं तब ये आपको रिजल्ट देगा ट्रू, अदरवाइज हर केस में आप लोगों को ये फॉल्स देगा। देख रहे हो यहाँ पर ये दोनों के दोनों ट्रू हैं तो ये आप लोगों को ट्रू दे रहा है एंड बाकी हर केस में ये फॉल्स दे रहा है। अगर दोनों में से कोई एक भी फॉल्स है तो फॉल्स दे रहा है। सिमिलरली और टेबल होती है यार, और टेबल क्या करती है कि ये आप लोगों को, ये भी अगेन दो ऑपरेंड पे काम करती है, ये आप लोगों को तब ट्रू देती है जब दोनों में से कोई भी एक भी ट्रू हो, और ये तब आप लोगों को फॉल्स देती है जब दोनों के दोनों फॉल्स हो। तो यहाँ पर क्योंकि दोनों के दोनों फॉल्स हैं तो आप लोगों को फॉल्स मिल रहा है। अगर कोई एक भी ट्रू है तो आप लोगों को ट्रू मिल रहा है। तो इनको आप समझ सकते हो यार, जैसे आप लोगों ने प्लस ऑपरेटर देखा था, माइनस ऑपरेटर देखा था, है ना, राइट, वैसे ये भी एक ऑपरेटर ही होता है। इसका यूज करता है मल्टीपल जगहों पर। ये भी ऑपरेटर है यार, ये दो चीज़ों पे काम करता है, बुलियन वैल्यूज पे काम करता है, ट्रू और फॉल्स वैल्यूज पे काम करता है। अब जरा इसे देखते हैं कोड के अंदर। तो यहाँ पर मैंने सेम चीज़ कोड भी कर दी है यार आप लोगों के लिए। मैंने दो वेरिएबल बनाए हैं, पहला एक्स है जिसके अंदर ट्रू डाल दिया है, वाई है जिसके अंदर मैंने फॉल्स डाल दिया है। उसके बाद हम देखते हैं एक्स एंड वाई, एक्स और वाई और फिर नॉट एक्स, इनको चला के देखते हैं। सेव करता हूँ मैं इसे और रन करता हूँ। तो यहाँ पर x and y is false, क्योंकि एक्स ट्रू है वाई फॉल्स है, तो हमने ट्रूथ टेबल में देखा था अगर दोनों में से कोई भी एक भी फॉल्स होगा तो एक्स एंड वाई मुझे फॉल्स देने वाला है, इसलिए मुझे यहाँ फॉल्स मिल रहा है। देन एक्स और वाई में मुझे मिल रहा है ट्रू, क्योंकि हमने देखा था ट्रूथ टेबल के अंदर कि अगर और के अंदर दोनों में से कोई एक भी ट्रू होगा तो मुझे ट्रू मिलेगा, तो यहाँ पर मुझे ट्रू मिल रहा है। देन अगला है आप लोगों का नॉट एक्स, उसके अंदर आप लोग सिर्फ एक वेरिएबल पास करते हो, इसलिए सिर्फ मैंने एक एक्स पास किया है, एक ऑपरेंड पास किया है सिर्फ, और क्योंकि एक्स हमारा ट्रू है तो नॉट एक्स हमारा फॉल्स है। तो इस तरीके से काम करता है। आप लोग यहाँ पर चीज़ें चेंज कर सकते हो। सपोज करो मैं यहाँ पर फॉल्स की जगह करता हूँ ट्रू, तो अब यहाँ पर वैल्यूज चेंज हो जाने वाली हैं। जरा इसे रन करते हैं दोबारा से, तो एक्स एंड वाई भी अब ट्रू हो जाएगा और बाकी सारी चीज़ें तो दोनों की दोनों सेम ही रहने वाली हैं, ठीक है। ये एक्स और वाई भी ट्रू रहेगा, नॉट एक्स आपका फॉल्स हो जाएगा। तो ये हो गया आप लोगों के लॉजिकल ऑपरेटर्स। अब बात करते हैं यूजर इनपुट की। हम चाहते हैं कई बार कि Python के अंदर यूजर हमें कुछ इनपुट दे और उसके बाद उस इनपुट के ऊपर हम कुछ ऑपरेशन करें। हर बार हम ये नहीं चाहते ना कि हम खुद से ही जो ऑपरेटर्स दे रहे हैं उसी के ऊपर काम हो। हम चाहते हैं कि यूजर से हम बोलें कि आप बताओ आपको किस ऑपरेटर पे काम कराना है, और फिर हम उस ऑपरेटर पे काम करेंगे, आपके इनपुट पे काम कर रहे होंगे और फिर हम आपको रिजल्ट दे रहे होंगे। तो उसके लिए हमें यूजर से इनपुट लेना पड़ता है। जैसे कैलकुलेटर अपने आप ही तो कुछ नहीं कर रहा होता, कैलकुलेटर के अंदर आप पहले इनपुट करते हो कुछ नंबर्स अपने हिसाब से, उसके बाद वो कैलकुलेटर आपको रिजल्ट बताता है। सेम टू सेम यहाँ पर आप लोग यूजर को बोल सकते हो कि आप लोग इनपुट करो चीज़ें। तो उसके लिए जो फंक्शन यूज़ करते हैं हम, उसका नाम होता है सिंपल इनपुट। तो Python के अंदर बहुत ही सिंपल है यार ये सब चीज़ें। इनपुट करना है तो इनपुट फंक्शन बना रखा है, प्रिंट करने कोई चीज़ तो प्रिंट फंक्शन बना रखा है। यही सेम चीज़ अगर आप लोग जावा या सी प्लस प्लस में करने जाओगे तो बहुत सारा कोड लिखना पड़ता है आप लोगों को, उससे पहले बहुत सारा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग डायरेक्टली इनपुट करना है, ठीक है, स्टार्ट हो जाओ, इनपुट लिखो। तो जरा देखते हैं किस तरीके से इनपुट काम करता है। तो मैंने एक फाइल बनाई यहाँ पर user underscore input dot py, इसके अंदर इनपुट लेके देखते हैं। तो सपोज करो मुझे नेम इनपुट लेना है, ठीक है, तो name equals to input और इस तरीके से आप लोग नेम आप लोगों का इनपुट हो जाएगा। इस नेम को आप प्रिंट करा सकते हो, प्रिंट नेम। इसको ज़रा रन करते हैं, इस प्रोग्राम को देखते हैं क्या होता है, डॉट पाई। तो यहाँ पर देख लो कुछ भी आगे नहीं बढ़ा ये आप मेरे से बोल रहा है, ये मुझे प्रॉम्प्ट कर रहा है कि कोई ना कोई इनपुट यहाँ पर डालो। तो मैं यहाँ पर अपना इनपुट डालता हूँ, सपोज करो मैं डालता हूँ अनुज, उसके बाद मैं एंटर हिट करूँगा तो यहाँ पर दोबारा से अनुज आ रहा है। ये दोबारा से अनुज क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर मैंने लिखा था। सपोज करो यहाँ पर मैं कुछ और लिखता हूँ कि कॉमा देखिए आप लोग सेपरेट कर सकते हो, यू एंटर्ड नेम। तो जरा आप दोबारा से मैं चलाता हूँ इसे, तो यहाँ पर अगेन ये रुक गया है। सपोज करो मैं नाम डालता हूँ अपना शिवम, तो यू एंटर्ड शिवम। तो इस तरीके से आप लोग यूजर से इनपुट मांग सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही कमाल को आता है ये। तो सपोज करो मुझे अपना खुद का कैलकुलेटर बनाना है, ठीक है। सपोज करो मुझे बनाना है कि मल्टीप्लिकेशन कैलकुलेटर है, उसके लिए मैं यूजर से दो नंबर मांगूंगा, उन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करूंगा और उन दो नंबर्स का जो रिजल्ट आएगा मल्टीप्लाई करने पर उसको मैं प्रिंट करा दूंगा। तो वो वाला कोड कैसे कर सकते हो, जरा मैं कोड करता हूँ। तो ए इक्वल्स टू इनपुट, तो इससे क्या होगा, इनपुट से जो वैल्यू आएगी वो मैंने ए में डाल दी, then B equals to input और उसके बाद C equals to A multiply by B और उसके बाद इस सी को मैं प्रिंट कर दूंगा, तो प्रिंट सी। इसको मैं सेव करता हूँ, लेकिन ये वाला कोड यहाँ पर चलने वाला नहीं है। क्यों नहीं चलेगा मैं आपको बताऊंगा अभी। पहले इसे रन करते हैं। तो पहले ए के लिए कुछ वैल्यू मांग रहा है, ए के लिए सपोज करो मैंने डाल दिया टू, ये बी के लिए वैल्यू मांग रहा है, सपोज करो मैंने डाल दिया सेवन। इसको मैं रन करता हूँ तो यहाँ पर कुछ एरर आ गया है, लिखा आ रहा है can't multiply sequence by non int of type string, ठीक है। तो ये कह रहा है कि सिर्फ इंट को ये मल्टीप्लाई कर सकता है, नॉन इंट चीज़ों को मल्टीप्लाई नहीं कर सकता। लेकिन आप बोलोगे हमने तो इंट पास किया था, टू भी इंट है, सेवन भी इंट है, तो ये क्या हो रहा है? तो यार एक्चुअली होता क्या है कि इनपुट हमेशा आप लोगों को स्ट्रिंग में वैल्यू देता है, ठीक है। तो आपने आपने पास तो किया था टू, लेकिन इसने इसको किस तरीके से माना, इसने माना इसको कोटेशन के अंदर टू। आप लोग चेक भी कर सकते हो कि ए और बी एक्चुअली स्ट्रिंग टाइप के हैं। आप लोगों को टाइप चेक करना है तो आप लोगों को ऑलरेडी पता है कैसे चेक कर सकते हो, प्रिंट करा सकते हो आप लोग टाइप ऑफ ए। इसको सेव करते हैं, रन करते हैं। ए के अंदर सपोज करो मैंने डाला टू, बी के अंदर मैंने डाला सेवन। यहाँ पर देखो प्रिंट हो रहा है S T R S T R और फिर नीचे आपका एरर आ गया है। तो वो एरर इसलिए आया क्योंकि इनपुट हमेशा आप लोगों का सिर्फ स्ट्रिंग इनपुट लेता है। तो आप बोलोगे भैया ठीक है, अब मुझे इनपुट लेना है इंटीजर, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ? तो यार वो भी आप लोग कर सकते हो, टेंशन मत लो। उसके लिए आप लोगों को इस स्ट्रिंग को इंट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इनपुट हमेशा स्ट्रिंग ला के देता है, ठीक है, हम कोई नहीं, स्ट्रिंग को हम इंट में कन्वर्ट कर लेंगे। इंट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए आप लोगों का होता है टाइप कास्टिंग। टाइप कास्टिंग करने के लिए आप लोगों को इंट में कन्वर्ट करना है तो इंट लिख के ये ब्रैकेट, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप लोग टाइप कास्ट कर सकते हो। इंट लिखा आपने, उसके बाद ब्रैकेट के अंदर स्ट्रिंग डाल दिया। तो इंट के अंदर अगर अगर आप लोग एक वैलिड स्ट्रिंग डालोगे तो वो आप लोगों की टाइप कास्ट हो जाएगी इंटीजर के अंदर। सिमिलरली यहाँ पर मैं डालूंगा इंट और ब्रैकेट के अंदर मैंने ये ऐसे डाल दिया। इसे मैं सेव कर लेता हूँ। अब रन करते हैं तो अब डालता हूँ मैं अगेन टू और सेवन। तो इस बार क्लास है हमारी इंट, बी की भी क्लास इंट है और सेवन को मल्टीप्लाई हुआ टू से फोर्टीन आया और फोर्टीन प्रिंट हुआ, कोई एरर नहीं आया इस बार। एरर क्यों नहीं आया आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, क्योंकि हमने इनपुट से जो भी वैल्यू मिल रही है, स्ट्रिंग वैल्यू मिल रही है माना, उसको हमने इंटीजर में कन्वर्ट कर लिया और उसको इस तरीके से फिर हम प्रिंट करा रहे हैं।
उसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं और फिर फाइनली हम प्रिंट करा रहे हैं। तो ये होता है आप लोगों का टाइप कास्टिंग और हमने देखा इनपुट किस तरीके से हम ले सकते हैं यूजर से। एक और चीज़ होता है यार, अभी यहाँ पर ना यूजर को समझ नहीं आ रहा कि मुझे क्या चीज़, कुछ क्या चीज़ मेरे से प्रिंट करा रहे हो, ठीक है। तो इनपुट आप लोगों का एक आर्ग्यूमेंट भी लेता है और उस आर्ग्यूमेंट में आप लोग बता सकते हो, यूजर को एक मैसेज प्रॉम्प्ट कर सकते हो कि आप लोगों को एक्चुअली क्या इनपुट कराना है, ठीक है। तो एंटर ए, आप लोग बोलोगे यहाँ पर एंटर ए या फिर enter first number, enter B. उसके बाद हम इसे सेव करते हैं, दोबारा से रन करते हैं। तो यहाँ पर बोल रहा है पहले ये एंटर ए, ठीक है, ए एंटर करो तुम। अब मुझे पता चला कि अच्छा मुझे पहला नंबर मांग रहा है तो मैं डालूंगा सिक्स। अगला बोल रहा है एंटर बी, अच्छा मुझे बी में नंबर मांग रहा है, ठीक है, मैं डालता हूँ यहाँ पर सेवन। अब अगला ये क्लास इंट इंट को जरा मैं कमेंट कर देता हूँ क्योंकि इसकी ज़रूरत अब है नहीं, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उसके बाद इसने सिक्स को सेवन को मल्टीप्लाई कर दिया। तो आगे बढ़ने से पहले अगेन आप लोगों के लिए एक छोटा सा टेस्ट है यूजर इनपुट के लिए कि आप लोगों को एक ऐसा प्रोग्राम बनाना है जो कि यूजर से इनपुट मांगता है, उसके marks in English, science and maths, और उनका एवरेज करता है और उसको प्रिंट कर देता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को प्रोग्राम लिखना है। तो ये कोड आप ऐसे कर सकते हो कि इंग्लिश इनपुट आप लोगों को स्ट्रिंग देगा तो उसको आपको कन्वर्ट करना है इंट के अंदर, ठीक है। सिमिलरली मैथ्स मार्क्स, तो यहाँ पर तीन मार्क्स हमने ले लिए, इनको ज़रा हम एवरेज कर लेते हैं और एवरेज करने के बाद इस मार्क्स को हम प्रिंट करा लेते हैं। प्रोग्राम को रन करते हैं ज़रा, देखते हैं क्या होता है। तो इसको मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, कमांड के, और इसे रन करते हैं। तो enter marks in English, suppose करो उसके इंग्लिश में मार्क्स आए थे 89, देन मैथ्स के अंदर सपोज करो आए थे उसके 98 और साइंस के अंदर सपोज करो उसके आए थे 79। तो एवरेज मार्क्स आर 88.66। तो इस तरीके से आप लोगों का यहाँ पर कोड रन हो रहा है। बात करते हैं Conditional Statements की, मतलब कोड आपका तब एग्जीक्यूट हो जब कोई कंडीशन सेटिस्फाई हो, कोई कंडीशन ट्रू हो। आप लोगों का बेसिकली हमने बताया था Python के अंदर लाइन बाय लाइन आपका इंटरप्रेटर उसे एग्जीक्यूट करता है कोड को, लेकिन आप लोग चाहते हो कि नहीं, कोई कोड ऐसा हो, कोई कोड ब्लॉक ऐसा हो, वो तब एग्जीक्यूट हो जब कोई सर्टन कंडीशन ट्रिगर हो। ये लोग आप लोग मल्टीपल केसेस के अंदर कर सकते हो ये चीज़, राइट। सपोज करो आप लोगों को ऐसा एक प्रोग्राम बनाना है जिसके अंदर यूजर को आपको चेक करना है कि यूजर वोट दे सकता है या नहीं दे सकता उसकी एज के हिसाब से। अगर यूजर की एज 18 से बड़ी है तब वो यूजर वोट दे सकता है, अदरवाइज वो वोट नहीं दे सकता। तो इस चीज़ को अगर आप लोगों को Python में कोड करना है तो वहाँ पर आप लोगों को जरूरत पड़ती है Conditional Statements की, और उसके अंदर पहला होता है आप लोगों का if, if statement. If statement बताता है कि if this then do this, otherwise don't do this, ठीक है। तो if then test expression और उसके बाद उसके अंदर आप लोग स्टेटमेंट लिख सकते हो। तो जरा एक बार मैं इसे कोड करके बताता हूँ। तो उसके लिए मैंने एक फाइल बना ली, इसका नाम है कंडीशंस डॉट पाई, और इसके अंदर वही वाला एग्जाम्पल देखते हैं। तो मैं पहले एज बनाता हूँ। एज के अंदर सपोज करो मैंने वैल्यू डाल दी 23, ठीक है। और एक मैं इफ बनाता हूँ कि if age is greater than 23, उसके बाद मैं लगाऊंगा यहाँ पर एक कोलन। तो इफ के बाद हमेशा एक कोलन लगाना होता है आप लोगों को। देन अगली लाइन के अंदर आप लोगों को लिखना है प्रिंट You can vote ठीक है? इसको सेव करते हैं। एक और चीज़ आप नोटिस करोगे यहाँ पर अगली जो लाइन है, वो चार स्पेसेस दे के प्रिंट हो रही है, ठीक है? एक, दो, तीन, चार, यहाँ पर एक इंडेंटेशन होता है, इसे हम कहते हैं इंडेंटेशन। तो इफ़ के अंदर जो भी चीज़ें आप लोगों को लिखनी है, उनको लिखने के लिए आप लोगों को यहाँ पर इंडेंटेशन करना पड़ेगा और इंडेंटेशन करने के बाद जो भी चीज़ आप लिखोगे, वो यहाँ पर वो इस इफ़ के अंदर मानी जाएगी। अगर आप लोगों को इस इफ़ स्टेटमेंट से बाहर निकलना है तो आप लोग बैक करोगे और अब आप लोग यहाँ पर इफ़ से बाहर में चीज़ें लिख रहे हो, ठीक है? तो ये लाइन हमेशा एग्जीक्यूट होगी। इसको जरा सेव करते हैं, इस दूसरी वाली प्रिंट लाइन को मैं हटा देता हूँ यहाँ से और इसको जरा रन करके देखते हैं क्या होता है। तो मैंने एज के अंदर डाला हुआ 23, फिर मैंने लिखा है if age is greater than 23, age is greater than 18 होना चाहिए यहाँ पे वैसे। If age is greater than 18 तो यू कैन वोट, और नीचे वाली लाइन मैंने लिखी है, जरा देखते हैं क्या होता है। तो Python three conditions dot py, तो यहाँ प्रिंट हो रहा है यू कैन वोट और उसके बाद प्रिंट हो रहा है this will always be executed. तो यहाँ पर ऐसा हुआ क्या? आप लोगों को लग रहा होगा भैया ये तो प्रिंट होना ही था, यू कैन वोट भी प्रिंट हो गया और ये भी प्रिंट हो गया। तो यू कैन वोट तो प्रिंट होना ही था क्योंकि एज जो है वो 23 है और 23 18 से ज़्यादा है। तो आप जरा इफ़ को समझते हैं ठीक से कि इफ़ के अंदर वो लाइंस जो होंगी वो तभी एग्जीक्यूट होंगी जब इफ़ के अंदर जो एक्सप्रेशन लिखी है वो ट्रू रिटर्न कर रही हो, ठीक है। तो क्योंकि एज इज ग्रेटर देन 18 ये आप लोगों का ट्रू रिटर्न कर रहा है, इसीलिए यहाँ पर ये बंदा वोट दे पा रहा है, इसीलिए ये बंदा ये वाला कोड जो यहाँ पर एग्जीक्यूट हो पा रहा है। अगर एज 18 से कम होती, सपोज करो एज होती सिर्फ 3, तो ये वोट नहीं दे सकता, राइट। तो उस केस में ये वाली चीज़ age is greater than 18 ये मिलेगा यहाँ से फॉल्स, और इफ़ के अंदर अगर फॉल्स मिलता है तो इफ़ वाली चीज़ एग्जीक्यूट नहीं होती है। इसको जरा रन करके मैं दिखाता हूँ आप लोगों को, तब आपको दिखेगा। तो यहाँ पर देख लो सिर्फ प्रिंट हो रहा है this will always be executed, क्योंकि ये लाइन तो हमेशा एग्जीक्यूट होगी, ये लाइन तो इफ़ के बाहर मैंने लिखी है, लेकिन यू कैन वोट यहाँ पर प्रिंट नहीं हुआ। यू कैन वोट प्रिंट क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एज जो है वो 3 है और 3 is not greater than 18, तो इसीलिए इफ़ यहाँ पर प्रिंट नहीं हुआ। तो आप लोगों को दिख रहा होगा कितना कमाल का होता है Conditional स्टेटमेंट। इसकी हेल्प से आप लोग अपने प्रोग्राम के फ्लो को एक तरीके से ब्रेक कर सकते हो, राइट। आप लोगों का प्रोग्राम ऐसे लाइन बाय लाइन चल रहा था, लेकिन ये वाली लाइन प्रिंट ही नहीं हुई, ये वाली लाइन एग्जीक्यूट ही नहीं हुई। क्यों नहीं एग्जीक्यूट हुई? क्योंकि इस इफ़ ब्लॉक ने बोल रखा है कि इसके अंदर आप लोग तभी घुसोगे, इफ़ के अंदर तभी घुसोगे जब ये वाली कंडीशन सेटिस्फाई करोगे। तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का इफ़। उसके बाद अगला होता है कि else, कि if this then do this, else do this, ठीक है। तो उसके लिए आप लोगों का else काम में आता है। सपोज करो अगर एज 18 से बड़ी है तो यू कैन वोट, और अगर एज 18 से कम है तो आप लोग उनको बोलना चाहते हो कि यू कैन नॉट वोट, ठीक है। आप लोग ये लिखना चाहते हो, तो उसके लिए आप लोग लिखोगे else. else का एक रूल होता है कि इफ़ के बाद ही हमेशा else लिख सकते हो, ठीक है। else आप लोग ऐसे डायरेक्टली लिख सकते, इफ़ के बाद ही आप लोग else लिखोगे। उसके बाद else के बाद आप लोग कोई कंडीशन नहीं बताओगे। जैसे आप लोगों ने इफ़ के अंदर तो कंडीशन बताई थी, लेकिन else के अंदर कोई कंडीशन नहीं बताओगे, ठीक है। तो अगर इफ़ वाली कंडीशन फॉल्स देती है तो आप लोगों का else एग्जीक्यूट हो जाएगा, बहुत सिंपल है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर एक कोलन लगाओगे और उसके बाद अगेन चार स्पेसेस देके या फिर एक टैब दबा के उसका जो भी चीज़ आप लिखोगे वो else वाले ब्लॉक के अंदर आएगी। तो यहाँ मैं प्रिंट कर देता हूँ मैं, आप जरा इस चीज़ को रन करके देखते हैं। तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है यू कैन नॉट वोट, क्योंकि एज आपकी है 3 और 3 अठारह से बड़ा है, नहीं थ्री अठारह से बड़ा नहीं है, तो क्योंकि ये चीज़ ट्रू नहीं है इसीलिए ये else एग्जीक्यूट हो गया। अगर ये चीज़ ट्रू होती तो else एग्जीक्यूट नहीं होता। इसको ट्रू करते हैं, सपोज करो यहाँ पर एज है थर्टी और इसको मैं दोबारा से रन करता हूँ, मैं इसको पहले क्लियर कर लेता हूँ और फिर रन करता हूँ। तो अब यहाँ पर प्रिंट हो रहा है you can vote, क्योंकि एज is greater than eighteen, तो ये वाली चीज़ ट्रू हो गई, तो आप लोगों का else वहाँ पर प्रिंट नहीं हुआ। और लास्ट लाइन तो हमेशा एग्जीक्यूट होगी क्योंकि ये इफ में भी नहीं है, ये else में भी नहीं है। तो इस तरीके से आप लोगों का if else काम करता है यार। अगला देखते हैं elif, ठीक है, ये elif होता है। elif बेसिकली शॉर्ट होता है else if के लिए, लेकिन Python में हम लिखते हैं elif। ये काम में आता है मल्टीपल टेस्ट एक्सप्रेशन लिखने के लिए, ठीक है। एक हो गया आपका इफ के लिए टेस्ट एक्सप्रेशन, लेकिन सपोज करो एक आपको इफ के अलावा और भी मल्टीपल चीज़ें चाहिए, ठीक है, तो उसके लिए आप लोग elif लिखते हो। elif आप लोग मल्टीपल लगा सकते हो कि if this then do this, else if this true then do this, else if this is true do this, और बाद में एंड में एक else लगा सकते हो आप लोग चाहो तो, ठीक है। तो एक इफ लगाओगे, एक else लगाओगे, उन दोनों के बीच में कितने मर्जी elif लगा सकते हो आप लोग। इस चीज़ को जरा रन करके देखते हैं। तो elif को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा कोड लिखा है यार, और इस कोड का काम क्या है कि इसके अंदर आप कोई भी नंबर पास करते हो तो ये बताता है कि नंबर पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर जीरो के इक्वल है। तो क्योंकि मुझे यहाँ पर तीन चीज़ें चेक करनी है इसलिए मुझे तीन चीज़ें बनानी पड़ेंगी यहाँ पर, ठीक है। और इफ और else लिखता तो सिर्फ दो ही चीज़ें बता सकता था मैं, मुझे यहाँ पर तीन चीज़ें बतानी है इसलिए यहाँ पर elif का काम आएगा। मैंने क्या किया है कोड के अंदर, कोड बहुत सिंपल है कि if number is greater than zero तो ऑब्वियसली पॉजिटिव नंबर है, अगर नंबर इक्वल टू जीरो है तो आप लोग प्रिंट करोगे जीरो, else आप लोग प्रिंट करोगे नेगेटिव नंबर, क्योंकि अगर नंबर पॉजिटिव भी नहीं है, अगर नंबर जीरो भी नहीं है तो ऑब्वियसली नंबर नेगेटिव ही होगा। इस चीज़ को जरा रन करते हैं तो देखते हैं क्या होता है। तो क्योंकि नंबर है हमारा 3.4 और 3.4 ग्रेटर देन जीरो है इसलिए यहाँ पर प्रिंट हो रहा है पॉजिटिव नंबर। सेम चीज़ अगर यहाँ पर मैं सपोज करो माइनस फाइव लिख देता हूँ तो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर प्रिंट होना चाहिए नेगेटिव नंबर, प्रिंट करते हैं तो हाँ नेगेटिव नंबर प्रिंट हो रहा है। कैसे काम कर रहा है जरा समझते हैं। तो पहले आया यहाँ पर, क्योंकि Python के अंदर हमने बताया था लाइन बाय लाइन कोड चल रहा होता है, तो पहली लाइन में आएगा, ये देखिएगा क्या if number is greater than zero, क्या नंबर ग्रेटर देन जीरो है तो नंबर है minus five, minus five is not greater than zero, तो ये वाली कंडीशन ट्रू नहीं हुई, तो ये अगली कंडीशन चेक करेगा, ठीक है, else if वाली, इस वाले ब्लॉक को ये पूरा स्किप ही कर देगा। अगली कंडीशन चेक करेगा, क्या नंबर इक्वल टू जीरो है, तो नंबर इक्वल टू जीरो भी नहीं है, नंबर तो माइनस फाइव है, तो ये वाली कंडीशन भी ट्रू नहीं हुई, तो इसलिए ये वाला ब्लॉक भी स्किप हो जाएगा। उसके बाद अगले ब्लॉक पर जाएगा, तो अगला ब्लॉक है else, कि अगर ऊपर से कुछ भी नहीं मिला तो ये तो करना ही करना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसीलिए नेगेटिव नंबर प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा। सपोज करो मैं यहाँ पर जीरो लिखता हूँ, तो क्योंकि ये नंबर जीरो है तो इस बार हमें जीरो मिलने वाला है। जीरो मिल रहा है और आप लोगों को समझ में आ रहा होगा क्यों, क्योंकि नंबर ग्रेटर देन जीरो है, नहीं, नंबर इक्वल टू जीरो है, हाँ नंबर इक्वल टू जीरो है, तो ये जीरो प्रिंट हुआ और उसके बाद ये नीचे गया भी नहीं, ठीक है, else के लिए जाएगा भी नहीं है। इसको जैसे ही कोई कंडीशन ट्रू मिल जाएगी उसके बाद ये नीचे जाएगा भी नहीं। तो इसने elif में देखा हाँ ट्रू हो गया, तो ये else में गया ही नहीं। सिमिलरली अगर नंबर पॉजिटिव होता, सपोज करो नंबर है टेन, तो ये इफ के लिए जाएगा और इफ के अंदर इसे मिल गया हाँ नंबर ग्रेटर देन जीरो है, पॉजिटिव नंबर है, पॉजिटिव नंबर प्रिंट करो। तो उसके बाद elif को भी चेक नहीं करना, else को भी चेक नहीं करना, क्योंकि ऊपर ही कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो गई है। तो इस तरीके से आप लोगों के if, else if और else काम करते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ गया हो। इसके बाद आगे मूव करते हैं।
तो अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रेंज फंक्शन की। ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है यार, इसका यूज कर रहे होते हैं हम कुछ सीक्वेंस जनरेट करने के लिए। अगर हमें ऑन द गो कुछ सीक्वेंस जनरेट कर रहे हैं तो वो आप लोग रेंज फंक्शन की हेल्प से कर सकते हो। मैंने आप लिखा हुआ है we can generate a sequence of number using range function. Range 10 will generate numbers from 0 to 9, ठीक है। तो इसके अंदर आप लोग मल्टीपल आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो, एक एक करके हम देख रहे होंगे इन सभी आर्ग्यूमेंट्स को। रेंज 10 क्या करेगा, ये 0 से लेकर 10 माइनस वन मतलब 9 तक, 0 से लेकर 9 तक कुछ नंबर्स लेगा और उनको जनरेट कर देगा, ऑन द गो जनरेट करेगा। इसका मतलब क्या है, ये इन नंबर्स को मेमोरी में कहीं स्टोर नहीं करेगा। ये नंबर्स का बस देखा कि अच्छा मुझे स्टार्ट कहाँ से करना है, मुझे एंड कहाँ तक करना है, इनके बीच में क्या क्या स्टेप रहने वाला है, और उनको ऑन द गो जनरेट कर रहा होगा। क्या कहना चाहता हूँ मैं, जरा समझते हैं। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा रेंज, रेंज 10। तो इसका काम क्या है, ये 0 से लेकर 9 तक नंबर्स लेगा लेकिन उनको जनरेट करेगा। यहाँ पर देखते हैं प्रिंट क्या होता है। तो मैं इसको प्रिंट कराता हूँ, मैं इसको एक वेरिएबल में डालता हूँ ए इक्वल्स टू रेंज, और ए को प्रिंट करा के देखते हैं, ठीक है। इसको मैं सेव करता हूँ, इस फाइल का नाम है रेंजेस डॉट पी वाई। तो Python three ranges dot P Y. तो यहाँ पर देख लो प्रिंट हो रहा है रेंज 0 टू 10। हम तो चाहते थे 0 से लेकर 1 2 3 4 5 6 नंबर प्रिंट हो, लेकिन यहाँ पर ये क्या प्रिंट हो रहा है 0 से 10। इसका हम क्या कर लेंगे, तो बेसिकली यार रेंज ना आप लोगों के मेमोरी में नंबर स्टोर नहीं करता, उनको क्रिएट नहीं करता, क्योंकि वो बहुत इनफेक्टिव होगा। ये क्या करता है, बस ये याद रखता है कि मुझे स्टार्ट कहाँ से करना है, मुझे एंड कहाँ तक करना है और बीच में क्या क्या स्टेप रहने वाले हैं, उस हिसाब से ये नंबर जनरेट करता है ऑन द गो। इसका मतलब क्या, और अगर आप लोग चाहते हो कि नहीं मुझे तो एक्चुअल नंबर चाहिए, मुझे तो चाहिए 0 से लेकर 9 तक नंबर, तो आप लोग उसको फोर्स कर सकते हो using a function which is list, ठीक है। तो आप लोग लिस्ट फंक्शन यूज़ कर सकते हो, ये आप लोगों को इस, इसको लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। इसको मैं सेव करता हूँ, इससे मैं दोबारा से रन करता हूँ, तो यहाँ पर इस बार ये 0 से लेकर 9 तक आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक है। तो रेंज ने अपना काम किया और फिर लिस्ट ने अपना काम किया। लिस्ट ने क्या किया कि इस रेंज को फोर्स किया, मेमोरी के अंदर उनकी जगह बनाई, ठीक है, 0 से लेकर 9 तक जगह बनाई और उनके अंदर 0 1 2 3 4 9 ये करके नंबर्स इसने फिल किए और फिर हम यहाँ पर इस रेंज, इस लिस्ट को प्रिंट करा सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमारी लिस्ट प्रिंट हो रही है। तो आप लोगों को आप रेंज में ठीक समझाता हूँ। तो रेंज में ना तीन वेरिएबल आप लोग पास कर सकते हो, तीन आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो आप लोग बेसिकली। पहला आर्ग्यूमेंट, अगर आप लोग सिर्फ एक ही आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो तो ये बताता है कि रेंज कहाँ पर खत्म करनी है, और स्टार्टिंग इसका ये बाय डिफॉल्ट फिर 0 मान लेगा। अगर आप लोगों को इसका स्टार्टिंग और एंडिंग दोनों बतानी है तो वो भी आप लोग बता सकते हो। सपोज करो मुझे 5 से लेकर 10 तक के नंबर चाहिए, ठीक है, तो 5 6 7 8 9, यहाँ पर पहला नंबर इंक्लूसिव होगा, दूसरा नंबर एक्सक्लूसिव होगा। इसको जरा सेव करते हैं, रन करके देखते हैं क्या होता है। तो 5 6 7 8 9 प्रिंट हो रहा है, 10 प्रिंट नहीं हो रहा। अगर आप लोगों को 10 भी चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर 11 लिखना पड़ेगा। 11 लिखोगे तो 5 6 7 8 9 10 हो रहा है। तो इसके अंदर दो आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो। तो दो आर्ग्यूमेंट पास करोगे तो पहला होगा इसका स्टार्टिंग, दूसरा होगा एंडिंग। एक और आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है। तो ओवरऑल इसके अंदर तीन आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हो। तीसरा आर्ग्यूमेंट बताएगा कि क्या क्या स्टेप लेना है, कितने कितने स्टेप लेने हैं। तो अभी फिलहाल ये वन वन स्टेप ले रहा है, ठीक है, 5 से 6 पे जा रहा है, 6 से 7 पे जा रहा है, तो एक स्टेप ले रहा है। सपोज करो आप चाहते हैं कि नहीं दो दो स्टेप करके आगे बढ़ो, तो उसको भी हम कर सकते हैं। तो सेव करते हैं इसे।
रन करते हैं तो यहाँ पर देख रहे हो पहले फाइव आया, देन एक स्टेप छोड़ के सेवन आया, देन एक स्टेप छोड़ के नाइन आया, ठीक है। तो इस बार यहाँ पर दो स्टेप स्किप हो रहे हैं, पहले फाइव से सिक्स सिर्फ एक स्टेप हो रहा था, अब फाइव से सिक्स से सेवन दो स्टेप हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप लोगों का रेंज काम करता है। अभी इस रेंज को हम और अच्छे से देख रहे होंगे Loops के अंदर, तो आप लोगों को बस मुझे रेंज ऐसे ही बीच में बताना था। Python के अंदर Loops की बात करते हैं, Loops बहुत ही कमाल का कंसेप्ट होता है। Loops की हेल्प से आप लोग चाहो तो एक पर्टिकुलर ब्लॉक को, एक पर्टिकुलर कोड को आप लोग बार बार चला सकते हो लूप में। जैसे आप लोगों ने म्यूजिक सुना होगा, ठीक है, म्यूजिक के अंदर आप लोग चाहते हो कोई गाना बहुत पसंद आएगा तो उसको आपको बार बार सुन सकते हो, ठीक है, लूप में लगा के, कहते हैं ना लूप में चला दिया गाना, वो बार बार चलता रहता है। सिमिलरली कोई और एग्जाम्पल देखता हूँ, जैसे कि सपोज करो मैंने आपको बोला कि कोई अपना नाम लिखो, ठीक है, अपना नाम प्रिंट कराओ, तो आप लोग क्या करोगे, प्रिंट अपना नाम। उसके बाद मैं बोलता हूँ ठीक है अपना नाम को दस बार प्रिंट करो, तो आप लोग क्या करोगे, दस बार अपने नाम को प्रिंट स्टेटमेंट दस बार लिख रहोगे। मैं बोलूँगा चलो ठीक है अब अपने नाम को एक लाख बार प्रिंट करो, तो अब आप लोग को यहाँ पर बहुत सारा टाइम लगने वाला है, बार बार आप लोगों को वहाँ पर प्रिंट स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी। तो इससे अच्छा आप लोग क्या करोगे कि आप लोग सिर्फ एक बार प्रिंट करोगे और उस प्रिंट स्टेटमेंट को एक लूप में डाल दोगे जो कि उसे एक लाख बार चला देगा। तो देख लो कितना आसान हो गया आप लोगों का एक पर्टिकुलर पीस ऑफ कोड आप लोगों का दस लाख बार चल रहा है, एक लाख बार चल रहा है, जितनी मर्जी टाइम बाद चल रहा है। तो लूप बेसिकली इसीलिए काम में आते हैं कि कोई एक पर्टिकुलर टास्क को आप लोग चाहते हो बार बार वो चलता रहे, मुझे बार बार उसका कोड ना करना पड़े, वहाँ पर Loops काम में आते हैं। तो यहाँ पर Python के अंदर दो Loops होते हैं, एक होता है आपका फॉर लूप, एक होता है वाइल लूप। दोनों को जरा समझते हैं एक करके। सबसे पहले फॉर लूप की बात करते हैं यार। फॉर लूप आप लोगों का बेसिकली ट्रेवर्सल करने के काम में भी आता है। किसी लिस्ट में आपको ट्रेवर्स करना है, किसी स्ट्रिंग में आपको ट्रेवर्स करना है, तो वहाँ पर भी आप लोगों को काम में आता है। लिस्ट स्ट्रिंग ये सब हम ये हम देख रहे होंगे डिटेल में। अभी फिलहाल बस ऐसे ही लूप को समझ लेते हैं। रेंज हमने ऑलरेडी देख लिया था, ठीक है, रेंज। तो आप लोग चाहो तो इस रेंज के अंदर भी ट्रेवर्स कर सकते हो। कैसे ट्रेवर्स कर सकते हो अब जरा देखते हैं। सपोज करो आप लोग चाहते हो कि जीरो से लेकर नाइन तक की जो वैल्यूज हैं वो डबल होकर प्रिंट हो, तो वो आप लोग कैसे कर सकते हो कोड में, जरा देखते हैं। तो आप लोग चलाओगे एक लूप चलाओगे, रेंज में चलाओगे फॉर सपोज करो वैल्यू, इसको हम बोल देते हैं एक्स इन रेंज टेन। तो यहाँ पर क्या हो रहा है जरा समझते हैं। तो फॉर एक्स इन रेंज टेन, तो एक्स तो एक वेरिएबल है यार, बेसिकली बस मैंने एक वेरिएबल बना दिया है कि रेंज टेन, रेंज टेन मुझे एक सीक्वेंस ला के देगा जीरो से लेकर नाइन तक का। उसके अंदर से जो भी वैल्यू आएगी, पहली वैल्यू आएगी जीरो, अगली वैल्यू आएगी वन, दूसरी वैल्यू आएगी टू, तो जो वो वैल्यूज आ रही हैं उनको मैं डाल रहा हूँ एक्स के अंदर, ठीक है। पहली बारी में एक्स के अंदर जाएगा जीरो, अगली बारी में जाएगा एक्स के अंदर वन, फिर आएगा टू, इस तरीके से। उसके बाद मैं इस एक्स के साथ कुछ भी कर सकता हूँ। मैंने कहा था आप लोगों को ट्वाइस नंबर्स प्रिंट कराने, तो वो चीज़ आप प्रिंट करा सकते हो टू मल्टीप्लाई बाय एक्स करके। आप लोग एक्स की जगह पे कुछ भी लिख सकते हो, ये तो बस एक वेरिएबल नेम है। इसको जरा एक बार चला के देखते हैं इस कोड को। तो मैंने किया save Python three for loops dot P Y. तो यहाँ पर देख रहे हो जीरो से लेकर एटीन तक प्रिंट हो गया। तो वही हुआ जो हम चाहते थे। बेसिकली आप लोगों का एक लूप चला, लूप कितनी बार चला, लूप टेन टाइम्स चला। कैसे चला, क्योंकि रेंज ने आप लोगों को एक सीक्वेंस ला के दिया था और ये लूप पूरी का पूरी सीक्वेंस में चलता है। उसके अंदर जो भी इसे वेरिएबल मिल रहा होगा उसको इसने एक्स में डाला और उसके बाद हम प्रिंट करा दे रहे हैं टू टाइम्स एक्स। तो इसलिए हर एक हमें टू टाइम्स एक्स मिल रहा है। तो पहले मिला zero, zero multiply by two होता है जीरो, देन हमें मिला one one multiply by two होता है टू, देन हमें मिला होगा टू, टू मल्टीप्लाई बाय टू होता है फोर। तो ये तो आप देख रहे हो अलग अलग लाइन में प्रिंट हो रहा है। तो एक बार प्रिंट की एक और खास बात समझ लेते हैं कि आप प्रिंट के अंदर ना एंड बता सकते हो कि एंड में आप लोग क्या करना है। बाय डिफॉल्ट एंड के अंदर ये न्यू लाइन डाल देता है। आप लोग चाहो कि एंड के अंदर न्यू लाइन मत डालो, एंड के अंदर ना स्पेस डाल दो, तो वो भी आप लोग कर सकते हो। मैं इसे जरा सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो अब क्या हो रहा है, देख रहे हो सिर्फ एक ही लाइन में प्रिंट हो रहा है। आप लोग चाहो तो ऐसे कॉमा लगा सकते हो, तो आप सिर्फ यहाँ पर कॉमा और स्पेस आएगा, ठीक है। इसको जरा सेव करते हैं, रन करते हैं, तो देख रहे हो कॉमा, फिर उसके बाद स्पेस, फिर वो नंबर प्रिंट हो रहा है, देन कॉमा स्पेस, फिर नंबर प्रिंट हो रहा है। तो ये आप लोगों का बेसिकली प्रिंट का बिहेवियर होता है। और ये होता है आप लोगों का फॉर लूप। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा किस तरीके से फॉर लूप काम कर रहा है। इसके अलावा आप लोग चाहो कि लिस्ट के अंदर मुझे इटरेट करना है, स्ट्रिंग के अंदर मुझे इटरेट करना है, तो उसके अंदर भी आपका फॉर लूप काम में आता है। और वो आप लोग कैसे कर सकते हो, सपोज करो आपने एक लिस्ट बनाई, अभी हमने लिस्ट देखी नहीं है, मैं बस आप लोगों को बस ऐसे एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ कि मैंने एक लिस्ट बनाई ए इक्वल्स टू, इसके अंदर मैंने सपोज करो कुछ वैल्यूज पास कर दी, सपोज करो नेम्स पास कर रहा हूँ मैं कुछ अनुज, और आप लोग चाहते हो ये सारे के सारे नेम्स एक एक करके हम प्रिंट करना चाहते हैं, ठीक है, फॉर लूप की हेल्प से, तो वो भी आप लोग कर सकते हो। उसके लिए आप क्या करोगे, फॉर, तो हर एक चीज़ को आप एक नाम दे सकते हो। मैं इसको नाम देता हूँ नेम, कुछ भी नाम दे सकते हो आप लोग चाहो तो। मैंने नेम नाम दे दिया, फॉर नेम इन ए, और उसके बाद इन नेम्स को आप प्रिंट कर सकते हो, इन नेम्स के साथ कुछ भी कर सकते हो। मैं प्रिंट करता हूँ नेम मल्टीप्लाई बाय टू। तो आप लोग एक और कमाल की चीज़ देखने वाले हो अभी कि स्ट्रिंग के अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो अनुज अनुज रोहित रोहित शिवम शिवम प्रिंट हो रहा है। हो क्या रहा है बेसिकली, पहली बात एक तो हम लिस्ट में हम इटरेट कर रहे हैं। लिस्ट में हम कैसे इटरेट कर रहे हैं, फॉर नेम इन ए। तो ए क्योंकि एक सीक्वेंस मुझे ला के दे रहा है, सिमिलरली रेंज टेन भी मुझे एक सीक्वेंस ला के दे रहा था, तो ये चीज़ एक सीक्वेंस होती है, ठीक है। तो इस सीक्वेंस के अंदर हम एक एक करके ट्रैवल कर रहे हैं और जो भी मुझे वैल्यू मिल रही है उसको मैं डाल रहा हूँ नेम के अंदर। अब मैं इस नेम के साथ कुछ भी कर सकता हूँ, तो मैं करके आ रहा हूँ नेम मल्टीप्लाई बाय टू। तो स्ट्रिंग है, नेम एक स्ट्रिंग है, ठीक है। तो इसकी एक प्रॉपर्टी होती है स्ट्रिंग की कि उसको अगर आप लोग मल्टीप्लाई करते हो एक इंटीजर के साथ तो ये उतने ही टाइम रिपीट हो जाता है। अगर यहाँ पर टू की जगह लिखता हूँ मैं फोर, तो यहाँ पर ये नेम जो है मेरा फोर टाइम्स रिपीट हो जाएगा। इसको मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो यहाँ पर देख रहे हो अनुज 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 अनुज, फिर रोहित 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 रोहित, इस तरीके से आ रहा है। तो ये होता है आप लोगों का एक स्ट्रिंग की एक और प्रॉपर्टी हमने देख ली, और इस तरीके से आप लोग लिस्ट में भी इटरेट कर सकते हो। सिमिलरली आप लोग चाहो तो स्ट्रिंग के अंदर भी इटरेट कर सकते हो, फिर स्ट्रिंग के अंदर एक एक करेक्टर करके आप लोग इटरेट कर रहे होंगे। वो चीज़ अभी हम देख रहे होंगे डिटेल में जब हम स्ट्रिंग को पढ़ रहे होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं वाइल लूप्स की। वाइल लूप भी आप लोगों का इटरेट करने का काम आता है, लूप ही होता है। तो यहाँ पर दो टाइप के लूप्स को देखे हैं, फॉर लूप से काम नहीं चल रहा था। तो फॉर लूप्स बेसिकली तब यूज़ करते हैं जब हमें पता होता है कि कितने टाइम्स इटरेट करना है, ठीक है। जैसे रेंज में हमें पता था जीरो से लेकर टेन तक जाना है तो टेन टाइम्स इटरेट करना है। ऐसे हमें सीक्वेंस के अंदर पता था कितने टाइम हमें जाना है, तब हमें पता होता है पहले से कि कितने टाइम्स इस लूप को चलाना है, तब हम वहाँ पर फॉर लूप यूज़ कर रहे होते हैं। वाइल लूप हम तब यूज़ कर रहे होते हैं जनरली जब हमें पता नहीं होता पहले से कि कितने टाइम्स ये लूप चलेगा। बेसिकली लूप तब तक चलता रहता है जब तक कि एक कंडीशन ट्रू है, ठीक है। जब तक कोई कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तब तक ये लूप चलेगा। जैसे ही वो कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी वैसे ही वो लूप बंद हो जाएगा, ब्रेक आ जाएगा, ब्रेक हो जाएगा उस लूप से। तो यहाँ पर मैंने वही लिखा हुआ है, the while loop in Python is used to iterate over a block of code as long as the test expression या फिर condition is true.
We generally use this loop when we don't know beforehand the number of times to iterate. और वाइल लूप का सिंपल सा एक्सप्रेशन होता है यार, वाइल, उसके बाद टेस्ट एक्सप्रेशन, उसके बाद बॉडी ऑफ वाइल। तो टेस्ट एक्सप्रेशन बेसिकली या तो ट्रू रिटर्न करेगी या फॉल्स रिटर्न करेगी। जब तक टेस्ट एक्सप्रेशन से हमें ट्रू मिल रहा है तब तक आप लोगों की बॉडी ऑफ वाइल एग्जीक्यूट होती रहेगी। जैसे ही टेस्ट एक्सप्रेशन ने आप लोगों को फॉल्स दे दिया उसी टाइम आप लोग इस वाइल लूप से बाहर आ जाओगे। तो मैं क्या कहना चाहता हूँ, जरा एक एग्जांपल समझते हैं। सपोज करो मुझे 5 से लेकर 0 तक नंबर्स प्रिंट करने हैं, तो वो मैं कैसे प्रिंट कर सकता हूँ वाइल लूप के हेल्प से, जरा वो देखते हैं। तो मैं पहले n इक्वल्स टू फाइव बना लेता हूँ, उसके बाद मैं वाइल लूप चलाऊंगा while n is greater than equals to zero colon, उसके बाद मैं यहाँ पे प्रिंट कर दूंगा n, और उसके बाद n minus equals to one. तो यहाँ पर मैंने बहुत सारी चीज़ें लिख दी हैं, आप लोगों को समझ में आ रहा है। तो पहले मैंने n को डिफाइन किया, n के अंदर मैंने 5 को डाल दिया। उसके बाद मैंने एक वाइल लूप चलाया। वाइल लूप के बाद आप लोगों को स्पेस देने के बाद एक एक्सप्रेशन डालनी पड़ती है, कंडीशन एक्सप्रेशन। और आप लोगों को याद होगा ये होता है आपका कंडीशनल ऑपरेटर, और ये हमेशा या तो ट्रू रिटर्न करेगा फिर फॉल्स रिटर्न करेगा। तो वाइल के अंदर हम हमेशा बुलियन वैल्यू डालते हैं, या तो ट्रू या फॉल्स वाली। तो while n is greater than zero तब तक क्या करो, ये चीज़ करो। क्या कर रहे हैं, हर बार हम n को प्रिंट कर रहे हैं और प्रिंट करने के बाद n equals to n minus one कर दे रहे हैं। n को एक एक करके हम कम भी करते जा रहे हैं। तो कैसे चलेगा ये जरा समझते हैं। इसको मैं जरा रन करके देखता हूँ। तो यहाँ पर देख रहे हो 5 से लेकर 0 तक प्रिंट हुआ और उसके बाद खत्म हो गया। तो हो क्या रहा है जरा समझते हैं ठीक से। तो पहले क्या हुआ, n इक्वल्स टू फाइव, तो क्या five is greater than zero? हाँ, five is greater than zero. तो लूप के अंदर आओ और प्रिंट कर दो n को, n की वैल्यू है 5, तो 5 प्रिंट हो गया पहले। उसके बाद हमने n को एक कम कर दिया, 5 से हो गया 4। उसके बाद अगेन इस लूप में जाएगा, क्या 4 इज ग्रेटर देन 0? हाँ, 4 भी ग्रेटर देन 0 है, तो आपने 4 प्रिंट कर दिया। और उसके बाद फिर अगेन n को एक कम कर दिया, तो n अब 4 से हो जाएगा 3। इस तरीके से होता रहेगा होता रहेगा, n बार बार प्रिंट होता रहेगा। तो जैसे ही आपका n होता है 1, वैसे आपका n 1 प्रिंट होता है। फिर आपका n होता है n equals to n minus one, तो 1 से n हो जाता है 0। अब n क्या 0 के greater than equal to 0 है? तो हाँ, 0 is greater than equal to 0। तो अगेन आपका ये प्रिंट होगा, तो 0 प्रिंट हो गया। उसके बाद n हो जाएगा आप लोगों का माइनस वन, ठीक है, n equals to n minus one, तो 0 माइनस वन होता है माइनस वन। तो क्या minus one greater than equal to zero है? नहीं, minus one greater than equal to zero नहीं है। तो जैसे ही कंडीशन फॉल्स हो गई तो वैसे ही आप लोग इस वाइल लूप से बाहर आ गए और आप लोगों का कोड वहीं पर रुक गया। तो वही चीज़ यहाँ पर हुई है यार। आप लोगों ने देखा, हमें पहले से नहीं पता था कि कितने टाइम से लूप को चलाना है, हमें नहीं पता था कि ये 5 बार चलेगा, 6 बार चलेगा, कुछ भी और भी हो सकता है यार। यहाँ पर तो आपको, आप बोलोगे नहीं भैया हमें तो पता था 5 से 0 मतलब 6 बार लूप चलेगा, लेकिन कुछ भी ऐसी कंडीशन हो सकती है ना हमें जहाँ पर पहले से नहीं पता होगा कि लूप को कितनी बार चलाना है। सपोज करो कोई क्यू है, उस क्यू में एलिमेंट्स चलते भी जा रहे हैं, खत्म भी होते जा रहे हैं, और हम लूप को तब तक चला रहे हैं while queue is not empty, तो वो भी आप लोग कर सकते हो। आप लोगों को नहीं पता उस क्यू के अंदर कितने एलिमेंट्स चल रहे हैं, कितने एलिमेंट्स निकल रहे हैं, लेकिन हमें लूप तब तक चलाना है जब तक कि क्यू हमारी खत्म नहीं होती है पूरी की पूरी। तो उस टाइप की जगहों पर हम लोग इस लूप को यूज़ कर रहे होते हैं जब हमें पहले से नहीं पता होता कि लूप कितनी बार चलने वाला है। बस हम एक कंडीशन पर छोड़ देते हैं कि ये कंडीशन जब तक ट्रू है तब तक चलते रहो, और जैसे ही कंडीशन फॉल्स जाती है वैसे इस लूप से बाहर निकल जाओ। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ मुझे आप लोगों को बतानी है कि अगर आप लोगों ने ठीक से ख्याल नहीं रखा तो आप लोगों का लूप जो है वो इन्फाइनाइट टाइम से भी चल सकता है। सपोज करो आप ये चीज़ लिखना भूल गए, n equals to n minus one वाली लाइन लिखना भूल गए।
तो अब क्या होगा, five is greater than zero, हाँ five is greater than zero, तो प्रिंट करो फाइव। उसके बाद again five is greater than zero, हाँ five is greater than zero, ठीक है, प्रिंट करो फाइव। तो ये बार बार देख रहे हो, बार बार फाइव प्रिंट करता रहेगा और इन्फाइनाइट टाइम्स चल जाएगा। एक बार चला के दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पर ये फाइव प्रिंट हो जा रहा, हो जा रहा, हो जा रहा और ये इन्फाइनाइट टाइम्स चलता रहेगा, ये कभी रुकने वाला नहीं है। इसको आपको रोकना है तो कंट्रोल सी करके रोकना पड़ेगा। और यहाँ पर ये देख लो कितनी बार फाइव प्रिंट हो गया, ये इन्फाइनाइट टाइम्स तक चलता रहता है क्योंकि आपने इसे रोकने का कोई कंडीशन बताई नहीं, इसको फॉल्स वाली कंडीशन बताई नहीं। तो इस चीज़ का हमेशा ख्याल रखना होता है हमें कि प्रोग्रामिंग करते टाइम हम कभी भी नहीं चाहते कि आपका लूप जो है वो इन्फाइनाइट टाइम्स चलता रहे। तो उसलिए हमें एक ऐसी कंडीशन बनानी होती है इसमें जिससे कि ये लूप जो है रुक जाए। तो n minus equals to one से ये लूप रुक जाएगा पाँच बार चल के। सेव करते हैं, दोबारा रन करते हैं, तो अब ये सिर्फ छः बार चला, ठीक है, पाँच से जीरो टाइम्स। तो ये हो गया आप लोगों के वाइल Loops. तो अब बात करते हैं दो कीवर्ड्स की, ब्रेक एंड कंटिन्यू। बहुत ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स होते हैं और ये जनरली यूज होते हैं आप लोग के Loops के साथ ही। ब्रेक यूज कर रहे हो तो आप लोग लूप से बाहर निकलने के लिए, लूप से ब्रेक करने के लिए। कंटिन्यू यूज कर रहे हो तो आप लोग लूप के अंदर करंट इटरेशन को स्किप करने के लिए। जरा समझते हैं। पहला है the break statement terminates the loop containing it. अगला है the continue statement is use to skip the rest of the code inside a loop for current iteration only, ठीक है। तो करंट इटरेशन को आपको स्किप करना है कि मुझे इस चीज़ में मजा नहीं आ रहा, इस चीज़ को स्किप करो, अगले इटरेशन में चलो लूप की, वहाँ पे आप लोग कंटिन्यू कर रहे होते हो। जरा एक बार जरा दोनों को ठीक से समझते हैं। सपोज करो मुझे एक ऐसा फॉर लूप बनाना है जिसके अंदर जैसे ही आ, मैं वन से लेकर टेन तक नंबर्स प्रिंट करता हूँ, लेकिन जैसे ही नंबर सिक्स से ज़्यादा हो जाते हैं वैसे ही मैं लूप से बाहर निकलना चाहता हूँ। जरा वो देखते हैं कैसे काम करेगा। तो for I in range ten print I, तो इसको अगर मैं ऐसे ही चलाऊंगा, जरा सेव करके देखते हैं, चलाते हैं क्या होता है। तो इसने जीरो से लेकर नाइन तक नंबर प्रिंट कर दिया, लेकिन मैंने आपको बोला कि नहीं, मैं चाहता हूँ कि जैसे ही नंबर छः से बड़े हो जाते हैं वैसे ही आप लोगों का यहाँ पे लूप ब्रेक हो जाना चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक इफ कंडीशन लगा दूंगा कि if I is greater than six break, ठीक है। तो ये क्या करेगा, अगर आई छः से बड़ा हो जाता है कभी भी तो उसी टाइम लूप से बाहर हो जाओ, ठीक है, लूप से ब्रेक कर जाओ। इसको सेव करते हैं और रन करके देखते हैं एक बार। तो अब आप लोगों के नंबर देख रहे हो जीरो से लेकर सिक्स तक ही प्रिंट हुए, आगे सेवन एट नाइन प्रिंट नहीं हुआ। क्यों नहीं प्रिंट हुआ? क्योंकि इसने चेक किया पहले, जैसे ही नंबर इसका zero one two three four five थे तब तक तो ठीक है, क्योंकि तब तक क्या है ये कंडीशन जो है वो फॉल्स है। जैसे ही नंबर सिक्स से बड़ा होता है, जैसे ही नंबर होता है सेवन, वैसे ये वाली कंडीशन हो जाएगी ट्रू, क्योंकि seven is greater than six, और जैसे ही कंडीशन ट्रू होती है वैसे ही हम करते रहे हैं ब्रेक, ठीक है। तो ये इस फॉर लूप से ब्रेक कर जाएगा। तो इस तरीके से आप लोगों का ब्रेक काम करता है। सपोज करो हमें ब्रेक नहीं करना था, हम लोग चाहते हैं कि जैसे ही नंबर मिले एट और वो नंबर आप लोगों का स्किप हो जाना चाहिए, ठीक है। जीरो से लेकर नाइन तक नंबर प्रिंट होना चाहिए, लेकिन एट नंबर में मुझे मजा नहीं आ रहा, मुझे एट नंबर को स्किप करना है। तो वो चीज़ आप लोग कैसे अचीव कर सकते हो, तो मैं इस कोड को करता हूँ कॉपी और इसे करता हूँ मैं कमेंट, और नीचे एक और कोड लिखता हूँ कि फॉर I in range ten और if number equals to eight, ठीक है, अगर नंबर आठ के बराबर है तो आप लोग कंटिन्यू कर दो, ठीक है। तो अगर नंबर आठ के बराबर है तो नीचे वाली लाइनों को एग्जीक्यूट मत करो। नीचे वाली लाइन क्या है, प्रिंट स्टेटमेंट, ठीक है, प्रिंट स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट मत करो। जरा सेव करते हैं, रन करके देखते हैं। तो आप लोग देख रहे हो यहाँ पर जीरो से लेकर नाइन तक नंबर प्रिंट हो रहे हैं, लेकिन एट वाला नंबर आप लोगों का स्किप हो गया है। तो कंटिन्यू बेसिकली काम में आता है आप लोगों को करंट इटरेशन को स्किप करने के, ब्रेक काम में आता है आप लोगों का डायरेक्टली लूप से बाहर निकलने के। आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब बात कर लेते हैं Python के अंदर स्ट्रिंग्स की। स्ट्रिंग्स हम लोगों ने ऑलरेडी वैसे प्रिंट स्टेटमेंट में काफी बार देख लिया, हम लोगों ने काफी बार स्ट्रिंग के वेरिएबल्स भी बना लिए हैं। स्ट्रिंग बेसिकली होता है आप लोगों का सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स, जैसे आपके वर्ड्स होते हैं, सेंटेंसेस होते हैं, ये सब चीज़ें अगर आपको बनाने तो स्ट्रिंग डेटा टाइप की जरूरत पड़ती है। स्ट्रिंग को थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं क्योंकि स्ट्रिंग बहुत ज़्यादा हैवीली यूज हो रहा होता है। हर हर प्रोग्राम लैंग्वेज में स्ट्रिंग का बहुत ज़्यादा हैवी यूज हो रहा होता है। और स्ट्रिंग की एक क्लास होती है जो बहुत सारे Functions लेके आते हैं, ठीक है। स्ट्रिंग के अंदर कुछ इनबिल्ट फंक्शन होते हैं, वो सारे सारे देखने बहुत ज़रूरी होते हैं। फंक्शन को डिटेल में अभी हम देखेंगे, लेकिन स्ट्रिंग के अंदर जो Functions होते हैं वो अभी हम देख लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं स्ट्रिंग को Python के अंदर। तो string is a sequence of characters, हमें पता है already. String can be created by enclosing characters inside a single quotes और डबल कोट्स। तो हम लोगों ने देख लिया था सिंगल कोट्स में लिखो चाहे डबल कोट्स में लिखो, आप लोगों की स्ट्रिंग बन जाती है। Even triple quotes can be used in Python but generally use to represent multi line strings. तो ये वाला एक बार जरा समझते हैं कि आप लोग ट्रिपल कोट्स का यूज करके भी स्ट्रिंग जनरेट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने स्ट्रिंग्स डॉट पाई नाम से एक फाइल बनाई है, इसके अंदर कुछ डाल के देखते हैं। सपोज करो आपको एक स्ट्रिंग बनानी है, नेम बनाते हैं, तो नेम इस तरीके से हम बना सकते हैं, राइट। हम लोगों ने ये तरीका देख लिया था। इसके अलावा अगर आप लोगों को कुछ और चीज़ें डालनी है, सपोज करो इसके अंदर एक पैराग्राफ डालना है, तो पैराग्राफ के लिए हमने कहा कि मल्टीपल लाइन स्ट्रिंग्स आपको चाहिए और मल्टीपल लाइन स्ट्रिंग्स के लिए आप लोग ट्रिपल कोट्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ट्रिपल कोट से स्टार्ट करेंगे, ट्रिपल कोट से एंड करेंगे और इसके अंदर आप लोग मल्टीपल लाइन डाल सकते हो, ठीक है। दिस इज ए, इस तरीके से आप लोगों ने देखा यहाँ पे मैंने चार लाइनों में डाले इस पैराग्राफ को। अब जरा इसको प्रिंट करा के देखते हैं क्या होता है। तो जब आप प्रिंट कराओगे ना पैराग्राफ को तो आप देखना क्या होता है। इसको मैं सेव करता हूँ, इसको मैं रन करता हूँ। तो यहाँ पर देख रहे हो आप लोगों का मल्टीपल लाइन में प्रिंट हो रहा है, this is a multi line string, ठीक है। तो बेसिकली ट्रिपल कोट्स का यूज करते हैं हम लोग मल्टी लाइन स्ट्रिंग बनाने के लिए। अगर आप लोग डबल कोट्स के अंदर मल्टी लाइन स्ट्रिंग डालने का ट्राई करोगे तो वहाँ पे आप लोगों को एरर मिलेगा, ठीक है। सपोज करो आप यहीं पे एक लाइन डाल देते हो एक्स्ट्रा, उसके बाद यहाँ पे अनुज इज माई नेम ये करने का ट्राई करोगे तो यहाँ पर आपको एरर मिल रहा है, इसको समझ नहीं आ रहा कि ये सब क्या लिखा है आपने। तो अगर आपको ये चीज़ अचीव करनी है तो आप लोगों को ट्रिपल सिंगल कोट्स के अंदर ये चीज़ लिखनी पड़ेगी, ठीक है। ट्रिपल सिंगल कोट्स यूज़ कर सकते हो आप, चाहो तो ट्रिपल डबल कोट्स भी यूज़ कर सकते हो, वो भी मल्टी लाइन स्ट्रिंग्स के ही काम में आता है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को मल्टीपल लाइन में अपना नाम लिखना है तो आप इस तरीके से अचीव कर सकते हो। और अगर मैं यहाँ पर नेम अपना प्रिंट कराऊंगा तो देखो क्या होता है, नेम सेव कराते हैं, रन करते हैं, तो यहाँ पर मेरा जो नाम है वो अलग अलग लाइन में प्रिंट हो रहा है। तो आप लोगों को स्ट्रिंग समझ में आ गया होगा। तो ये तो था आप लोगों का स्ट्रिंग किस तरीके से हम लोग बनाते हैं। अब सपोज करो स्ट्रिंग के अंदर मुझे, मुझे कोई सा करेक्टर एक्सेस करना है, तो स्ट्रिंग के अंदर ना आप लोगों की इंडेक्सिंग होती है, ठीक है। जैसे एरे के अंदर आप लोगों की इंडेक्सिंग होती है, एरे अभी हम देखेंगे लिस्ट वगैरह, लेकिन आप लोगों की एक इंडेक्सिंग होती है जीरो वन टू थ्री करके, जिससे आप लोग करेक्टर्स को एक्सेस कर सकते हो। जरा इंडेक्सिंग को ठीक समझते हैं। तो अगर इंडेक्सिंग हमें देखनी है तो यार स्ट्रिंग सपोज करो आपकी ये स्ट्रिंग थी प्रोब, ठीक है, P R O B E, और इसकी लेंथ है फाइव, ठीक है, इसके अंदर पाँच कैरेक्टर्स हैं इसलिए इसकी लेंथ पाँच है। अब इसमें जो इंडेक्सिंग होती है, इंडेक्स जो होता है वो आपका जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है।
स्ट्रिंग के अंदर आपकी इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होता है, आपकी C plus plus C Java हर लैंग्वेज के अंदर जीरो से स्टार्ट होती है इंडेक्सिंग, यहाँ पर भी जीरो से स्टार्ट होती है। और इसके अंदर आप लोगों का नेगेटिव इंडेक्सिंग का भी सपोर्ट होता है। By negative index what I mean is कि आप लोग minus one, minus two, minus three ये भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। माइनस वन का मतलब है लास्ट करेक्टर, माइनस टू का मतलब है ये second last character, similarly three का मतलब भी सेकंड लास्ट करेक्टर। स्ट्रिंग के अंदर से फोर्थ इंडेक्स पे और माइनस वन इंडेक्स पे ई मिलने वाला है मेरे को, ठीक है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होती है यार Python के अंदर। इस चीज़ को जरा देखते हैं एक्शन के अंदर। तो इस चीज़ को मैं करता हूँ पहले कमेंट। तो सपोज करो मैंने एक स्ट्रिंग बनाई, आ, नाम है इसका फ्रूट, और इसके अंदर सपोज करो मैंने डाल दिया एप्पल, ठीक है। तो ये मैंने एक फ्रूट डाल दिया। अब मुझे सपोज करो इस स्ट्रिंग का कोई कैरेक्टर एक्सेस करना है, तो मैं कैसे एक्सेस कर सकता हूँ? तो प्रिंट करा देता हूँ मैं, प्रिंट फ्रूट, और ऐसे आप लोग स्क्वायर ब्रैकेट्स में इंडेक्स डाल सकते हो, ठीक है। स्क्वायर ब्रैकेट्स में आप लोग डालोगे कोई, कोई सा इंडेक्स। सपोज करो मैं जीरोथ इंडेक्स प्रिंट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आप लोगों का ए प्रिंट हो रहा है। ए क्यों प्रिंट हो रहा है? क्योंकि ये आपका जीरोथ पोजीशन पर है। सपोज करो आपको फर्स्ट पोजीशन वाला चाहिए, ठीक है, तो आपको यहाँ पर पी मिलना चाहिए। तो जरा चला के देखते हैं, तो हमें अब यहाँ पर पी मिल रहा है, ठीक है। इस तरीके से अगर सपोज करो आप लोगों को लास्ट कैरेक्टर चाहिए, तो लास्ट कैरेक्टर कहाँ पर होगा? Zero one two three four, fourth index पे हमें लास्ट कैरेक्टर मिलने वाला है। इसे मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो अब हमें लास्ट कैरेक्टर मिल रहा है, राइट, हमें ई मिल रहा है। अब सपोज करो आप बोलोगे फोर इंडेक्स तक तो ठीक है, लेकिन अब मैं फाइव डालने का ट्राई करूँगा तो क्या होगा? तो जरा फाइव डाल के देखते हैं। मैंने यहाँ पर फाइव डाला, सेव किया, रन करते हैं, तो यहाँ पर एक एरर आ गया, क्योंकि फिफ्थ इंडेक्स कोई है ही नहीं स्ट्रिंग के अंदर। स्ट्रिंग के अंदर जीरो से लेकर फोर तक ही जा सकते हो, ठीक है, जीरो से लेकर स्ट्रिंग लेंथ माइनस वन तक ही जा सकते हो। तो ये कह रहा है index error string index out of range, ठीक है। तो इसकी रेंज होगी यार जीरो से लेकर फोर तक, जीरो से लेकर फोर तक ही आप लोग इंडेक्सिंग कर सकते हो। इसके अलावा इसमें क्योंकि है ही नहीं कोई कैरेक्टर, तो वहाँ पर आपको एरर ये स्ट्रिंग थ्रो कर दे रही है, ठीक है। तो ये अगर आप फाइव डालोगे या फोर से बड़ी कोई भी नंबर डालोगे, ठीक है, फाइव हंड्रेड डालने का ट्राई करोगे तो भी आप लोगों को सेम ही एरर मिलने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग करेक्टर एक्सेस करते हो यार। और हमेशा याद रखना आप लोगों को जीरो से लेकर लेंथ एन माइनस वन तक डालना है, लेकिन साथ ही साथ आप लोग नेगेटिव इंडेक्सिंग भी सपोर्टेड है इसके अंदर। तो जरा नेगेटिव इंडेक्सिंग भी देखते हैं। तो प्रिंट, सपोज करो मुझे लास्ट करेक्टर एक्सेस करना है, तो लास्ट करेक्टर एक्सेस करने के लिए क्या तो हम यहाँ लिखेंगे फ्रूट फोर, ठीक है, या फिर आप लोग लिख सकते हो फ्रूट माइनस वन। इसको मैं जरा कमेंट करता हूँ ऊपर वाले को। अब यहाँ पे हमने फ्रूट माइनस वन लिखा, तो इसका मतलब माइनस वन मतलब last character, second last character है माइनस टू, इस तरीके से। तो हमें माइनस वन से लेकर माइनस फाइव तक करेक्टर्स मिलने वाले हैं। इसको मैं सेव करता हूँ, लेट्स रन दिस. तो यहाँ पर देख रहे हो मुझे ई मिल रहा है। ई क्यों मिल रहा है? क्योंकि ई हमारा लास्ट करेक्टर है और इसके अंदर नेगेटिव इंडेक्स सपोर्टिंग सपोर्टेड है, ठीक है। माइनस वन का मतलब है लास्ट करेक्टर, माइनस टू का मतलब है सेकंड लास्ट करेक्टर। सिमिलरली यहाँ पे माइनस टू डाल के देखते हैं, एल मिलने वाला है, ठीक है, ये हमें मिल गया एल। तो इस तरीके से नेगेटिव इंडेक्सिंग भी सपोर्टेड होती है। अब सपोज करो इसके अंदर आप लोगों को एक सब स्ट्रिंग चाहिए, ठीक है, रेंज ऑफ कैरेक्टर्स चाहिए, अब आप लोगों को सब स्ट्रिंग चाहिए, तो उसे हम कहते हैं स्लाइसिंग। स्लाइसिंग का कंसेप्ट होता है, स्ट्रिंग के अंदर होता है, लिस्ट के अंदर होता है, हर एक के अंदर होता है, हम सब में देखेंगे। तो स्लाइसिंग से आप लोग बेसिकली एक स्ट्रिंग का सब स्ट्रिंग छोटा पार्ट एक्सेस कर सकते हो। अभी आप लोग क्या एक्सेस कर पा रहे हो, एक कैरेक्टर। अच्छा, इस कैरेक्टर्स को ना हम सेव भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे प्रिंट करा रहा हूँ, लेकिन आप प्रिंट कराने की बजाय इसको सेव भी कर सकते हो। सपोज करो मैंने कोई नाम दे दिया माई कैर, और इसके अंदर मैं डालना चाहता हूँ कोई कैरेक्टर। सपोज करो मुझे कैरेक्टर नंबर टू सेव करना है, तो टू पर है, हमें पी मिल रहा है टू के ऊपर, तो वो हमारा टू से निकलेगा, फ्रूट से निकलेगा, और उसको हम माई कैरेक्टर के अंदर सेव कर लेंगे। उसके बाद इस माई कैरेक्टर को हम लोग प्रिंट कर सकते हैं चाहें तो। तो पहले आपका एल प्रिंट हो रहा है क्योंकि ये माइनस टू पे एल है। उसके बाद फ्रूट टू फ्रूट टू के अंदर है पी और वो आपका माई कैरेक्टर के अंदर चला जाएगा और फिर वो हमने माई कैरेक्टर प्रिंट करा दिया। तो इस तरीके से आप लोग करेक्टर एक्सेस करते हो। अब जरा देखते हैं कैसे आप लोग रेंज ऑफ करेक्टर एक्सेस कर पाते हो यूजिंग स्लाइसिंग। तो यहाँ पर लिखा है मैंने accessing characters in a string slicing, we can access individual character using indexes and range of characters using slicing. ठीक है, index start from zero, trying to access a character out of range will throw index error, obviously the index must be an integer. उसके बाद ये कह रहा है Python allows negative indexes for sequences. ठीक है, सीक्वेंसेस के अंदर आप लोगों के कैरेक्टर्स आत-, स्ट्रिंग आती हैं, रेंज के अंदर जो भी होता है वो भी आपका सीक्वेंस होता है, लिस्ट भी आपकी सीक्वेंस होती है। तो बेसिकली स्लाइसिंग आप लोगों की हर टाइप के सीक्वेंस में डल रही होती है। अब ये भी हम देखेंगे। तो स्ट्रिंग के अंदर देखते हैं ठीक से स्लाइसिंग को। तो उसके लिए मैं यहाँ पर Python थ्री का शेल चला देता हूँ। तो Python थ्री एंटर, और अब हम यहाँ पर डायरेक्टली Python शेल के अंदर कोड कर सकते हैं। तो सपोज करो एक स्ट्रिंग बनाई मैंने एस, उसके अंदर मैंने कुछ आ, पास किया, सपोज करो तो A B C D E pass कर देते हैं। एस हमारा हो गया पाँच लेंथ का, एस की लेंथ है पाँच, इसमें जीरो से लेकर फोर तक आप लोगों की इंडेक्सिंग है। अब सपोज करो इसके अंदर से मुझे आ, बीच के तीन करेक्टर चाहिए, ठीक है, बी सी डी चाहिए, तो उसके लिए मैं लिखूंगा बी का, बी की इंडेक्स क्या है, बी की इंडेक्स है हमारी वन, ठीक है, तो स्टार्ट करेंगे हम वन से। उसके बाद बी सी डी चाहिए तो डी की इंडेक्स क्या है, तो zero one two three, D की इंडेक्स थ्री है, लेकिन मैं यहाँ पास करूँगा फोर। अब फोर क्यों पास कर रहा हूँ मैं आपको बताऊँगा। हम इसे रन करते हैं तो हमें बी सी डी मिल गया। तो हो क्या रहा है यहाँ पर, तो पहला वाला जो होता है वो आप लोगों का इंक्लूसिव होता है, ठीक है, बी आपका इंक्लूसिव है, बी फर्स्ट इंडेक्स पर है, लेकिन फोर्थ इंडेक्स पर जो कैरेक्टर प्रेजेंट है वो आप लोगों का एक्सक्लूसिव होता है, ठीक है। तो फोर्थ कैरेक्टर कौन सा है, ई है, लेकिन ई आपका एक्सक्लूसिव है, तो ई से जस्ट पहले वाला आप लोगों को मिलेगा, तो बी सी डी इसीलिए हमें मिल रहा है, ठीक है। अगर आप लोगों को चाहिए बी सी डी ई तो उसके लिए आप लिखोगे एस वन, और उसके बाद ई की इंडेक्स क्या है, तो ई की इंडेक्स हमें पता है फाइव, फोर है, लेकिन फोर नहीं डालेंगे हम यहाँ पर, हम डालेंगे फाइव, जबकि फाइव आप लोगों का इंडेक्स आउट ऑफ बाउंड हो जाएगा, लेकिन फिर भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि फिफ्थ इंडेक्स आप लोगों की इंक्लूसिव नहीं है, फिफ्थ इंडेक्स आप लोगों की एक्सक्लूसिव है। तो आप लोगों को जो मिलते हैं वो मिलते हैं आप लोगों के स्टार्टिंग से तो मिलता ही है, लेकिन एंड वाला आप लोगों को एंड माइनस वन तक ही ला के देता है। तो ये फंडा क्लियर है। उसके अलावा जरा कुछ देखते हैं डिफॉल्ट बिहेवियर कैसा होता है इसका। तो अगर हम इसे सिंपली ऐसे लिखेंगे, खाली छोड़ देते हैं, उसके बाद लिख देते हैं फोर, तो इसका मतलब क्या है, तो ये स्टार्ट करेगा बाय डिफॉल्ट जीरो से, ठीक है। अगर मैंने खाली छोड़ दिया पहली पोजीशन पे तो ये करेगा स्टार्ट जीरो से और आप लोगों को देगा ये जीरो वन टू थ्री तक, ठीक है, फोर तक नहीं जाएगा, जीरो वन टू थ्री तक देगा आप लोगों को। सिमिलरली सपोज करो आप पहला वाला तो पास कर देते हो इंडेक्स, सपोज करो आपने पहले पास कर दिया थ्री, उसके बाद आप आगे वाला खाली छोड़ देते हो, तो इसे रन करते हैं तो हमें मिलता है डी ई। थर्ड इंडेक्स क्या है, तो zero one two three, third index हमारी डी और डी इंक्लूसिव है तो हमें मिल रहा है डी ई। तो अगर आप लोगों ने स्टार्टिंग इंडेक्स पास नहीं किया तो ये बाय डिफॉल्ट उसे मान लेगा जीरो, अगर आप लोगों ने एंडिंग इंडेक्स पास नहीं किया तो ये बाय डिफॉल्ट मान देगा उसे एंड ऑफ स्ट्रिंग। तो ये हमें समझ में आ गया। अब एक और फंडा होता है इसके अंदर, आप लोग इसमें स्टेप भी मेंशन कर सकते हो कि आप लोगों को कितने कितने स्टेप छोड़ के आगे बढ़ना है। सिमिलरली रेंज वाला फंडा लग रहा है आप लोगों को, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। सपोज करो आप लोगों को एक एक कैरेक्टर छोड़ के नहीं, दो दो कैरेक्टर छोड़ के आप लोगों को प्रिंट कराना है, ठीक है। तो आप लोग ऐसे कर सकते हो, जीरो से लेकर फाइव तक चलना है मुझे, लेकिन पहले एक एक छोड़ रहे थे, अब दो दो छोड़ते हैं। इसका मतलब क्या है, आप लोगों को मिल रहा है ए सी ई। हमने प्रिंट कराया जीरो से लेकर फाइव तक, लेकिन हमें A B C D E नहीं मिला, हमें मिल रहा है ए सी ई। कैसे मिल रहा है? सबसे पहले लिखा जीरो, उसके बाद आप लोगों ने एक करेक्टर छोड़ा, मतलब दो करेक्टर छोड़े, ए के बाद बी छोड़ा, बी के बाद सी पे आ गए आप लोग, ठीक है। जंप आप मारा आपने दो का, उसके बाद आप लोगों ने सी प्रिंट कराया, उसके बाद आप लोगों ने दो का जंप मारा और आप लोगों ने ई प्रिंट कराया। तो इस तरीके से आप लोगों के स्टेप्स डिफाइंड होते हैं यार। आप लोगों के पास तीन आर्ग्यूमेंट होते हैं बेसिकली। पहला वाला होता है आप लोगों का स्टार्टिंग इंडेक्स, बाद बीच वाला होता है आप लोगों का एंडिंग इंडेक्स, और उसके बाद होता है आप लोगों का स्टेप साइज, ठीक है, कितने स्टेप्स लेने हैं आप लोगों को। अगर आप लोग स्टेप्स को खाली छोड़ दिए तो बाय डिफॉल्ट ये वन मान लेता है, अगर स्टेप के अंदर कोई वैल्यू मेंशन करते हो तो ये उतने उतने स्टेप छोड़ के आप लोगों को चीज़ें प्रिंट करता है। अच्छा, एक और चीज़, आप लोग यहाँ पर ऐसे मेंशन तो कर रहे हो, लेकिन स्ट्रिंग आप लोगों की एस ओरिजिनल स्ट्रिंग है वो आप लोगों की चेंज नहीं हो रही, ठीक है। स्लाइसिंग से आप लोगों की स्ट्रिंग चेंज नहीं होती, स्ट्रिंग अभी भी वही है। तो अगर आप लोग स्लाइसिंग करते हो, सपोज करो आपने बोल दिया वन से लेकर थ्री तक, लेकिन इससे आप लोगों को एक नई स्ट्रिंग मिलेगी, ठीक है। जो पुरानी वाली स्ट्रिंग थी A B C D E, जो एस था, एस अभी भी वही, वही का वही है, ठीक है। एस इम्यूटेबल है, स्ट्रिंग आप लोगों का इम्यूटेबल होता है, ओके। तो हमें ये चीज़ समझ में आ गई। अब जरा एक और चीज़ देखते हैं, नेगेटिव इंडेक्सिंग, किस तरीके से आप लोग नेगेटिव इंडेक्सिंग का फायदा उठा सकते हो अपनी स्लाइसिंग के अंदर। तो सपोज करो आप लोगों को A B C D E नहीं, E D C B A, मतलब रिवर्स में चाहिए स्ट्रिंग, तो वो कैसे कर सकते हो आप लोग अचीव? तो उसके लिए यार आप लोग डालोगे खाली खाली माइनस वन। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, आप लोगों का ये चलेगा पीछे से लेकर आगे तक, और माइनस वन स्टेप साइज मतलब पीछे से आगे तक चल रहा है और एक एक स्टेप लेके चल रहा है, ठीक है। तो ई प्रिंट हुआ पहले, फिर डी प्रिंट हुआ, फिर सी प्रिंट हुआ, फिर बी प्रिंट हुआ, फिर ए प्रिंट हुआ। तो इस तरीके से हम लोग की नेगेटिव इंडेक्सिंग और नेगेटिव स्टेप साइज भी सपोर्टेड होता है। नेगेटिव स्टेप साइज को ठीक से समझते हैं यार ये, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट फंडा होता है। तो इसके अंदर हमेशा एक चीज़ याद रखनी है हमें कि आप लोगों की जो डायरेक्शन है ना वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि आप लोग किस डायरेक्शन में चीज़ें प्रिंट कराना चाहते हो। सपोज करो आपकी स्ट्रिंग है एस जीरो से लेकर आप लोग फाइव तक जाते हो और यहाँ पर लिखते हो माइनस वन, तो अब क्या प्रिंट होना चाहिए आप लोगों के हिसाब से, ठीक है। तो अब हमारा प्रिंट हो रहा है खाली स्ट्रिंग। खाली स्ट्रिंग क्यों प्रिंट हो रही है? क्योंकि आप लोग जीरो से लेकर फाइव तक जा रहे हो, ठीक है, लेफ्ट टू राइट जा रहे हो, लेकिन आप लोगों ने माइनस वन डिफाइन किया हुआ है, ठीक है, आपनी डायरेक्शन आपकी माइनस वन है, तो आप जा तो लेफ्ट टू राइट रहे हो, लेकिन आप लोगों ने डायरेक्शन बता रखी है माइनस वन, स्टेप की डायरेक्शन माइनस वन बता रखी है, स्टेप की डायरेक्शन उल्टी बता रखी है, तो कोई चीज़ प्रिंट ही नहीं होगी, तो वो चीज़ होती है, ठीक है। अगर आप लोग यहाँ पर उल्टा जाओगे, मतलब एस माइनस वन से लेकर आप लोग ज़ीरो तक आओगे विद माइनस वन, ठीक है, तो अब आप लोगों का E D C B print हो रहा है। ई डी सी बी कैसे प्रिंट हो रहा है? तो आप लोगों का माइनस वन पे क्या है, माइनस वन पे होता है हमारा ई, जीरो पे क्या है, जीरो पे होता है हमारा ए, लेकिन लास्ट करेक्टर जहाँ पे ये एंडिंग वाली पोजीशन होती है ये आप लोगों की इंक्लूसिव नहीं होती है, तो इसलिए हमें सिर्फ ई डी सी बी मिला, ए नहीं मिला। आप लोगों को समझ में आ रहा है? और आप लोग एक एक करके पीछे की साइड आ रहे हो, ठीक है। तो अब आप लोग जा भी पीछे की साइड रहो और आप लोगों की स्टेप की डायरेक्शन भी नेगेटिव है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे उल्टा जाने का ट्राई करोगे, माइनस वन डालता हूँ मैं यहाँ पे, माइनस वन से जीरो, ठीक है, माइनस वन से जीरो मतलब आप लोग ऐसे उल्टा आना ट्राई कर रहे हो, लेकिन आप लोगों ने स्टेप डिफाइन कर दिया वन, तो आप लोग क्या कर रहे हो, उल्टा आ रहे हो, लेकिन स्टेप आप लोगों का राइट साइड में है, तो ये आप लोगों को कुछ प्रिंट ही नहीं करेगा। तो जिस डायरेक्शन में आप लोग जाना चाहते हो उसी डायरेक्शन में आप लोगों का स्टेप भी डिफाइन होना चाहिए। तो ये फंडा होता है यार आप लोगों का स्लाइसिंग का। और अगर आप लोगों को यहाँ पर फंडा समझ में आ गया ना स्लाइसिंग का, तो आप लोग कहीं भी कर सकते हो यूज़। आप लोग लिस्ट के अंदर भी यही सेम फंडा लगा रहे हो तो टपल्स के अंदर भी यही सेम फंडा लगा रहे हो तो ठीक है। तो इसी तरीके से स्लाइसिंग हमेशा काम करने वाली है। अब जरा देखते हैं किस तरीके से आप लोग फॉर loops लगा सकते हो अपनी स्ट्रिंग के अंदर। फॉर loops विद स्ट्रिंग, तो फॉर लूप आप किसी भी सीक्वेंस के साथ लगा सकते हो। उसके लिए वही फॉर लेटर इन हेलो, ठीक है, हेलो हमारी स्ट्रिंग है, उसके बाद आप इस लेटर के साथ कुछ भी कर सकते हो। अच्छा एक और चीज़ जरा समझ लेते हैं यार, आप लोग ना स्ट्रिंग के अंदर मल्टीप्लाई और प्लस ऑपरेशन भी कर सकते हो, ठीक है। सपोज करो आप लोगों की एक स्ट्रिंग है ए और उसके अंदर मैंने डाल दिया ए बी सी, और दूसरी स्ट्रिंग है बी और उसके अंदर डाल दिया मैंने सपोज करो डी ई एफ। तो अगर आप लोग करते हो C equals to A plus B, तो ये तो दोनों के दोनों स्ट्रिंग्स हैं, लेकिन फिर भी एरर नहीं आएगा, आप लोगों की दोनों की दोनों स्ट्रिंग कंकैटिनेट हो जाएंगी, ठीक है। तो प्लस ऑपरेटर यहाँ पर स्ट्रिंग के अंदर कंकैटिनेशन का काम करता है। इसको हम प्रिंट करते हैं और इसे चला के देखते हैं। तो इसको मैं पहले एग्जिट कर देता हूँ यहाँ से और इसे रन करते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हो A B C D E F print हो रहा है, ठीक है। आप लोगों का ए बी सी आया ए से, डी ई एफ आया बी से, और C equals to A plus B लिखा है, तो सी के अंदर दोनों की दोनों चीज़ें आ गई हैं, ठीक है। तो आप लोगों का प्लस वाला आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, प्लस ऑपरेटर को यहाँ पर स्ट्रिंग ने ओवरलोड कर रखा है एक तरीके से, इसे हम कहते हैं, और वो यूज़ करता है इसे कंकैटिनेशन के लिए। कंकैटिनेशन मतलब दो स्ट्रिंग को जोड़ा और एक नई स्ट्रिंग बना दी, ठीक है। तो ये तो आपको हो गया कंकैटिनेशन। अब जरा देखते हैं मल्टीप्लाई ऑपरेशन क्या काम करता है। तो ये तो आप लोगों का C equals to A plus B है। सपोज करो आप लोगों को इस स्ट्रिंग को ना ए वाली स्ट्रिंग को रिपीट करना है दो बार, तो A multiply by two time कर सकते हो आप लोग, ठीक है। तो ए मल्टीप्लाई बाय टू किया मैंने तो क्या हुआ, ए वाली स्ट्रिंग ही दो बार रिपीट हो जाएगी। इसको मैं जरा प्रिंट करा के देखता हूँ सी को इस बार। तो सी के अंदर देख रहे हो A B C A B C, आप लोगों के सी के अंदर था पहले ए बी सी, दो बार मल्टीप्लाई होगा तो ये हो गया आपका A B C A B C. Similarly अगर मैं यहाँ पे करता हूँ तीन, तो अब ये आपका तीन बार ए बी सी प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों के प्लस ऑपरेटर होता है और मल्टीप्लाई ऑपरेटर होता है आप लोगों की स्ट्रिंग के अंदर। फॉर लूप पे वापस आते हैं यार, तो उसके लिए मैं एक स्ट्रिंग बना लेता हूँ, ठीक है। इस वाली चीज़ को मैं कर देता हूँ कमेंट और इसको मैं करता हूँ नीचे। ये सारा का सारा कोड ना आप लोगों को अवेलेबल होगा यार, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों को, टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये हमारी एक स्ट्रिंग है, इसके अंदर हमें फॉर लूप लगाना है। तो फॉर लूप कैसे लगा सकते हैं, तो हमने देखा था ऑलरेडी सिंटैक्स। तो फॉर, उसके बाद कुछ भी नाम दे सकते हो वेरिएबल का, हम यहाँ पर नाम देते हैं my character, for my character in A, ठीक है, क्योंकि ए हमारी स्ट्रिंग है। उसके बाद इस माई कैरेक्टर के साथ आप लोग कुछ भी कर सकते हो हर एक इटरेशन में। पहले इटरेशन में माई कैरेक्टर के अंदर आएगा ए, दूसरी बार में आएगा इसमें बी, और तीसरी बार में आएगा इसके अंदर सी। ए माई कैरेक्टर एक वेरिएबल है। उसके बाद आप लोग माई कैरेक्टर के साथ कुछ भी कर सकते हो। मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पे प्रिंट करते चलता हूँ माई कैरेक्टर। तो जरा देखते हैं क्या प्रिंट होने वाला है यहाँ पे। आप जरा सोच के देखो यहाँ पर क्या होने वाला है। इसे मैं रन करता हूँ तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है A A B B C C. क्यों हो रहा है आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। पहले माई कैरेक्टर में था ए, तो ए को हमने कर दिया टू से मल्टीप्लाई, तो क्योंकि ए आपका करेक्टर है या स्ट्रिंग है, एक ही बात है।
वो आपका दो से मल्टीप्लाई हुआ तो यहाँ पर ए ए हो गया। उसके बाद इसमें आया बी बी को कर दिया हमने टू से मल्टीप्लाई हो गया बी बी उसके बाद आया सी तो सी को हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, वो हो गया सी सी तो इस तरीके से आप लोगों का फॉर लूप काम करता है स्ट्रिंग के अंदर। अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Python स्ट्रिंग मेथड्स की। तो स्ट्रिंग के अंदर आप लोगों को जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था कि कुछ कुछ फ़ंक्शंस दे रखे हैं स्ट्रिंग के अंदर Python ने ऑलरेडी दे रखे हैं सो दैट आपको बैठ के ये चीज़ें ना लिखनी पड़े। बहुत ही हैंडी फ़ंक्शन होते हैं काफ़ी बार यूज़ कर लेते हो आप लोग। सपोज़ करो आप लोगों को चेक करना है कोई स्ट्रिंग की स्ट्रिंग के अंदर जो भी कैरेक्टर्स हैं, ये सिर्फ़ अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स ही हैं क्या? इनके अलावा तो कोई और कैरेक्टर नहीं है तो उसके लिए फ़ंक्शन होता है हमारा इज़ अल्फ़ा सपोज़ करो पासवर्ड बनाया मैंने और पासवर्ड के अंदर मैंने डाल दिया ए बी सी डी तो सारे सारे अल्फ़ाबेटिक कैरेक्टर्स हैं तो यहाँ पर हम प्रिंट करा के देखते हैं पासवर्ड डॉट इज़ अल्फ़ा ठीक है? तो ये फ़ंक्शन होता है हमारा। फ़ंक्शन के बाद हमें दो पैरेंथेसिस लगाने होते हैं यार ओपनिंग एंड क्लोजिंग इन सभी लॉजिक को अभी हम देख रहे होंगे ठीक से। इसको रन करते हैं तो यहाँ पे हमें मिल रहा है ट्रू सही भी है क्योंकि ए बी सी डी के अंदर सारे सारे आपके अल्फ़ाबेटिक कैरेक्टर्स ही हैं। अब लेकिन सपोज़ करो इसके अंदर आप लोग कुछ नंबर भी डाल देते हो ट्वेंटी थ्री और अब इसे रन करके देखते हैं। सेव किया रन करते हैं तो अब हमें मिल रहा है फॉल्स तो क्योंकि इस अल्फ़ा आप लोगों का सिर्फ़ ट्रू तभी देता है जब सारे सारे कैरेक्टर्स इसके अंदर अल्फ़ाबेटिक ही हों। अगर आप लोग ए बी सी डी भी डालोगे तो भी आप लोगों को ट्रू ही देगा। अगर इसके अंदर आप लोग इसके अलावा कुछ भी डालोगे सपोज़ करो आपने लोगों डॉलर साइन डाल दिया तो भी ये फॉल्स देने वाला है। तो ये आप लोगों का होता है चेक करने के लिए इज़ अल्फ़ा सिमिलरली होता है इस डिजिट ये चेक करने का काम आता है कि स्ट्रिंग के अंदर सारे सारे कैरेक्टर्स जो हैं वो डिजिट ही होने चाहिए, ठीक है? सपोज़ करो एस बनाया मैंने S equals to one two three उसके बाद मैं प्रिंट कराता हूँ। इसको मैंने किया कमेंट इसे रन करते हैं। तो यहाँ पर मुझे मिल रहा है ट्रू ट्रू क्यों मिल रहा है? क्योंकि एस के अंदर सारे सारे जो कैरेक्टर्स हैं वो डिजिट्स हैं। One two three is the digit उसके अलावा कुछ और डालेंगे ट्राई करेंगे। सपोज़ करो ए डाल दिया मैंने और इसे आप रन करके देखते हैं। तो अब मुझे मिल रहा है फॉल्स तो इस तरीके से बाकी सारे फ़ंक्शंस भी देखते हैं एक बार। तो यहाँ पर मैंने सारे सारे फ़ंक्शंस लिखते हैं, एक बार इसे रन करके देखते हैं। तो इज़ अल्फ़ा यहाँ पर हमें मिल रहा है ट्रू क्यों मिल रहा है? क्योंकि A B C D E सारे सारे अल्फ़ाबेटिक कैरेक्टर्स हैं। इस डिजिट हमें मिल रहा है फॉल्स क्योंकि यहाँ पर ए बी सी डी के अंदर डिजिट्स नहीं है। इज़ लोअर इज़ लोअर हमें बताता है कि कोई स्ट्रिंग के अंदर सिर्फ़ लोअर केस कैरेक्टर्स होंगे तो ये हमें ट्रू देगा। तो इज़ लोअर ट्रू मिल रहा है हमें, क्योंकि सारे सारे कैरेक्टर्स जो हैं वो लोअर केस हैं। अगर इसमें एक भी कैरेक्टर अपर केस मिल जाएगा तो यहाँ पर फॉल्स दे देगा हमें। उसके बाद अब अगला हमें मिल रहा है इज़ अपर तो इज़ अपर हमें मिल रहा है फॉल्स क्योंकि ये देखता है कि सारे सारे कैरेक्टर्स अगर अपर केस होंगे तभी ये ट्रू देगा, अगर एक भी लोअर केस मिल गया तो ये हमें फॉल्स दे देगा। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोअर केस मिल रहे हैं, इसलिए फॉल्स मिल रहा है। उसके बाद अगला फ़ंक्शन होता है यार लोअर ठीक है एस डॉट लोअर इसका काम होता है किसी भी स्ट्रिंग को लोअर केस कैरेक्टर्स में चेंज कर देना। तो ये एस डॉट लोअर क्या कर रहा है? A B C D E दे रहा है हमें, ठीक है? तो इसके अंदर ऑलरेडी सारे सारे लोअर केस कैरेक्टर्स थे। उसके बाद अगला है एस डॉट अपर तो एस डॉट अपर क्या करेगा? ये स्ट्रिंग के अंदर जितने भी लोअर केस कैरेक्टर्स होंगे उनको अपर केस कैरेक्टर्स में चेंज कर देगा। तो अगला हमें मिल रहा है यहाँ पर A B C D E ठीक है अपर केस में। अब सपोज़ करो इसके अंदर मैं सारे सारे अपर केस करेक्टर डालता हूँ A B C D E उसके बाद एक आध इसमें ये आ, दूसरे करेक्टर्स भी डाल देता हूँ इसे रन करके देखते हैं। तो आप देखते हैं क्या हो रहा है। तो इज़ अल्फ़ा तो अल्फ़ा तो नहीं है यार ये क्योंकि इसमें अल्फ़ाबेट्स के अलावा भी कुछ करेक्टर्स हैं इसलिए फॉल्स मिल रहा है। डिजिट भी नहीं है ठीक है। उसके बाद लोअर है क्या? तो लोअर नहीं है ये ठीक है अपर केस है। इसमें जितने भी करेक्टर्स हैं वो सारे सारे अपर केस हैं। अगला इज़ अपर तो अपर ट्रू मिल रहा है, ठीक है? भले इसमें डॉलर और ये हैं, लेकिन जितने भी इसके अंदर अल्फ़ाबेट्स हैं, वो सारे सारे अपर केस हैं, इसलिए हमें यहाँ पर ट्रू मिल रहा है।
अगर एक भी लोअर केस करेक्टर मिल जाता तो फॉल्स मिलता। उसके बाद लोअर करते हैं तो लोअर करेंगे तो जितने भी इसमें अल्फ़ाबेट्स होंगे उनको ये लोअर केस में कन्वर्ट कर देगा, बाकी दोनों करेक्टर्स को छोड़ देगा, ठीक है। डॉलर साइन और परसेंटेज साइन को इसने छोड़ दिया ऐसे कैसे ही, बाकी A B C D E को इसने छोटा कर दिया और अपर वाला फंक्शन अपर करने के काम में आता है। तो ये सारे सारे फंक्शंस होते हैं यार। इसके अलावा कुछ और फंक्शंस भी होते हैं, एल स्ट्रिप और आर स्ट्रिप। ये बेसिकली आप लोगों के लेफ्ट साइड से स्पेसेस को और राइट साइड से स्पेसेस को हटाने के काम में आते हैं। इनको जरा चला के देखते हैं। इसे मैं करता हूँ क्लियर Python थ्री और यहाँ पर एक स्ट्रिंग बनाते हैं। सपोज करो इसमें आगे भी स्पेसेस हैं बी सी डी और पीछे भी बहुत सारे स्पेसेस हैं। उसके बाद लिखता हूँ एस डॉट एल स्ट्रिप। तो यहाँ पर देख रहे हो लेफ्ट साइड से इसने सारे सारे स्पेसेस हटा दिए हैं और राइट साइड के स्पेसेस अभी भी बचे हुए हैं। सिमिलरली सपोज करो मैं लिखता हूँ एस डॉट आर स्ट्रिप, तो इससे हमारे लेफ्ट साइड के स्पेसेस हट जाएंगे लेकिन राइट साइड के स्पेसेस अभी भी हैं। अच्छा एक और चीज़, ये जितने भी मेथड्स हैं ना यार, ये स्ट्रिंग को चेंज नहीं करते। हमारी एस जो है वो अभी भी वैसे के वैसे ही है। हमने यहाँ पर एस डॉट अपर किया, एस डॉट अपर करते हैं तो इससे हमें बी सी डी कैपिटल हो गए तो मिल रहा है, लेकिन एस अभी भी हमारा स्मॉल बी सी डी है। इसका मतलब स्ट्रिंग इम्यूटेबल है, स्ट्रिंग कभी भी चेंज नहीं होने वाला। अगर आप लोगों को इस बी सी डी को चाहिए, अगर आप लोगों को कैपिटल लेटर वाली स्ट्रिंग चाहिए तो उसको आप लोग किसी और में डालो, ठीक है। तो सपोज करो माई वेरिएबल बनाते हैं, एक दूसरा वेरिएबल बनाते हैं और उसके अंदर आप लोग डाल सकते हो एस डॉट अपर। तो आप लोगों का एस तो अभी भी वही है लेकिन माई वेर आप लोगों का चेंज हो चुका है, ठीक है। उसके अंदर आप लोगों का बी सी डी आ चुका है। तो इस तरीके से आप लोगों के फंक्शंस काम करते हैं स्ट्रिंग के अंदर। अब बात करते हैं लिस्ट की। Python के अंदर लिस्ट होती है। लिस्ट के अंदर आप लोग मल्टीपल चीज़ें डाल सकते हो एक साथ। जैसे सपोज करो क्लास के अंदर बहुत सारे बच्चे हैं, सपोज क्लास के अंदर दस बच्चे हैं, आप लोगों को दस के दस बच्चों के नाम स्टोर करने हैं, तो उसके लिए आप लोग क्या करोगे, दस वेरिएबल बना सकते हो और हर एक वेरिएबल में एक एक बच्चे का नाम स्टोर कर सकते हो, या फिर एक लिस्ट बना सकते हो और एक ही वेरिएबल के अंदर उस लिस्ट को डाल सकते हो और उस लिस्ट के अंदर दस बच्चों के नाम डाल सकते हो। उसके बाद आप उसमें दस डालो चाहे हज़ार बच्चों के नाम डालो, आप लोगों को बार बार अलग अलग वेरिएबल बनाने की जरूरत नहीं है। तो ये फायदा होता है आप लोगों का लिस्ट का, आप लोग एक ही चीज़ के अंदर, एक ही वेरिएबल के अंदर मल्टीपल चीज़ें डाल सकते हो और उसके बाद उस लिस्ट को मेंटेन करना भी बहुत आसान होता है। किस तरीके से बनाते हैं लिस्ट को जरा ये समझते हैं। In Python programming a list is created by placing all the elements inside a square bracket separated by comma, ठीक है। तो कॉमा से सेपरेट करके आप लोग स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जितने भी एलिमेंट डालोगे वो आप लोगों की लिस्ट बनती जाएगी। आप लोगों को जैसे लिस्ट बनानी है तो लिस्ट बनाने के तरीके नीचे दे रखे हैं। My list equals to square brackets, ठीक है, खाली इसमें इसमें हमने कुछ भी नहीं डाला। सपोज करो नंबर्स की बनाने तो वन टू थ्री आपने डाल दिया तो एक लिस्ट बन जाएगी जिसके अंदर आप लोगों के तीन नंबर हैं वन टू थ्री। आप लोगों की लिस्ट आपकी हेट्रोजीनियस भी होती है, ठीक है। Python के अंदर टाइप का कोई फर्क पड़ता नहीं है। अभी टाइप को हम जरा ठीक समझेंगे। Python के अंदर टाइप का फर्क नहीं पड़ता, आप लोग अपने वेरिएबल्स के टाइप को चेंज कर सकते हो। आप लोगों की लिस्ट जो है आप लोग बता सकते हो कि मुझे अलग अलग टाइप की लिस्ट बनानी है, तो इस तरीके से आप लोग अलग अलग टाइप की लिस्ट बना सकते हो। देख रहे हो नंबर भी है, स्ट्रिंग भी है, फ्लोटिंग पॉइंट भी है। तो जरा देखते हैं अब लिस्ट को एक एक्शन के अंदर। तो उसके लिए मैंने एक फाइल बनाई है लिस्ट डॉट पाई और इसके अंदर पहली लिस्ट बना के देखते हैं। सपोज करो माई लिस्ट नाम रखता हूँ मैं इसका, कुछ भी नाम रख सकते हैं, और इसके अंदर हमने स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर कुछ नंबर डाल दिया वन टू थ्री। इसको सेव करते हैं और माई लिस्ट को जरा प्रिंट करा के देखते हैं। तो print my list, save and let's run this Python three list dot py.
तो यहाँ पे देख रहे हो वन टू थ्री प्रिंट हो रहा है। तो लिस्ट के अंदर जो भी कंटेंट है वो आप लोगों का इस तरीके से प्रिंट हो जाता है। आप लोग इस लिस्ट के अंदर मल्टीपल चीज़ें और डाल सकते हो। सपोज करो आप लोगों ने मेरा नाम डाल दिया, आप लोग कुछ भी डाल सकते हो इस लिस्ट के अंदर, ठीक है। हेट्रोजीनियस इन नेचर है, इसका मतलब एक लिस्ट के अंदर आप लोग मल्टीपल टाइप की चीज़ें डाल सकते हो। एक और चीज़ होता है यार, ये चीज़ मैंने अभी तक आप लोगों को बताई नहीं, लेकिन आप लोगों के जो वेरिएबल्स होते हैं वो मल्टीपल टाइप की चीज़ें सपोर्ट करते हैं। सपोज करो नेम के अंदर आप लोगों ने डाल दिया पहले नाम, ठीक है, मेरा नाम डाल दिया। उसके बाद आप लोगों का मन करता है नहीं नेम के अंदर कुछ और चीज़ डालनी है मुझे, नेम के अंदर कोई नंबर डालना है, तो आप लोग वो भी चीज़ कर सकते हो, ठीक है। Name equals to two three four. यहाँ पर क्योंकि आप लोग टाइप डिफाइन नहीं करते, जावा सी सी प्लस प्लस में क्या करते हैं, पहले हम लोग टाइप डिफाइन करते हैं कि ठीक है string name equals to Anuj, इसका मतलब जो नेम है उसका टाइप डिफाइन हो गया कि वो स्ट्रिंग ही रहेगा। तो उसके अंदर आप लोग बाद में कोई नंबर डालने का ट्राई करते हो तो वहाँ पे वो एरर थ्रो करता है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों ने कोई टाइप ही डिफाइन नहीं किया, तो आप लोग इसमें पहले नेम डाल रहे हो, बाद में आपने नंबर डाल दिया, बाद में आपका मन कर रहा है इसमें आप लोग लिस्ट डाल रहे हो, फर्क ही नहीं पड़ता, कुछ भी चीज़ कर सकते हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें वैलिड है। मैं यहाँ पर नेम प्रिंट करा के देखता हूँ, बताओ क्या प्रिंट होने वाला है, आप लोग गैस करो। तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है वन टू थ्री अनुज, ठीक है। तो पहले इसमें अनुज था, फिर टू टू थर्टी फोर आया, बाद में इसके अंदर ये लिस्ट आ गई। तो आप लोग अपने वेरिएबल्स के अंदर कोई भी चीज़ स्टोर करा सकते हो, टाइप इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है, टाइप एग्नोस्टिक होता है Python. तो जरा मैं कमेंट कर देता हूँ। अब सपोज करो आप लोगों ने लिस्ट तो बना ली, अब आपको बीच में से कोई भी एक एलिमेंट चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी इंडेक्सिंग होती है यार, जीरो से लेकर इंडेक्सिंग आपकी स्टार्ट होगी। जैसे आपकी स्ट्रिंग में इंडेक्सिंग थी, सेम इंडेक्सिंग यहाँ पर होने वाली है, जीरो से लेकर एन माइनस वन तक, एन जहाँ पर इस लिस्ट की लेंथ है। तो इस लिस्ट का हम कुछ अच्छा नाम रख देते हैं। सपोज करो फ्रूट्स नाम से मैंने एक लिस्ट बनाई है और उसके अंदर मैं कुछ फ्रूट्स डालता हूँ। तो यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बना लिया फ्रूट्स नाम से। सपोज करो मुझे इसमें से पहला वाला एलिमेंट चाहिए, तो वो मैं कैसे एक्सेस कर सकता हूँ, तो फ्रूट्स और ज़ीरो, सेव करते हैं, रन करते हैं, तो मुझे मिल रहा है एप्पल। जबकि फ्रूट्स के अंदर तीन चीज़ें हैं, लेकिन आप लोगों ने जीरो इंडेक्स पे जो एलिमेंट है वो मांगा, इसलिए आप लोगों को एप्पल मिल रहा है। आप लोग अगर यहाँ पर मांगोगे कि वन इंडेक्स पे कौन सा है, तो वन इंडेक्स पे हमें गुआवा मिलने वाला है, गुआवा मिल रहा है। सपोज करो आप इसमें एक ऐसा इंडेक्स डालने का ट्राई करते हो जो कि है ही नहीं, उसको हम सेव करते हैं तो रन करते हैं तो हमें list index out of bound मिलने वाला है, ठीक है, list index out of range. String के केस में मिल रहा था string index out of range, यहाँ पर मिल रहा है list index out of range. तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा जीरो से लेकर एन माइनस वन तक आप लोग जा सकते हो। अगेन इसमें नेगेटिव इंडेक्सिंग भी सपोर्टेड होती है, तो माइनस वन इंडेक्सिंग का मतलब है पपाया, माइनस टू का मतलब है गुआवा और माइनस थ्री का मतलब है एप्पल। अगर आप लोगों को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही तो आप लोग एक बार स्ट्रिंग की इंडेक्सिंग को जाके दोबारा से देखो, वहाँ पर जो भी इंडेक्सिंग का फंडा है वो हर जगह, हर सीक्वेंस में इंडेक्सिंग का फंडा सेम रहता है Python के अंदर। तो मैं यहाँ पे माइनस वन डालता हूँ और सेव करता हूँ, तो यहाँ पे हमें पपाया मिलने वाला है, ठीक है। Negative indexing are also supported in list. उसके बाद जरा स्लाइसिंग देखते हैं। स्लाइसिंग के अंदर अगेन एक सब लिस्ट चाहिए, ठीक है, लिस्ट में से सब लिस्ट चाहिए, तो वो आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो। उसके लिए मैं यहाँ पे Python बैश चलाता हूँ, Python थ्री, तो मैं करता हूँ क्लियर। इसके अंदर सपोज करो एक मैंने नंबर्स बना लिया, नंबर्स नाम की लिस्ट, और उसके अंदर मैंने कुछ नंबर्स डाल दिए जीरो वन, तो जीरो से लेकर पाँच तक मैंने नंबर डाले, ये टोटल छः नंबर्स डाले इसके अंदर मैंने। अब जरा देखते हैं इसमें से अगर सपोज करो हमें बीच के नंबर चाहिए, ठीक है, सिर्फ हमें टू थ्री फोर चाहिए, एक सब लिस्ट चाहिए जिसके अंदर टू थ्री फोर हो, तो वो कैसे हम एक्सेस कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं लिखूंगा नंबर्स और टू कौन से इंडेक्स पे है, तो टू इंडेक्स है टू, और हमें चाहिए फोर तक, तो फोर तक चाहिए तो हमें डालना पड़ेगा यहाँ पर फाइव, ठीक है। तो उससे हमें टू से लेकर फोर तक के बीच में जो भी नंबर होंगे मिल जाएंगे। तो हमें मिल रहे हैं टू थ्री फोर। आप लोगों का याद होगा फाइव आपका इंक्लूडेड नहीं है, फाइव आपका एक्सक्लूडेड है, तो आप लोगों को फाइव माइनस वन तक जो इंडेक्स पर पोजीशन पे नंबर होंगे वो आप लोगों को मिल रहे हैं, इसीलिए आप लोगों को टू थ्री फोर मिल रहे हैं। सिमिलरली आप लोगों की नेगेटिव इंडेक्सिंग भी सपोर्टेड है इसके अंदर, लाइक स्ट्रिंग, तो वो एक्जैक्टली लाइक स्ट्रिंग रहने वाला है, ठीक है। मैं अगर यहाँ पर लिखता हूँ माइनस वन तो हमें रिवर्स में लिस्ट मिलने वाली है। सिमिलरली अगर सपोज करो आप लोगों को रिवर्स में चाहिए नंबर्स, ठीक है, माइनस वन से लेकर सपोज करो आप लोगों को चाहिए ज़ीरो तक, लेकिन माइनस टू करके, तो अब क्या होगा, पीछे से नंबर स्टार्ट होंगे लेकिन एक एक स्किप करके आएंगे। तो पहले आपको मिलेगा फाइव, देन उसको आप बाद मिला आपको थ्री, उसके बाद आप लोगों को मिल रहा है वन, ठीक है। तो नंबर एक एक स्किप कर होके आ रहे हैं क्योंकि स्टेप जो है वो माइनस टू है। तो ये सारा सारा बिल्कुल स्लाइसिंग का फंडा स्ट्रिंग के स्लाइसिंग के फंडे के जैसा ही है। अब बात करते हैं लिस्ट के अंदर आप लोग चीज़ें अपडेट कैसे कर सकते हो। सपोज करो आप लोगों की लिस्ट पहले ये थी, फ्रूट्स के अंदर आप लोगों के तीन फ्रूट्स थे, लेकिन आप लोगों को बाद में मन कर रहा है कि नहीं मुझे ना गुआवा पसंद नहीं है, गुआवा की जगह मैं कुछ और डालना चाहता हूँ, तो आप लोग वो भी अचीव कर सकते हो यार। आप लोग लिस्ट के अंदर जाओ और बताओ कौन सी इंडेक्स पे आप लोगों को एलिमेंट चेंज करना है। तो मुझे फर्स्ट इंडेक्स पे एलिमेंट चेंज करना है और मुझे यहाँ पर डालना है मैंगो। उसको मैं सेव करता हूँ और इसके बाद प्रिंट करा के देखते हैं फ्रूट्स को। तो आप लोगों को यहाँ पर एप्पल, मैंगो और पपाया मिल रहा है। इसका मतलब समझ में आ रहा होगा लिस्ट आप लोगों की म्यूटेबल है। लिस्ट के अंदर आप लोग एलिमेंट्स अपडेट कर सकते हो। आप लोग लिस्ट के अंदर चाहो तो एलिमेंट्स डिलीट भी कर सकते हो, ठीक है। उसके लिए आप लोग यूज़ करते हो D E L, D E L fruits zero. तो इससे क्या होगा, आप लोगों का जो फ्रूट्स जीरो पर जो भी एलिमेंट होगा वो वो आपका डिलीट हो जाएगा। सेव करते हैं, रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो अब हमें मिल रहा है मैंगो और पपाया। अब आप लोगों का एप्पल और एप्पल आप लोगों का जा चुका है, ठीक है, एप्पल चला गया। और इसके बाद आप लोगों का फर्स्ट इंडेक्स पे था पहले गुआवा, उसके बाद ये हो गया था मैंगो, इसलिए आप लोगों को मिल रहा है मैंगो और पपाया। तो इस तरीके से आप लोगों का कोई भी इंडेक्स का एलिमेंट आप लोग ऐसे डिलीट कर सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पर सिर्फ फ्रूट्स लिख दोगे, डिलीट फ्रूट्स, तो ये पूरी की पूरी फ्रूट्स को ही डिलीट कर देगा। इसको सेव करते हैं तो आप लोगों की पूरी की पूरी लिस्ट डिलीट हो चुकी है। यहाँ पर एरर आ रहा है name fruits is not defined, क्योंकि फ्रूट्स अब बचा ही नहीं, ठीक है। फ्रूट्स उसने उड़ा दिया मेमोरी में से, डिलीट का मतलब ये उड़ा देता है, ठीक है। तो अब आप लोग फ्रूट्स को एक्सेस नहीं कर सकते, तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को समझ आ रहा होगा, आप लोग अपडेट कर सकते हो किसी भी इंडेक्स के एलिमेंट को और आप लोग डिलीट कर सकते हो किसी भी इंडेक्स के एलिमेंट को। अब जरा समझते हैं लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन, बहुत ही कमाल का कंसेप्ट होता है। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन की हेल्प से आप लोग लिस्ट को क्रिएट कर सकते हो। सपोज करो आप लोगों को एक लिस्ट क्रिएट करनी है जिसके अंदर कुछ नंबर्स डालने हैं आप लोगों को, ठीक है। जीरो से लेकर नाइन तक नंबर्स डालना है, वो आप लोग कैसे अचीव करोगे? तो एक तरीका तो होता है आप लोग क्या करोगे, जीरो से लेकर नाइन तक जाओगे और पूरा का पूरा लिख दोगे, ठीक है। जैसे कि ए इक्वल्स टू, तो ये तो एक तरीका हो गया, लेकिन यहाँ पर देख लो आप लोगों को खुद से बैठ के लिखना पड़ रहा है। तो किस तरीके से आप लोग एक लिस्ट के अंदर कुछ चीज़ें डाल सकते हो, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन। और ये कमाल का तरीका यार, इससे ना आप लोग लिस्ट क्रिएट कर सकते हो। तो आप लोगों को कैसे करना है, आप लोगों को स्क्वायर ब्रैकेट में आना है और ये तीन चीज़ें लिखनी है। ये तीन चीज़ें लिखोगे तो आप लोगों की लिस्ट तैयार हो जाएगी। आप लोग इनमें से कुछ चीज़ें ओमिट भी कर सकते हो। तो क्या करना है आप लोगों को, पहले एक्सप्रेशन कि क्या एक्सप्रेशन रहने वाली है। सपोज करो आप लोगों को two raise to the power डालना है लिस्ट के अंदर, तो two raise to the power x, ये एक्स क्या है, ये एक्स आप लोगों को मिलेगा फॉर आइटम से, ठीक है। तो फॉर लूप की हेल्प से आप लोग लिस्ट बना रहे हो।
For x in range ten, ठीक है। तो ये क्या होगा, for x in range ten, ये ये आपका लूप चलेगा, एक्स वाला दस बार चलेगा और two raise to power x को इस लिस्ट के अंदर डाल देगा और उस लिस्ट का नाम है पाव टू। अब जरा इसे चला के देखते हैं क्या होता है। तो सपोज करो आप लोगों को ये वाली लिस्ट बनानी है, ठीक है, जीरो से लेकर नाइन वाली, लेकिन आप लोगों को ऐसे बैठ के प्रिंट नहीं करना। तो आप लोग क्या करोगे, ए इक्वल्स टू पहले डालोगे एक्सप्रेशन कि क्या एक्सप्रेशन रहने वाली है। सपोज करो मैं डाल देता हूँ यहाँ पे एक्स, उसके बाद ये एक्स कहाँ से आया, तो फॉर एक्स इन रेंज टेन, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो चीज़ें लिखी हैं, एक्सप्रेशन, उसके बाद ये फॉर लूप, उसके बाद एक और चीज़ डाल सकते हो आप लोग, इफ कंडीशन. ये इफ कंडीशन बाद में देखते हैं, पहले जरा इस ए को प्रिंट करा के देखते हैं कि इस ए के अंदर क्या आया। तो यहाँ पर देख लो जीरो से लेकर नाइन तक आ गया, इस ए के अंदर लिस्ट बन चुकी है, इसे हम कहते हैं लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन। हमें बैठ के पूरा का पूरा लिखना नहीं पड़ा। इससे फायदा ये हुआ कि सपोज करो आप लोगों को सौ तक की लिस्ट बनानी होती तो भी आप लोगों को कुछ बैठ के लिखना नहीं है, सौ तक की लिस्ट तैयार है, आप लोगों को जीरो से लेकर हंड्रेड तक बैठ के लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये काफ़ी कमाल का तरीका होता है लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन। उसके बाद इफ कंडीशन याद होगा आप लोगों को। सपोज करो आप लोगों को सिर्फ इवन नंबर चाहिए, ठीक है, तो आप लोगों को एक कंडीशन लगानी पड़ेगी इस लूप के अंदर, ठीक है, फॉर लूप के अंदर। तो वो कंडीशन कैसे लगाओगे, आप लोग यहाँ पर एक कंडीशन मेंशन कर सकते हो कि वो कंडीशन जब ट्रू हो तभी इस एक्स को माना जाए, वरना इस एक्स को, वरना इस चीज़ को मत डालो लिस्ट के अंदर, ठीक है। तो एक इफ कंडीशन यहाँ पर डाल देते हैं, if x mod two equals to zero, ठीक है। तो सारे सारे इवन नंबर्स आएंगे, ठीक है। सपोज करो हमें सारे सारे इवन नंबर्स चाहिए थे लिस्ट के अंदर से, तो if x mod two equals to zero, x mod two मतलब x modulo two, x modulo two जब जीरो होता है तो आप लोगों का नंबर वो इवन होता है। इसको सेव करते हैं, इसे रन करते हैं, तो अब सारे के सारे इवन नंबर्स आ रहे हैं। देख रहे हो, पहले आप लोगों के सारे नंबर आते हैं, अब आपके सिर्फ इवन नंबर्स ही आ रहे हैं। अगर आप लोगों को सारे सारे ऑड नंबर चाहिए तो x mod two equals to one लिख सकते हो, इसे रन करते हैं तो सारे सारे ऑड नंबर्स इस तरीके से मिलने वाले हैं हमें, ठीक है। तो ये फायदा होता है आप लोगों का लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन का। इसके जरा एक और एग्जांपल देखते हैं। सपोज करो आप लोगों को three raise to the power x print कराना है जीरो से लेकर नाइन तक के लिए, ठीक है। Three raise power zero, three power one, three power two, ऐसे करके थ्री रेस पावर नाइन तक चीज़ें प्रिंट करानी है। वो कैसे प्रिंट कराओगे, तो बहुत ही आसान है, एक लिस्ट के अंदर ये चीज़ें डाल सकते हो आप लोग, ठीक है। एक दूसरी लिस्ट में आते हैं बी नाम की, बी इक्वल्स टू, तो थ्री रेस पावर चाहिए तो three raise to the power i, i नाम देता हूँ मैं इस बार, for I in range ten, ठीक है। तो ये बी के अंदर देखते हैं क्या प्रिंट हो रहा है, तो बी प्रिंट कराते हैं, इस चीज़ को हम करते हैं कमेंट, देन रन करते हैं दोबारा से। तो पहले प्रिंट हुआ थ्री पावर जीरो वन होता है, थ्री पावर वन नाइन होता है, थ्री पावर टू नाइन होता है, आ, उसके बाद three power three twenty seven होता है, three power four twenty eighty one होता है, और आप लोगों का थ्री पावर नाइन जो है वो नाइनटीन सिक्स एटी थ्री होता है। तो इस तरीके से आप लोगों की बहुत ही पावरफुल हो जाती है यार ये चीज़, ठीक है। आप लोगों की लिस्ट ऑन द गो बना सकते हो आप लोग लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन की हेल्प से। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके बाद लिस्ट के कुछ मेथड्स होते हैं, जैसे स्ट्रिंग के कुछ मेथड्स थे वैसे ही लिस्ट के कुछ मेथड्स हैं, और सारे सारे ना नाम सुन के समझ में आ रहा होगा आप लोगों की क्या करते हैं। लिस्ट डॉट अपेंड क्या करता है, ये करंट लिस्ट के अंदर एक दूसरी चीज़ अपेंड कर देता है, ठीक है। अगर लिस्ट आप लोगों की अभी तीन चीज़ों की है, उसके बाद चौथी चीज़ आप लोगों को डालनी है लिस्ट के अंदर ऑन द गो, तो आप लोग अपेंड यूज़ कर सकते हो। इससे क्या होगा, तीन चीज़ों के पीछे एक और चीज़ ऐड हो जाएगी। चला के देखते हैं। सपोज करो आपकी लिस्ट थी A equals to one two three, ठीक है, तीन नंबर्स की लिस्ट थी। उसके बाद आप लोग इसके अंदर एक चौथा नंबर डालना चाहते हो, तो उसको आप किस तरीके से डाल सकते हो, तो आप लिखोगे ए डॉट अपेंड फोर। तो इससे क्या होगा, आप लोगों का चौथा नंबर लास्ट में डल जाएगा, ठीक है। अपेंड से हमेशा लास्ट में नंबर डल रहा होता है। इस ए को प्रिंट करा के देखते हैं, तो इसको ए यहाँ को भी प्रिंट करा देते हैं और इसको ऊपर भी प्रिंट करा के देखते हैं। तो पहले आपका प्रिंट होना चाहिए वन टू थ्री, उसके बाद आप लोगों का one two three four print होना चाहिए। तो पहले आपका हुआ वन टू थ्री, उसके बाद one two three four. A dot append ने फोर को अपेंड कर दिया लिस्ट के एंड में। अगर आप लोग बोलोगे नहीं है भैया एक काम और कर सकते हैं हम, तो ये कर देते हैं ए और ज़ीरो वन टू और थर्ड पोजीशन पे फोर को डाल देते हैं। क्या ये कर सकते हैं? तो ये चीज़ आप लोग नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ए के अंदर सिर्फ जीरो वन टू तक ही एक्सेस कर सकते हो। ए के अंदर आप लोग थर्ड एलिमेंट एक्सेस करने का ट्राई करोगे वो आपको एरर देगा, क्योंकि ए के अंदर सिर्फ तीन ही एलिमेंट हैं। रन करते हैं तो यहाँ पर देखो आप लोगों को एरर मिल रहा है, A three equals to four, list index out of bound आ रहा है, ठीक है, आउट ऑफ रेंज। तो ये चीज़ आप लोग नहीं कर सकते। इस तरीके से आप लोग नंबर और ऐड नहीं कर सकते। लिस्ट के अंदर आप लोग को नंबर ऐड करना है तो इस तरीके से कर सकते हो आप लोग अपेंड की हेल्प से, ठीक है। अपेंड की हेल्प से आप लोग लिस्ट के एंड में कुछ नंबर्स अपेंड कर सकते हो। और फंक्शन देखते हैं, अगला है इंसर्ट। सपोज करो लिस्ट के बीच में कोई नंबर आप लोगों को कहीं पे इंसर्ट करना है, ठीक है। सपोज करो वन के और टू के बीच में कोई चीज़ आपको डालनी है, तो वो आप लोग कैसे डाल सकते हो? उसके लिए मैं लिखूंगा ए डॉट इंसर्ट, वन और टू के बीच में डालनी है तो फर्स्ट इंडेक्स पर डालना है, ठीक है, फर्स्ट इंडेक्स पे वो नंबर अब जो आएगा वो उसकी इंडेक्स होगी फर्स्ट, ठीक है। तो वन पर डालना है और क्या डालना है, हमें डालना है सपोज करो जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। ए डॉट इंसर्ट वन पोजीशन पे जीरो पॉइंट फाइव को इंसर्ट कर दो। जरा प्रिंट करके देखते हैं एक को अब। तो पहले देख रहे हो वन टू थ्री था, फिर वन टू थ्री फोर हुआ, उसके बाद वन, फिर जीरो पॉइंट फाइव आया, फिर टू, उसके बाद थ्री फोर। तो इस तरीके से आप लोग किसी भी पोजीशन पे कोई नंबर इंसर्ट कर सकते हो, नंबर इंसर्ट कर सकते हो। आप लोगों का मन कर रहा है कोई और चीज़ इंसर्ट करने का, नेम इंसर्ट करना है तो वो भी आप लोग कर सकते हो, बहुत ही आसान रहता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं सॉर्ट। तो सॉर्ट बेसिकली काम में आता है अगर आप लोगों की लिस्ट एक नंबर की है या फिर एक सिमिलर टाइप की और आप लोगों को उसे सॉर्ट करना है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सॉर्ट करना है या फिर नंबर्स को न्यूमेरिकल ऑर्डर में सॉर्ट करना है, तो वो भी आप लोग कर सकते हो सॉर्ट की हेल्प से। उसके लिए सपोज करो ये आपकी लिस्ट थी, ठीक है, A equals to one two three नहीं था, कुछ और था, तो ये आप लोगों की लिस्ट थी। सपोज करो आपको इसे सॉर्ट करना है तो आप लिखोगे ए डॉट सॉर्ट और इसको आप लोग प्रिंट कराओगे तो आप लोगों की लिस्ट पूरी की पूरी सॉर्ट हो जाती है, ठीक है। तो ए डॉट सॉर्ट से आप लोगों की जो लिस्ट होती है करंट लिस्ट, वो पूरी की पूरी सॉर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर आप लोगों को सॉर्टेड ऑर्डर में दिख रही है। अगर आप लोगों की लिस्ट कुछ फ्रूट्स की होती है, सपोज करो फ्रूट्स की लिस्ट है, हम लिखेंगे अब फ्रूट्स डॉट सॉर्ट और अब जरा फ्रूट्स को प्रिंट करके देखते हैं। तो आप देख रहे हो यहाँ पर पहले एप्पल है, फिर बनाना है, फिर कीवी है, जबकि यहाँ पर पहले कुछ और था। अब आप लोगों का ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर में सॉर्ट हो चुका है। जिस तरीके से आप लोगों को Dictionary में चीज़ें सॉर्ट होती है वैसे यहाँ पर सॉर्ट हो रही है। तो ये तो आपका सॉर्ट फंक्शन। इसके अलावा बाकी सारे फंक्शन भी देखते हैं एक एक करके। तो पॉप का काम होता है बेसिकली किसी भी इंडेक्स पर से कोई भी एलिमेंट आपको अगर रिमूव करना है तो उसके लिए आता है आपका पॉप काम में। तो सपोज करो ये हमारी लिस्ट थी, उसके अंदर से आपको जीरोथ इंडेक्स पे जो एलिमेंट है वो आपको रिमूव करना है और आपको रिटर्न करना है वो एलिमेंट। तो आप लोग लिख सकते हो A dot pop. A dot pop आपको रिटर्न करेगा वो एलिमेंट जो आप लोग ये रिमूव कर रहा है और उसके बाद उस एलिमेंट को भी रिमूव कर देगा। उसके बाद है ए डॉट क्लियर। ये क्या करता है, इस पूरी पूरी लिस्ट को क्लियर कर देगा, ठीक है। लिस्ट के अंदर जितने भी एलिमेंट है सबको हटा देगा, तो लिस्ट आप लोगों की एम्प्टी हो जाएगी। लिस्ट अभी भी होगी मेमोरी के अंदर, लेकिन आप लोगों की लिस्ट के अंदर कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। उसके बाद अगला है fruits dot reverse. Reverse function क्या करता है, एक लिस्ट को लेता है और उसको रिवर्स कर देता है। तो उसके अंदर पहले थे बनाना एप्पल कीवी, अब हो जाएगा इसके अंदर कीवी एप्पल बनाना, ठीक है, लिस्ट रिवर्स हो जाएगी।
उसके बाद अगला है fruits dot index of apple, ठीक है। तो ये इंडेक्स काम में आता है देखने के लिए कि कोई भी एलिमेंट इस लिस्ट के अंदर कौन सी वाली इंडेक्स में प्रेजेंट है, ठीक है। तो उसके आप लिए आप लिखते हो इंडेक्स। उसके बाद अगला आप लोगों को चाहिए कि कोई भी एलिमेंट किसी लिस्ट के अंदर कितनी बार प्रेजेंट है उसकी फ्रिक्वेंसी बताओ, तो उसके लिए आपका होता है काउंट, ठीक है। तो कीवी इस लिस्ट के अंदर सिर्फ एक बार प्रेजेंट है, इसलिए यहाँ पर आएगा वन। इसको रन करके देखते हैं। तो पहले हो रहा है हमारा two three nine one six four five, ठीक है, क्योंकि सिक्स हमारा यहाँ से जा चुका है, ठीक है, जीरो इंडेक्स पे जो सिक्स था वो जा चुका है, तो ये हो गया। उसके बाद हमने कर दिया लिस्ट को क्लियर, तो लिस्ट हमारी क्लियर हो गई। उसके बाद हमने लिस्ट को रिवर्स कर दिया फ्रूट्स वाली लिस्ट को, तो फ्रूट्स वाली लिस्ट रिवर्स होकर प्रिंट हो गई। उसके बाद हमें चाहिए इंडेक्स ऑफ एप्पल, तो एप्पल हमारा फर्स्ट इंडेक्स पर है, इसलिए हमारा प्रिंट हो रहा है वन। उसके बाद हमने किया काउंट कीवी को, तो कीवी का काउंट है हमारा यहाँ पर वन। सपोज करो मैं एक और कीवी यहाँ पर डाल देता हूँ, तो हमारे कीवी का काउंट हो जाएगा टू। सेव करते हैं, रन करते हैं, तो कीवी का काउंट हो गया टू। और उसके बाद जो एप्पल है, एप्पल कौन से इंडेक्स पे होगा, तो एप्पल हमारी यहाँ पर टू इंडेक्स पे आ चुका है, ठीक है, क्योंकि लिस्ट हमारी रिवर्स भी हो गई है, तो zero one two, two index पे हमारा एप्पल जा चुका है। तो ये हो गया हमारे लिस्ट के मेथड्स। अब जरा बात करते हैं लिस्ट के फंक्शंस की। तो फंक्शंस और मेथड्स अलग अलग होते हैं यार। मेथड्स के अंदर आप लोग डॉट लगा रहे होते हो, ठीक है, जैसे आप लोगों ने सॉर्ट किया तो डॉट सॉर्ट लगाया, पॉप किया तो डॉट पॉप लगाया, ए डॉट क्लियर। लेकिन फंक्शंस कॉल करते टाइम आप लोगों को डॉट नहीं लगाना पड़ता, और ये भी काफ़ी हैंडी होते हैं। सपोज करो आप लोगों को लिस्ट में चाहिए कितने एलिमेंट्स हैं, तो उसके लिए आप कॉल करते हो लेन, ठीक है, लेन ऑफ लिस्ट। तो इससे पता चलता है कि इस लिस्ट के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं। ये लेन वाला फंक्शन काफ़ी हैंडी है, ये आप लोगों का स्ट्रिंग के अंदर भी काम करता है। आप लोगों को स्ट्रिंग के अंदर बताने कितने करेक्टर्स हैं स्ट्रिंग के अंदर, तो लेन ऑफ स्ट्रिंग आप लोगों को करेक्टर बता देगा उसके अंदर कितने हैं। मैक्स ऑफ लिस्ट बताता है कि इस लिस्ट के अंदर मैक्सिमम एलिमेंट कौन सा है, मिन बताता है मिनिमम कौन सा है। लिस्ट ऑफ सीक्वेंस ये क्या करता है, एक तरीके से किसी भी सीक्वेंस को ये लिस्ट में टाइप कास्ट कर देता है, ठीक है। उसके बाद सम ऑफ लिस्ट ये बताता है किसी भी लिस्ट के अंदर जितने भी नंबर्स हैं उनका सम करके बता देगा, ठीक है। एक एक करके चला के देखते हैं सबको। सपोज करो यही वाली लिस्ट है हमारी और इसके अंदर हमें चाहिए कितने एलिमेंट्स हैं इस लिस्ट के अंदर, तो मैं प्रिंट कराता हूँ लेन ए। आप देख रहे हो मैंने यहाँ पे ए डॉट लेन नहीं लिखा, यहाँ पे मैंने लिखा लेन के अंदर ए, तो ये बता देगा मुझे इस लिस्ट के अंदर कितने एलिमेंट्स हैं। तो यहाँ पर हमारे पास एट एलिमेंट्स हैं टोटल, ठीक है। अगला है हमारा मैक्स, हमें पता लगाना है कि इसके अंदर से मैक्सिमम कौन सा एलिमेंट है, तो प्रिंट कराते हैं मैक्स ऑफ ए। तो मैक्सिमम एलिमेंट आपका है नाइन, तो यहाँ पर आपका नाइन प्रिंट हो गया। उसके बाद अगला है मिन मिनिमम, सिमिलरली आप लोगों को बताएगा मिनिमम एलिमेंट कौन सा है, तो मिनिमम एलिमेंट है हमारा वन, तो यहाँ पर वन प्रिंट हो रहा है। उसके बाद अगला देखते हैं लिस्ट सीक्वेंस, ठीक है। तो कोई भी सीक्वेंस पास कर दो ये उसको लिस्ट में कन्वर्ट कर देगा। सपोज करो एक सीक्वेंस बनाया मैंने स्ट्रिंग, और इस सीक्वेंस को मैं चाहता हूँ लिस्ट में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो प्रिंट करते हैं लिस्ट एस, तो आप देख रहे हो ए एन यू जे अलग अलग करेक्टर्स प्रिंट हो रहे हैं। तो इसने क्या किया, इस चीज़ को लिया और उसने इसे लिस्ट में कन्वर्ट कर दिया। अब ये सीक्वेंस जो होता है ये आपका स्ट्रिंग भी हो सकता है, कि हमने रेंज में देखा था रेंज को आपको कन्वर्ट करना था लिस्ट के अंदर, फोर्स कर रहे थे हम रेंज को, तो उस तरीके से आप लोग लिस्ट लिख के कन्वर्ट कर सकते हो। सिमिलरली आप लोग टपल्स और अभी हम देखेंगे सेट वगैरह, तो उनको भी कन्वर्ट कर सकता है लिस्ट के अंदर। तो ये लिस्ट वाला इसलिए काम में आता है। अगला है सम, ये बताता है इस लिस्ट के अंदर जितने भी नंबर्स हैं उनका सम क्या है। प्रिंट सम ऑफ ए, इसे सेव करते हैं, देखते हैं क्या प्रिंट होता है। तो यहाँ पर हमारा प्रिंट हो रहा है थर्टी सिक्स, इन सभी नंबर्स का सम है थर्टी सिक्स। तो ये हो गया हमारे फंक्शंस लिस्ट के अंदर। आगे बढ़ते हैं, अगला है फॉर loops विद लिस्ट। तो जैसे स्ट्रिंग के अंदर फॉर loops लगता था, वैसे लिस्ट के अंदर फॉर लूप लगता है यार, एक इन का यूज कर रहे होते हैं हम। तो for every car in this list, प्रिंट कार। तो यहाँ पर आप लोगों ने एक लिस्ट बनाई है कार की, उसके बाद मैंने क्या किया, एक एक करके सारी सारी कार्स प्रिंट करा दी। तो इस तरीके से आप लोग फॉर लूप लगा सकते हो। आप लोगों ने देखा था कैसे आप लोगों का स्ट्रिंग में लगता है, सिमिलरली यहाँ भी फॉर लूप लग सकता है। इसको मैं कमेंट करता हूँ और ज़रा ए के अंदर फॉर लूप लगा के देखते हैं। तो सपोज करो मुझे हर एक एलिमेंट को ना डबल प्रिंट करना है, हर एक एलिमेंट का। तो उसके लिए हम लिखेंगे फॉर एवरी एलिमेंट, एलिमेंट नाम का वेरिएबल बनाया इन ए। तो यहाँ पर कोई मैंने एवरी नहीं लिखा, बस एवरी बोलने का तरीका होता है, ठीक है। For every element in A हम क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई बाय टू करके, और एंड में मुझे स्पेस चाहिए तो एंड इक्वल्स टू स्पेस। तो आप लोग क्योंकि हर एक नंबर टू से मल्टीप्लाई होकर मिल रहा है, ठीक है, सिक्स ट्वेल्व मिल रहा है, टू से मिल रहा है मैं फोर, थ्री से मिल रहा है सिक्स, नाइन से मिल रहा है एटीन। तो इस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का फॉर लूप। बहुत ही ईजी है यार, लिस्ट के अंदर, स्ट्रिंग के अंदर, हर एक के अंदर आप लोगों का लूप जो है वो इस तरीके से ही काम करता है। आगे मूव करते हैं, आप बात करते हैं टपल्स की। तो लिस्ट की तरह ही होते हैं सिमिलरली, बिल्कुल सारे सारे ऑपरेशन लिस्ट की तरह होने वाले हैं। बट टपल्स की एक खास बात होती है कि लिस्ट आप लोगों की होती है म्यूटेबल, ठीक है। लिस्ट के अंदर आप लोग एलिमेंट्स को चेंज कर सकते हो, टपल्स के अंदर आप लोग एलिमेंट्स को कभी भी चेंज नहीं कर सकते। तो tuples are immutable, this means that elements of tuple can not be changed one it has been assigned. तो स्ट्रिंग के अंदर भी आप लोग चेंज करने का ट्राई करो तो स्ट्रिंग मैंने बताया था इम्यूटेबल है, स्ट्रिंग आप लोगों का वो असाइनमेंट ऑपरेटर जो होता है ना इक्वल वाला, वो सपोर्ट ही नहीं करता। स्ट्रिंग भी आप लोगों की म्यूटेबल होती है, ठीक है। एक बार जरा चला के देखते हैं, मैं आप लोगों को ठीक से बताता हूँ। मैं एक फाइल बनाता हूँ, उसका नाम होगा टपल्स। इसके अंदर एक स्ट्रिंग बनाते हैं और स्ट्रिंग के अंदर मैं डाला सपोज करो अपना नाम। उसके बाद आप लोग बोलो कि चलो पहला करेक्टर जो है ना इसका, उसको हम चेंज करना चाहते हैं, उसको सी कर देते हैं। प्रिंट करके देखते हैं सी एस को, देखते हैं ये हो पाता है कि नहीं। इसको मैं चला के देखता हूँ तो यहाँ पर एरर मिल रहा है, कह रहा है string object does not support item assignment, ठीक है। आप लोग ये चीज़ नहीं कर सकते, भले यहाँ पर अगर लिस्ट होती तो लिस्ट कर सकती थी ये चीज़, ठीक है। ए बनाते हैं हम लिस्ट, यहाँ पर मैंने ए लिस्ट बनाई है और इसके अंदर मैं चेंज करना चाहता हूँ पहले करेक्टर को, सपोज करो जीरो से इसको मैं चाहता हूँ सी में कन्वर्ट करना, और अब मैं ये करता हूँ ए और इस चीज़ को मैं ज़रा कमेंट कर देता हूँ, तो ये चीज़ चलेगी, ठीक है। यहाँ पर सी एन यू जे प्रिंट हो रहा है क्योंकि लिस्ट होती है आपकी म्यूटेबल, लेकिन टपल्स, अब टपल्स की बात करते हैं, टपल्स आपके इम्यूटेबल होते हैं। टपल्स किस तरीके से बना सकते हैं हम, तो लिस्ट के अंदर आप लोगों के होते हैं स्क्वायर ब्रैकेट्स, टपल्स के अंदर होते हैं आप लोगों के पैरेंथेसिस। तो मैं ज़रा इसी चीज़ को कन्वर्ट कर देता हूँ, तो मैं स्क्वायर ब्रैकेट हटा के यहाँ पे लिख दूंगा बस ये पैरेंथेसिस, तो ये आप लोगों का टपल बन चुका है। अब इसके अंदर मैं ये कन्वर्ट करने का ट्राई करूँगा, देखते हैं क्या होता है। सेव करता हूँ, रन करते हैं, तो यहाँ पे अगेन आपको एरर मिल रहा है, वो स्ट्रिंग टाइप का एरर है, देख रहे हो, tuple object does not support item assignment. Similarly यहाँ पर था S T R object does not support item assignment. तो स्ट्रिंग और टपल दोनों के दोनों आप लोगों के इम्यूटेबल होते हैं, कभी चेंज नहीं हो सकते एक बार बना दिया आप लोगों ने तो, ठीक है। और टपल बनाने का क्या तरीका होता है, आप लोगों ने लिस्ट के अंदर आप लोग स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर चीज़ें लिख रहे थे, यहाँ पर आप लोग पैरेंथेसिस के अंदर चीज़ें लिखो, बाकी सारी चीज़ें सेम रहने वाली है, आप लोगों की स्लाइसिंग सेम रहने वाली है, आप लोगों की इंडेक्सिंग सेम रहने वाली है, आप लोगों के जो फंक्शंस थे वो भी सेम रहने वाले हैं, ठीक है।
बाकी सारी चीज़ें सेम रहेंगी, बस आप लोग इसको चेंज नहीं कर सकते। तो बस ये फ़ायदा होता है आप लोगों के टपल्स का। टपल्स के अंदर ऑपरेशन देखते हैं तो वही जो मैंने आपको बताया, पॉजिटिव एंड नेगेटिव इंडेक्सिंग बिल्कुल लिस्ट की जैसे होगी, स्लाइसिंग अगेन लिस्ट की जैसी होगी, इटरेटिंग थ्रू अ टपल आप लोगों को फॉर लूप का यूज़ करके इटरेट करना है, वो भी आप लोगों का एकदम लिस्ट की तरह रहने वाला है। लिस्ट के अंदर कुछ और फंक्शंस होते हैं, तो लेंथ फंक्शन तो हमें पता ही है, ये बताएगा किसी भी टपल की लेंथ क्या है, मैक्स बताएगा मैक्सिमम कौन सा है, मिनिमम बताएगा मिनिमम कौन सा है। टपल ऑफ अ सीक्वेंस ये क्या करेगा, कोई भी सीक्वेंस लेगा, लिस्ट लेगा, करेक्टर लेगा, जो भी लेगा, स्ट्रिंग लेगा, रेंज लेगा, उनको टपल में कन्वर्ट कर देगा। जैसे लिस्ट था ना, वो कोई भी सीक्वेंस लेता था लिस्ट में कन्वर्ट कर देता था, ये क्या करेगा, किसी भी सीक्वेंस को लेगा ये उसे टपल में कन्वर्ट कर देगा। सम ऑफ टपल ये आप लोगों का किसी भी टपल को सम बताने में काम आएगा, ठीक है। उसके बाद अगले मूव करते हैं Dictionary, ये थोड़ा अलग है, ये थोड़ा हटके है। Dictionary की बात करने से पहले बात कर लेते हैं सेट की। सेट भी आप लोगों का एक डेटा स्ट्रक्चर है, लाइक लिस्ट, लाइक आपका स्ट्रिंग, लाइक आपका टपल, लेकिन सेट के अंदर आप लोगों के जो एलिमेंट्स होते हैं वो रिपीट नहीं हो सकते। सेट के अंदर सारे सारे एलिमेंट्स यूनिक होते हैं। जरा देखते हैं वो कैसे काम करता है, तो उसके लिए मैं एक फाइल बनाऊंगा Sets डॉट पी वाई। और सेट बनाने के लिए आप लोग ये करते हो, करली ब्रेसेस के अंदर चीज़ें डालते हो, ठीक है। सपोज करो मैं डालता हूँ वन टू, तो ये सपोज करो ये चीज़ें मैंने डाली और मैं प्रिंट करा के देखता हूँ ए को, देखते हैं क्या प्रिंट होता है। तो इसको सेव करते हैं, इसे रन करके देखते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हो one two four six print हो रहा है, जबकि मैंने यहाँ पर डाला फोर सिक्स वन भी डाला था बाद में, लेकिन ये सब चीज़ें प्रिंट नहीं हुई। इसका मतलब सेट के अंदर आप लोगों के डुप्लीकेट एलिमेंट्स अलाउड नहीं होते। और सेट के अंदर सपोज करो आप लोगों को एलिमेंट चाहिए, जीरो एलिमेंट चाहिए, इसे सेव करते हैं, रन करते हैं, तो सेट के अंदर आप लोग इस तरीके से इंडेक्स का यूज करके एलिमेंट को एक्सेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। सेट के अंदर जो एलिमेंट्स होते हैं वो रैंडम फैशन में पड़े होते हैं कहीं ना कहीं, उनमें कोई भी इंडेक्सिंग डिफाइंड नहीं होती है। तो सेट के अंदर आप लोगों के एलिमेंट्स जो होते हैं वो रैंडम ऑर्डर में होते हैं। सेट के अंदर आप लोगों के डुप्लीकेट एलिमेंट्स नहीं होते और यही बेसिस बनते हैं आप लोगों के Dictionary का। इसलिए Dictionary से पहले मैंने आप लोगों को सेट बता दिया है। बाकी सारी चीज़ें सेम रहने वाली हैं। आप लोगों को सेट के अंदर आप लोग इस तरीके से एलिमेंट्स को एक्सेस नहीं कर सकते। अगर आप लोगों को सेट के अंदर इटरेट करना है तो वो आप लोग कर सकते हो। कैसे करोगे, तो फॉर एवरी एलिमेंट इन ए, और यहाँ पर आप लोग सपोज करो ए मल्टीप्लाई बाय टू कराना चाहते हो, एलिमेंट मल्टीप्लाई बाय टू, तो ये चीज़ आप अचीव कर सकते हो। इसे मैं रन करता हूँ तो यहाँ पर देख रहे हो हर एक नंबर पर जा रहा है ये और उन नंबर्स को डबल कर दे रहा है। तो पहले क्या वन मिला, इसे वन को डबल किया, फिर टू मिला, टू को डबल किया, फिर फोर मिला, फोर को डबल किया, और फिर सिक्स मिला, सिक्स को डबल किया। तो इस तरीके से आप लोग सेट के अंदर इटरेट कर सकते हो, लेकिन सेट के अंदर किसी भी इंडेक्स वाले एलिमेंट को एक्सेस नहीं कर सकते हो, ठीक है। इंडेक्स वगैरह आप लोगों को चाहिए तो आप लोगों को लिस्ट यूज़ करनी चाहिए या फिर टपल यूज़ करना चाहिए। अब जरा बात कर लेते हैं Dictionary की। Dictionary बेसिकली आप लोगों को सेट के ऊपर ही बना होता है, लेकिन इसमें थोड़ी अलग चीज़ें होती है। इसमें आप लोगों के की और वैल्यू पेयर सेव होते हैं। लिस्ट के अंदर, टपल के अंदर और सेट्स के अंदर आप लोगों की सिर्फ वैल्यू स्टोर हो रही थी। यहाँ पर आप लोगों का की वैल्यू पेयर स्टोर होता है, ठीक है। पूरा पूरा पेयर स्टोर कर सकते हैं आप लोग। तो ये काफ़ी कमाल का डेटा स्ट्रक्चर होता है यार। जैसे यहाँ पर आप लोग देखो, मैंने एक Dictionary बनाई है। Dictionary बनाने के लिए अगेन आप लोग करली ब्रेसेस का यूज़ करते हो और इसके अंदर आप लोग एलिमेंट्स को इस तरीके से डालते हो, ठीक है। पहले आप लोग बताते हो कि इसकी की क्या है उसके बाद सेपरेट करते हो कोलन से वैल्यू को, ठीक है। अगेन बताते हो की क्या है और फिर सेपरेट करते हो कोलन से वैल्यू को। सिमिलरली आप लोगों ने बताया नेम है की, ठीक है। तो की जो है वो किसी भी टाइप की हो सकती है। तो एक बार जरा इसे मैं चला के दिखाता हूँ आप लोगों को। तो सपोज करो आप लोग चाहते हो कि एक क्लास के अंदर कुछ बच्चे हैं और उन बच्चों के हिसाब से उनके मार्क्स आप लोग स्टोर करना चाहते हो, ठीक है। तो बच्चों के नेम के हिसाब से उनके मार्क्स स्टोर करने हैं, तो एक हम बनाते हैं वेरिएबल मार्क्स नाम का और इसके अंदर कुछ बच्चों के नाम डालते हैं, ठीक है। कुछ भी नाम डालते हैं, सपोज करो इस तरीके से आप लोगों ने कुछ भी नाम डाल दिया, ठीक है। तो आप लोग देख रहे हो किस तरीके से आप लोगों ने पहले नेम लिखा, उसके बाद आप लोगों ने कोलन से सेपरेट करके उसका नंबर लिखा, ठीक है। फिर कॉमा सेपरेट करके आप लोगों ने अगला वैल्यू डाली, अगला की वैल्यू पे डाला, तो पहले की आएगी, उसके बाद आप लोगों ने कोलन दिया, उसके बाद वैल्यू आई, ठीक है। पहले आपकी की आएगी, उसके बाद आपने कोलन दिया, उसके बाद आप लोगों की वैल्यू आएगी। इसको सेव करते हैं, जरा एक बार मार्क्स को प्रिंट करके देखते हैं क्या होता है। तो आप लोगों के ये नाम प्रिंट हो रहे हैं, पहले कुच्चू 34, पुच्चू 45 और अनुज आप लोगों के 68, ठीक है। इस तरीके से आप लोगों के मार्क्स प्रिंट हो रहे हैं। अब आप लोगों को इनको एक्सेस करना है, ठीक है। आप लोगों को सपोज करो किसी भी बच्चे के मार्क्स को एक्सेस करना है, तो आप लोग कैसे एक्सेस कर सकते हो? तो आप लोग यहाँ पर डालोगे मार्क्स, फिर स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर आप लोग उसकी की बताओगे, ठीक है, किस चीज़ के, किस बच्चे के आप लोगों को मार्क्स चाहिए, ठीक है। सपोज करो मुझे अनुज के मार्क्स चाहिए, तो मुझे मिल रहे हैं अनुज के मार्क्स, ठीक है, 68। तो आप लोग यहाँ पर देख रहे हो की लिस्ट और सेट के अंदर क्या था कि आप लोग 0 1 2 करके, ठीक है, आप लोग इंडेक्स पास कर रहे थे और वो इंडेक्स से आप लोगों को मिल रहा था कि हाँ ये इंडेक्स इस चीज़ की की है। यहाँ पर वही चीज़ समझ सकते हो, यहाँ पर इंडेक्स जो की नहीं है, आप लोगों की की भी आप लोग खुद से डिफाइन कर रहे हो, ठीक है। आपकी की जो होती है वो स्ट्रिंग हो सकती है, आप लोगों की वो इंटीजर हो सकती है, कुछ भी टाइप की आप लोगों की की हो सकती है और आप लोग अब उस की के बेसिस पे कोई वैल्यू एक्सेस करना चाहते हो, तो ये आप लोगों की होती है Dictionary. आप लोगों की Dictionary के अंदर की वैल्यू पेयर किसी भी टाइप के हो सकते हैं यार। सपोज करो आप लोगों को बाद में मन कर गया कि नहीं मुझे कुछ नंबर के हिसाब से स्टोर करना चाहिए, ठीक है, 23 रोल नंबर के नंबर है 58, उसके बाद फिफ्टी सिक्स रोल नंबर के नंबर हैं सपोज करो 23, इस तरीके से आप लोग स्टोर कर रहे हो, तो ये भी आप लोगों का सपोर्टेड है, ये भी चलेगा, ठीक है। अभी भी आप लोगों को अनुज के मार्क्स चाहिए तो आप लोगों को 68 मिल रहे हैं। सपोज करो रोल नंबर 23 के मार्क्स चाहिए तो आपको याद है यहाँ पर 58 रखा हुआ हमने, तो हमें 58 मिल रहा है। तो की वैल्यू पेयर किसी भी टाइप के हो सकते हैं, हेट्रोजीनियस इन नेचर होता है Dictionary भी आप लोगों का, और ये आप लोगों को की वैल्यू पेयर स्टोर करने के काम में आता है। अगर आप लोगों को इटरेट करना है एक Dictionary के अंदर तो देखते हैं किस तरीके से इटरेट करते हैं। सपोज करो ये हमने Dictionary बनाई स्क्वायर्स नाम से, और उसके अंदर की है आप लोगों की कोई भी नंबर और उसका स्क्वायर है उसकी वैल्यू, तो वन का स्क्वायर है वन, थ्री का स्क्वायर है नाइन, फाइव का स्क्वायर है ट्वेंटी फाइव, इस तरीके से हमने एक लिस्ट बनाई है, एक तरीके Dictionary बनाई है। इसके अंदर अगर हम इटरेट करना तो हम ये फॉर लूप लगाएंगे, again for I in squares, उसके बाद हम प्रिंट कर रहे हैं स्क्वायर्स आई। तो ये सेम चीज़ मैं यहाँ पे आपको चला के दिखाता हूँ। इसको मैं करता हूँ कमेंट और इसे कर देता हूँ मैं पेस्ट। तो स्क्वायर्स हमने डाल लिए और आप लोग for I in squares print squares I save करते हैं, रन करते हैं। तो आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने कीज़ में फॉर लूप चला दिया, ठीक है। तो जब आप ये करते हो ना फॉर आई इन स्क्वायर्स, तो एक तरीके से आप लोग सिर्फ कीज़ के अंदर इटरेट कर रहे हो। तो ये यहाँ से सिर्फ आप लोगों को मिलेगा one three five seven nine, सिर्फ कीज़ मिलेंगी, आई के अंदर सिर्फ कीज़ जाएंगी। आप लोगों को कीज़ से वैल्यू चाहिए तो आप लोग इस तरीके से वैल्यू एक्सेस कर रहे हो। तो ये तो हमने ऊपर भी देखा था कि आप लोगों को की पता है तो आप लोग इस तरीके से उसकी वैल्यू एक्सेस कर सकते हो। साथ में आप लोग चाहते हो कि की भी प्रिंट हो तो की इस तरीके से प्रिंट हो जाएगी। सेव करते हैं, रन करते हैं, तो पहले आ रही है आपकी की, उसके बाद वैल्यू, फिर की, फिर वैल्यू, फिर की, फिर वैल्यू। तो इस तरीके से आप लोग फॉर लूप का यूज़ कर सकते हो एक Dictionary के अंदर इटरेट करने के लिए। अगर आप लोगों को किसी भी एलिमेंट को अपडेट करना है Dictionary के अंदर तो वो भी आप लोग कर सकते हो बहुत ही ईजिली यार। किसी भी इंडेक्स पे जाओ और इंडेक्स नहीं, किसी भी एलिमेंट को पकड़ो और उसकी वैल्यू को आप लोग अपडेट कर दो, ठीक है। You can also update a dictionary by modifying existing key value pair और by merging another dictionary into existing one. तो आप लोग चाहो तो की वैल्यू पेयर को अपडेट कर सकते हो किसी भी, या फिर आप लोग चाहो तो कोई दूसरी Dictionary को अपनी Dictionary में डाल सकते हो और आप लोग इस तरीके से अपनी Dictionary को और बड़ा कर सकते हो। We can add new elements और change the value of existing element using assignment operator if the key is already present. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि Dictionary के अंदर भी, क्योंकि ये सेट का यूज़ कर रहा है, ठीक है, कर्ली ब्रेसेस के अंदर है Dictionary भी, ये सेट का यूज़ कर रहा है, तो सेट के अंदर क्या था, जो आपके एलिमेंट्स है वो रिपीट नहीं हो सकते थे। सिमिलरली Dictionary के अंदर भी आप लोगों के एलिमेंट्स रिपीट नहीं होंगे, तो उसके लिए क्या करता है, if the key is already present value gets updated, ठीक है। तो सेम की दोबारा से प्रेजेंट नहीं होगी। अगर ये सेम की ऑलरेडी प्रेजेंट है एक Dictionary के अंदर तो वो वाली उसकी जो वैल्यू होगी, पहले कुछ और वैल्यू होगी, अब उसकी वैल्यू हम अपडेट कर देंगे। ये सब कैसे कर रहे हैं जरा समझते हैं। तो सपोज करो आप लोगों की यही वाली लिस्ट थी, ठीक है, मार्क्स, और इसके अंदर आप लोग चाहते हो कुछ और बच्चों को डालना, तो वो आप कैसे करोगे, अपडेट कैसे करोगे, तो मार्क्स ऑफ, सपोज करो एक नया बच्चा आया रोहित नाम से और उसके नंबर आए 99, तो ये आप लोग कर सकते हो। और अब अगर आप लोग प्रिंट कराओगे मार्क्स तो ये भी आपको प्रिंट हो जाएंगे और आपके रोहित भी आ चुका है इस Dictionary के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोगों ने एक एलिमेंट डाल दिया। अब सपोज करो आप लोग बाद में अनुज के नंबर्स को चेंज करना चाहते हो, ठीक है, अनुज के नंबर आप लोगों को सही नहीं लग रहे, तो वो चीज़ भी आप लोग अचीव कर सकते हो, ठीक है। उसके लिए आप लोग लिखना मार्क्स, उसके बाद उस एलिमेंट को एक्सेस करना है using marks Anuj equals to, suppose करो नंबर लिख दिया मैंने यहाँ पे 45, तो अनुज 68 था पहले, अभी अनुज 68 से अनुज 45 बन जाएगा, ठीक है। रन करते हैं तो पहले अनुज के थे सिक्सटी एट, अब अनुज के हो गए हैं 45, देख रहे हो, क्योंकि हमने यहाँ पे से अपडेट कर दिया है। तो इस तरीके से आप लोगों के एलिमेंट्स अपडेट हो जाते हैं यार। अगर कोई एलिमेंट नहीं पड़ा इसके अंदर तो आपका वो एलिमेंट डल जाएगा, अगर कोई एलिमेंट पड़ा है तो वो एलिमेंट आपका अपडेट हो जाएगा। तो अब बात करते हैं Python के अंदर Functions की। Functions भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। Python के अंदर भी Functions होते हैं। In Python function is a group of related statement that perform a specific task, ठीक है। तो आप लोगों ने बेसिकली एक आ, कुछ लाइन ऑफ कोड को जो कि सिमिलर टास्क परफॉर्म कर रहा है उसको एक फंक्शन बना दिया। इससे फायदा क्या हुआ, सपोज करो आप लोगों का एक बहुत बड़ा कोड था, 100 लाइन का कोड है, उसके अंदर तीन लाइन्स ऐसी हैं जो बार बार रिपीट हो रही हैं, ऊपर भी रिपीट हो रही है, बीच में भी रिपीट हो रही है, नीचे भी रिपीट हो रही है, ठीक है। तीन बार वो तीन लाइन्स आ रही हैं लगातार, ऐसी ऐसे आ रही हैं, ठीक है। तो आप लोग क्या करोगे, आप लोगों ने देखा कि यार ये जो तीन लाइन्स हैं, इन तीन लाइन्स को मैं अलग निकाल के एक फंक्शन में डाल सकता हूँ और उस फंक्शन को मैं कॉल करा सकता हूँ हर जगह पर। इससे फ़ायदा क्या हुआ, मुझे वो रिपीटेटिव टास्क जो था, वो तीन लाइन्स जो थी वो मुझे बार बार नहीं लिखनी पड़ी, वो मैंने एक ही बार लिखी एक फंक्शन के अंदर और हर जगह मैं उस फंक्शन को कॉल करा दे रहा हूँ बस, ठीक है। पहला फ़ायदा ये हुआ। दूसरा, सपोज करो मुझे बाद में चल के ना उन तीन लाइन्स को अंदर कुछ चेंजेस करने थे, तो मुझे वो हर जगह तीन लाइन्स को नहीं ढूंढना और चेंज करना, मुझे बस उस फंक्शन में जाके चेंज करना है और बस मेरा काम हो जाएगा। मुझे बस वो फंक्शन जहाँ जहाँ मैं कॉल कराऊंगा वहाँ पे मुझे अपडेटेड कोड मिलने वाला है, ठीक है। तो आप लोगों का ड्राई कोड अचीव होता है इससे, ठीक है, डोंट रिपीट योरसेल्फ। तो वही चीज़ लिखी है मैंने, function helps break our program into smaller and modular chunks.
As our program grows larger and larger, function make it more organizable and manageable. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है Functions. जरा समझते हैं कैसे काम करते हैं Python के अंदर Functions. तो तीन होते हैं कैटेगरीज ऑफ फंक्शन के अंदर। एक होता है पहला बिल्ट इन फंक्शन, दूसरा होता है मॉड्यूल और तीसरा होता है user defined. Built in function हम ऑलरेडी देख चुके हैं यार, ये सारे सारे फंक्शन आप लोग देखते आ रहे हो। मैं कह रहा था आप लोगों की फंक्शन हम बाद में पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे। वही वाले फंक्शन है, प्रिंट आपका बिल्ट इन फंक्शन है, इंट, फ्लोट, इवैल, ये सारे सारे हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इनपुट, ये सारे सारे Functions Python ने हमें ऑलरेडी दे रखे हैं हमारे यूज़ के लिए, सो that हमें खुद से बैठ के ये सारी चीज़ें ना लिखनी पड़े, ठीक है। लेन, राउंड, रेंज, ये सारे सारे Functions हम ऑलरेडी देख चुके हैं और ये सारे सारे Python ने हमें दिए हैं, ये बिल्ट इन Functions होते हैं। अगला होता है आपका module. Module is a file containing functions and variables defined in separate files. तो मॉड्यूल बेसिकली क्या होता है कि आप लोगों की एक Python फाइल होती है, उसके अंदर बहुत सारे Functions होते हैं और ये Functions आप लोग यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Python के अंदर ऑलरेडी इनबिल्ट Functions तो हैं ही, लेकिन मॉड्यूल इंपोर्ट कराने का भी सपोर्ट है, ठीक है। किसी और बंदे ने कुछ और अच्छे अच्छे Functions बना के रख दिए हैं अपने एक मॉड्यूल के अंदर, तो आप चाहो तो वो सारे सारे Functions अपने कोड के अंदर लेके आ सकते हो। तो वही है, a module is simply a file that contains Python code. When we break a program into modules, each module should contain functions that perform similar task. तो ये तो होना ही चाहिए। जब भी आप लोग एक फाइल को मॉड्यूल में कन्वर्ट कर रहे हो तो उस मॉड्यूल के अंदर जो भी Functions होते हैं उनका सेम काम होना चाहिए। अब मॉड्यूल क्या क्या होते हैं जरा समझते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट मॉड्यूल होते हैं यार, जैसे कि मैथ है, रैंडम है और स्ट्रिंग भी एक मॉड्यूल ही है, ठीक है। इन मॉड्यूल्स को जरा समझते हैं। सबसे पहले मैथ को देखते हैं। तो मैथ अगर आप लोग को जाना है तो पहले मैं जाता हूँ Python 3 वाले बैश के अंदर, उसके बाद मैं करता हूँ इंपोर्ट मैथ। तो इससे क्या होगा, मेरा मैथ वाला मॉड्यूल आ जाएगा। अब सपोज करो मुझे देखना है कि इस मैथ के अंदर कौन कौन से फंक्शन है, तो उसके लिए मैं करूँगा डी I R math. इससे क्या होगा, मैथ के अंदर जितने भी Functions होंगे इंपॉर्टेंट Functions, वो सारे सारे मुझे मिल जाएंगे। तो मैथ बहुत ही काम की है यार। इसके अंदर आप लोगों को किसी का साइन लेना है, कॉस लेना है, टेन लेना है, ये सारे सारे मैथमेटिकल Functions जो होते हैं वो इस मैथ वाले मॉड्यूल में मिलते हैं मुझे, ठीक है। तो देख रहे हो कॉस, साइन और ये आप लोगों के ए कॉस ए साइन, ठीक है। देखते हैं इसको कैसे हम यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पे आऊँगा, मैं इंपोर्ट कराऊंगा मैथ को, तो इंपोर्ट मैथ। उसके बाद मैं सपोज करो चाहता हूँ कि पाई की वैल्यू क्या है, मुझे नहीं पता, तो मैथ डॉट पाई करूँगा मैं। तो मैथ के अंदर पाई होता है, देख रहे हो मैथ के अंदर यहाँ पे पाई होता है। इसको जरा चला के देखते हैं, तो एग्जिट करता हूँ पहले और इसे चला के देखते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हो पाई की वैल्यू जो भी होती है मुझे मिल रही है। ये मुझे कैसे मिल रही है, मुझे मिल रही है मैथ से। मैथ पाई मैंने डिफाइन नहीं किया था, ठीक है, लेकिन मैं मैथ वाली मॉड्यूल को लेके आ चुका हूँ। आप लोग कोई भी मॉड्यूल लेके आ सकते हो, उस मॉड्यूल को आप लोग इस तरीके से इंपोर्ट कराओगे और उसके बाद उसे आप लोग ऐसे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। सपोज करो कभी किसी मॉड्यूल का नाम बहुत लंबा है, आप लोग चाहते हो कि इतने लंबे नाम को मैं बार बार लिखना चाहता हूँ। सपोज करो मैथ आप लोगों को बहुत लंबा नाम लग रहा है, आप नहीं चाहते बार बार मैथ लिखना, तो आप लोग उसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। इंपोर्ट मैथ एस एम, ठीक है। तो अब क्या होगा, आप लोगों ने मैथ को रिनेम कर दिया एज एम, ये आपने एक एलियस बना दिया इसका, और अब आप लोगों को मैथ लिखने की जरूरत नहीं, अब आप लोग एम डॉट पाई कर सकते हो। तो इससे भी आप लोगों को काम करेगा। तो ये एस होता है, ये एस आपका बेसिकली एलियस की तरह काम करता है और इस तरीके से आप लोग इंपोर्ट करा सकते हो बहुत सारी मॉड्यूल्स को अपने कोड के अंदर जो आप लोगों ने खुद से लिखी भी नहीं है। उसके अलावा यहाँ पे लिखा है we can import specific names from a module without importing the module as a whole.
यूजिंग फ्रॉम। और फ्रॉम क्या करता है बेसिकली, आप लोगों ने यहाँ पे क्या पूरा का पूरा मैथ इंपोर्ट करा लिया। सपोज करो आप लोगों को ये वाला फंक्शन चाहिए था, सिर्फ कॉस वाला फंक्शन चाहिए था, लेकिन आप लोगों ने क्या किया, ये पूरा का पूरा जितने भी फंक्शन थे सारे सारे इंपोर्ट करा लिए हैं। तो यहाँ पर आप लोग कॉस कर सकते हो, एम डॉट कॉस। सपोज करो मैं कॉस करता हूँ थ्री पॉइंट वन फोर का, सेव करते हैं, रन करते हैं, देखते हैं क्या प्रिंट होता है। तो यहाँ पर प्रिंट हो रहा है माइनस जीरो पॉइंट नाइन नाइन, ठीक है। तो ये तो हो गया। लेकिन अगर आप लोगों को सिर्फ कॉस का ही काम था तो आप लोगों को पूरा पूरा इंपोर्ट करने की क्या जरूरत है, तो आप लोग क्या कर सकते हो, सिर्फ कॉस कर सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए हम लिखेंगे फ्रॉम मैथ इंपोर्ट कॉस, ठीक है। और अब आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ कॉस लिखना है, उसके अलावा आप लोगों को यहाँ पर मैथ डॉट कॉस लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि सिर्फ आप लोगों का कॉस आया है। और इसको हम चला के देखते हैं दोबारा से, तो ये भी रन करेगा, आप लोगों का अभी भी वही सेम चीज़ प्रिंट हो रही है। तो आप लोग देख रहे हो, अगर आप लोगों को सिर्फ एक दो चीज़ें चाहिए तो आप लोग इस तरीके से करा सकते हो, ठीक है। अगर कॉस के अलावा आप लोगों को साइन भी चाहिए तो आप लोग यहाँ पर कॉमा लगा के साइन लिख दोगे और इसे आप रन करते हैं तो यहाँ पर कॉस हो रहा है। सपोज करो आप लोगों को साइन भी प्रिंट कराना है तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हो। लेकिन अब आप लोग पाई यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। आप लोगों को पाई नहीं मिलने वाला, क्योंकि आप लोगों ने पाई इंपोर्ट कराया ही नहीं है। ये लिखने का ट्राई करोगे और आप लोग, तो आप लोगों को यहाँ पर एरर मिलेगा, कह रहा है मैथ इज नॉट डिफाइंड. आप लोगों ने मैथ डिफाइन नहीं किया, आप लोगों ने कॉस और साइन डिफाइन किया है। अगर आप लोगों को पाई चाहिए तो आप यहाँ पे लिखोगे पाई और फिर यहाँ से मैथ हटा दोगे, क्योंकि मैथ आप लोगों ने डिफाइन नहीं कर रखा। सेव करते हैं, रन करते हैं, तो यहाँ पर इस तरीके से पाई आ रहा है। एक और चीज़ आप लोग कर सकते हो कि आप लोग सारे के सारे फंक्शंस भी इंपोर्ट करा सकते हो यूजिंग स्टार। तो इंपोर्ट स्टार, ठीक है, फ्रॉम मैथ इंपोर्ट स्टार। इससे क्या होगा, जितने भी फंक्शन जितने भी नेम्स होंगे सारे के सारे इंपोर्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पर मैथ डॉट कॉस लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप लोग कॉस लिखोगे क्योंकि कॉस आ चुका है। तो इसे मैं सेव करता हूँ, इसे रन करते हैं। तो यहाँ पर देख लो तीनों चीज़ें अभी भी प्रिंट हो रही हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर तीनों चीज़ें डिफाइन नहीं कर रखी, लेकिन मैंने स्टार मंगा लिया, तो स्टार का मतलब सारी सारी चीज़ें इंपोर्ट करा लो। तो ये हो गया हमारे मॉड्यूल्स। अब जरा बात करते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शंस। तो उसके लिए यार आप लोग लिखते हो डी ई एफ डिफाइन, ठीक है, डिफाइन करने का शॉर्टकट है डी ई एफ। उसके बाद उस फंक्शन का नाम कि ये फंक्शन का नाम क्या है। उसके बाद पैरेंथेसिस के अंदर आप लोग बताते हो कि ये कौन कौन से आर्ग्यूमेंट ले रहा है। तो यहाँ पर ये बेसिकली पैरामीटर्स कह लो, आर्ग्यूमेंट्स कह लो, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ पर ये मल्टीपल चीज़ें आप पास कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पर दो चीज़ें पास की थी ए और बी, तो ये मेरे आर्ग्यूमेंट्स हैं बेसिकली ए और बी। मैं कह रहा हूँ कि ये फंक्शन जो है वो दो चीज़ें लेगा हमेशा। उसके बाद आप लोग इसके अंदर स्टेटमेंट्स लिख सकते हो, टैब लगा के, ठीक है, चार स्पेसेस देके आप लोग यहाँ पर स्टेटमेंट्स डाल सकते हो। इस, इसको अभी इग्नोर करो, ठीक है, डॉक स्ट्रिंग को इग्नोर करो। तो जरा देखते हैं किस तरीके से आप लोग यूजर डिफाइंड फंक्शन बना सकते हो। तो सपोज करो मुझे एक ग्रीटिंग वाला फंक्शन बनाना है जो कि मुझे बार बार ना ग्रीट क्या करेगा। तो उसके लिए मैं लिखूंगा डी ई एफ, उसका फंक्शन का नाम ग्रीट, इसके अंदर कोई पैरामीटर पास नहीं करते। और इसका काम क्या है, ये करता है प्रिंट कुछ चीज़ें। सपोज करो ये करता है गुड मॉर्निंग, उसके बाद अनुज, ठीक है। अब इसको जरा हमें कॉल कराना है, ये तो हो गया फंक्शन, इसको मैं जरा रन करूंगा ना तो कुछ भी चीज़ नहीं होने वाली यहाँ पे, देख लो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि ये फंक्शन जो आपने बनाया है इसको कॉल कराना ज़रूरी है। ये फंक्शन आपने ऐसे ही बना के छोड़ दिया तो इसको कुछ नहीं होने वाला, इसको आप लोगों को कॉल भी कराना पड़ेगा। तो मैं कॉल कराता हूँ, यहाँ पे कॉल कराने के लिए हमें लिखना पड़ेगा ग्रीट और उसके बाद ऐसे, ठीक है। सेव करते हैं, इसे रन करते हैं। तो अब हमने फंक्शन कॉल कराया ग्रीट, तो ये जाएगा ढूंढेगा फंक्शन कहाँ पर है, ग्रीट वाला फंक्शन इसे कहाँ मिलेगा। तो ग्रीट वाला फंक्शन इसने ढूंढा, यहाँ मिल गया और उसके बाद इसने इसे प्रिंट कर दिया। तो आप लोग यहाँ पे बोल सकते हो कि भैया आपका तो code line by line execute हो रहा होता है, तो ये प्रिंट वाली लाइन एग्जीक्यूट क्यों नहीं हुई? तो यार ये हुआ क्या ना यहाँ पे कि इंटरप्रेटर आया, इसने देखा कि अच्छा यहाँ पर एक फंक्शन डिफाइंड है, तो इस फंक्शन को इसने इंटरप्रेट तो किया लेकिन इसे एग्जीक्यूट नहीं करेगा, क्योंकि इसको नहीं पता ये फंक्शन कॉल कैसे हो रहा है। तो ये ढूंढेगा कहाँ से कॉल हो रहा है। तो इसे दिखा अच्छा ग्रीट फंक्शन यहाँ से कॉल हो रहा है, तो इसने इंटरप्रेट तो कर ही लिया था कि अच्छा ये फंक्शन यहाँ पर प्रेजेंट है, लिंक तो लिंकिंग तो हो चुकी है, तो ये ढूंढेगा ये ग्रीट फंक्शन यहाँ पर था, उस ग्रीट फंक्शन पर जाएगा और उसके अंदर जो भी चीज़ होंगी उनको अब ये एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से काम करता है यार ये। तो ये फंक्शन इस तरीके से हमें कॉल कराना ज़रूरी है, एक फंक्शन को लिखा उसे कॉल कराना ज़रूरी है। अब इसका फ़ायदा क्या हुआ, अब हम चाहते हैं कि बार बार गुड मॉर्निंग अनुज लिखना है, तो उसके लिए हमें बार बार गुड मॉर्निंग अनुज प्रिंट करने की जरूरत नहीं है, हम लोग बार बार इस ग्रीट फंक्शन को ही कॉल करा सकते हैं, ठीक है। इसको आप दस बार कॉल कराओगे तो ये दस बार गुड मॉर्निंग अनुज ही करेगा, ठीक है। तो हमने चार बार कराया तो चार बार इसने ये किया। तो ये फ़ायदा होता है फिर फंक्शन लिखने का, आप लोग एक पीस ऑफ कोड को एक जगह डाल देते हो, उसके बाद उसे कहीं भी यूज़ कर सकते हो कितनी भी बार। तो ये हो गया हमारा calling the function. Once we have defined a function we can call it from another function, program और even Python prompt. To call a function we simply type the function name with appropriate parameters. अब जरा पैरामीटर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख रहे हो बार बार अनुज आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि यूज़र अपने हिसाब से बताए कि किस बंदे को इसे ग्रीट करना है। तो उसके लिए मैं चाहता हूँ कि इसके अंदर ये नेम पास करे यूज़र कि मुझे इसको प्रिंट, इसको ग्रीट करना है, और उसके बाद हम लोग यहाँ पर इस तरीके से इसे ग्रीट कर देंगे नेम। तो इसने क्या किया, एक ग्रीट फंक्शन बनाया जिसके अंदर पैरामीटर पास हो रहा है नेम, और इस नेम को ये ऐसे यूज़ कर रहा है। तो नेम की वैल्यू अभी इसे पता नहीं है कि क्या है, लेकिन जब आप इसे कॉल कर रहे होगे फंक्शन को, ग्रीट फंक्शन को जब आप कॉल कर रहे होगे तो आप लोगों को ये नेम पास करना ज़रूरी है, ठीक है। तो नेम के अंदर मैं पास करता हूँ सपोज करो शिवम। तो यहाँ पर देख रहे हो क्या हो रहा है, गुड मॉर्निंग शिवम। ये शिवम गुड मॉर्निंग क्यों हुआ, क्योंकि हमने फंक्शन कॉल करते टाइम इसमें पैरामीटर पास किया शिवम नाम से, तो इसलिए यहाँ पर ये नेम के अंदर शिवम आ रहा है। अगर मैं यहाँ पर कुछ और पास करता, सपोज करो फाइव पॉइंट ये सब पास करता तो भी चलता हमारा कोड, क्योंकि यहाँ पर टाइप, टाइप से तो फ़र्क ही नहीं पड़ता। तो अब ये गुड मॉर्निंग और ये नंबर डाल रहा है, ठीक है। तो टाइप का कोई फ़र्क नहीं है, नेम आपका स्ट्रिंग हो सकता है, नेम आपका नंबर हो सकता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस तरीके से आप लोग इसमें पैरामीटर्स पास करते हो। सपोज करो इसके अंदर मैं एक और लाइन डालता हूँ कि प्रिंट, सेव करते हैं और यहाँ पर डालते हैं इस बार अनुज। तो यहाँ पर आ रहा है good morning Anuj please eat cake. तो यहाँ पर ये हो रहा है। अब सपोज करो मैं चाहता हूँ कि बार बार मुझे केक ना खिलाए, मैं चाहता हूँ इसके अंदर जो चीज़ मैं डालूँ, इसके अंदर जो भी रेसिपी मैं इसमें डालूँ, जो भी डिश मैं इसमें डालूँ, वो भी मुझे ये खिलाए। तो मैं यहाँ पर डिश पास कर सकता हूँ और अब मैं इसमें बोल सकता हूँ कि डिश। तो जब मैं अनुज लिख रहा हूँ ना इसके अंदर, तो मुझे अब इसमें डिश भी पास करनी पड़ेगी, ठीक है। तो मैं कोई भी डिश पास कर सकता हूँ। सपोज करो मैं इसमें पास्ता डाल देता हूँ, सेव करते हैं और रन करते हैं। तो ये कह रहा है good morning Anuj please eat pasta, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसके अंदर आप दो आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हो। सपोज करो एक आर्ग्यूमेंट पास करना आप भूल जाते हो, ऐसे करके इसे सेव करते हो, रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर अब एरर मिल रहा है, कह रहा है missing one required positional argument dish. तो ये कह रहा है एक पोजिशनल आर्ग्यूमेंट है डिश नाम से जो कि रिक्वायर्ड था, लेकिन ये मिसिंग है, आप लोगों ने डिश पास नहीं किया। तो जितने भी आर्ग्यूमेंट्स हैं आप लोगों को वो सारे सारे आर्ग्यूमेंट पास करने जरूरी है इस फंक्शन कॉल करने के लिए। लेकिन आप चाहते हो कि जब मैं डिश पास ना करूँ ना इसके अंदर, तो बाय डिफॉल्ट भी कोई डिश ये मान ले। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, सपोज करो मैंने कोई डिश पास नहीं की और मैं चाहता हूँ जब कोई डिश पास ना हो तो उस टाइम पे मुझे ये पास्ता खिला दे। तो यहाँ पे मैंने डिश इक्वल्स टू पास्ता कर दिया आर्ग्यूमेंट्स के अंदर ही, फंक्शन के अंदर ही। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि नेम तो आप लोग पास करोगे ही करोगे, नेम तो अभी भी रिक्वायर्ड है, लेकिन डिश अब रिक्वायर्ड नहीं है। डिश आप लोगों का एक तरीके से ऑप्शनल पैरामीटर बन चुका है यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शनल आर्ग्यूमेंट।
तो अब आप लोग अगर डिश पास नहीं करोगे और अगर इसे आप लोग ऐसे कॉल कराओगे तो अब यहाँ पर एरर नहीं मिलेगा। देखो अभी कह रहा है good morning Anuj please eat pasta, जबकि मैंने यहाँ पर पास्ता डिफाइन नहीं किया। तो कोई बात नहीं, अगर आप लोग पास्ता डिफाइन नहीं करोगे तो ये इसको मान लेगा कि इसकी डिफॉल्ट वैल्यू पास्ता की, डिश की डिफॉल्ट वैल्यू है पास्ता, और प्लीज़ ईट पास्ता इसने अपने आप कर दिया। अगर मैं यहाँ पे कुछ और वैल्यू डालूंगा, सपोज करो समोसा, सेव करते हैं, रन करते हैं, तो ये कह रहा है good morning Anuj please eat samosa, ठीक है। तो पहले आता पास्ता, लेकिन अगर वो तो डिफॉल्ट वैल्यू थी, जब कुछ पास नहीं किया, अगर आप लोग पास करोगे तो ये इस तरीके से मान लेगा इसे, ठीक है। तो ये हो गए हमारे फंक्शंस। अब जरा बात कर लेते हैं रिटर्निंग द फंक्शन, ठीक है, रिटर्निंग फ्रॉम द फंक्शन. आप लोग चाहते हो कि ये फंक्शन कुछ काम करे और उसके बाद हमें कुछ वैल्यू रिटर्न कर दे, तो वो कैसे कर सकते हो आप? तो उसके लिए आप लिखोगे the return statement is use to exit a function and go back to the place where it was called. और रिटर्न करते टाइम आप लोग इसके अंदर कुछ भी चीज़ें पास कर सकते हो, ये आप लोगों की चीज़ें रिटर्न कर देगा। तो सपोज करो आप लोगों ने एक फंक्शन बनाया जिसका नाम है सम ऑफ लिस्ट, ठीक है, सम ऑफ लिस्ट। तो उसको आपको डिफाइन करोगे, डिफाइन सम ऑफ लिस्ट। उसके बाद अब देखो ये सम ऑफ लिस्ट जो है ना, ये एक फंक्शन का नाम है, इसे हम कहेंगे आइडेंटिफायर। ये भी एक आइडेंटिफायर है। आप लोगों को याद होगा शुरुआत में हमने देखा था आइडेंटिफायर क्या होता है। तो सम ऑफ लिस्ट भी एक आइडेंटिफायर है और इसके अंदर आप लोगों को एक वैलिड आइडेंटिफायर बनाना है। तो आइडेंटिफायर के रूल तो हमें पता थे, तो वैलिड आइडेंटिफायर है ये भी। यहाँ पर हमने वर्ड्स को सेपरेट किया है अंडरस्कोर से। सम ऑफ लिस्ट, इसके अंदर एक लिस्ट पास करोगे, सपोज करो लिस्ट का नाम है ए, उसके बाद लगाओगे आप कोलन, उसके बाद टैब देखिए आप लोग यहाँ पे कुछ लॉजिक लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग कर सकते हो, सपोज करो प्रिंट कैलकुलेटिंग, ठीक है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर करोगे सम इक्वल्स टू, आप लोगों को याद होगा लिस्ट के अंदर ऑलरेडी एक फंक्शन होता है सम नाम का, ठीक है। उसके अंदर आप लोग ऐसे पास कर सकते हो ए, तो ये लिस्ट का सम रिटर्न कर देगा। उसके बाद आप लोग यहाँ से रिटर्न करा दोगे सम को। तो ये चीज़ आप लोग कर सकते हो, चाहो तो आप लोग ऐसे करोगे या फिर आप लोग चाहो तो इस सम को ना बना के डायरेक्टली यहीं से रिटर्न कर सकते हो। और फिर हम ये चीज़ हटा देते हैं यहाँ से। तो डायरेक्टली हम सम रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है, रिटर्न सम ऑफ ए। और ये फंक्शन हमारा तैयार है। अब इस फंक्शन को कॉल कराना है हमें, तो उसके लिए हम एक लिस्ट बनाते हैं पहले। सपोज करो मेरी लिस्ट है, सपोज करो मेरी लिस्ट है मार्क्स नाम की, उसके अंदर मैंने कुछ मार्क्स रखे हुए हैं। तो ये मेरे मार्क्स है, मैं चाहता हूँ इनका मुझे सम मिल जाए, तो उसके लिए मैं ये फंक्शन कॉल करा सकता हूँ और जो वैल्यू मिलेगी उसको मैं एक जगह स्टोर कर लूँगा, ठीक है। तो सम ऑफ मार्क्स नाम का मैंने बनाया और इसके अंदर मैं फंक्शन कॉल कराऊंगा सम ऑफ लिस्ट नाम का, और इसमें मैं मार्क्स पास कर दूंगा। उसके बाद मैं सम ऑफ मार्क्स को प्रिंट करा सकता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं ज़रा सेव करता हूँ, रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर देख लो क्या हो रहा है, पहले आया कैलकुलेटिंग, उसके बाद आया my sum of marks is 291। यहाँ पर देखते हैं हुआ क्या। तो सबसे पहले इंटरप्रेटर चला, इसने देखा अच्छा ये तो फंक्शन है, इसको एग्जीक्यूट करने की जरूरत नहीं है, तो ये यहाँ पर कुछ नहीं करेगा। उसके बाद इसने देखा अच्छा मार्क्स हैं, मार्क्स को इसने मेमोरी के अंदर डाल दिया। उसके बाद इसने देखा sum of marks equals to सम ऑफ लिस्ट मार्क्स, तो इसने इस फंक्शन को कॉल किया, ठीक है। ये फंक्शन ढूंढा इसने कहाँ पर है, तो इसने देखा अच्छा ये फंक्शन यहाँ पर है, तो इसने इस फंक्शन को कॉल किया। इसने देखा इस फंक्शन को क्या चाहिए, एक एरे, एक लिस्ट चाहिए, ठीक है। तो ये लिस्ट हमने पास कर दी। उसके बाद ये फंक्शन एग्जीक्यूट होगा, तो इसने लिखा कैलकुलेटिंग, ठीक है, कैलकुलेटिंग लिखा इसने यहाँ पर। उसके बाद रिटर्न सम ए, अब सम ए तो अपना वही करता है, एक लिस्ट लेता है उसको सम कर देता है, तो इसने अपना वही काम किया, इसने इस लिस्ट को लिया, उसको सम किया और रिटर्न कर दिया यहाँ से उस वैल्यू को, जो भी सम करने पे वैल्यू आएगी, और उसको हमने डाल लिया है फिलहाल के लिए सम ऑफ मार्क्स वाले वेरिएबल के अंदर, और उस सम ऑफ मार्क्स वाले वेरिएबल को हम ऐसे करके एक्सेस कर रहे हैं, प्रिंट करा रहे हैं। तो इस तरीके से आप लोगों को समझ में आ रहा होगा किस तरीके से आप लोगों के फंक्शंस काम करते हैं। अब यहाँ पर एक छोटा सा आप लोगों के लिए टेस्ट होगा, तो ये आपका टेस्ट है कि write a function which takes a list of names as argument and greets hello to everyone, ठीक है। तो ये एक फंक्शन है जो कि एक लिस्ट लेगा नेम्स की और उन सभी लोगों को जो भी उस लिस्ट के अंदर जितने भी नेम्स हैं उन सभी को हेलो बोलता है, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा टेस्ट है आप लोगों के लिए, आप लोग करो। तो सोल्यूशन बहुत ही सिंपल रहने वाला है, इसको हम डिफाइन कर देते हैं, एक ग्रीटिंग्स नाम से मैं डिफाइन कर दूंगा, ठीक है। और ये लेता है एक लिस्ट, नाम देते हैं इसका लिस्ट का नेम्स, और ये क्या करेगा, लिस्ट के अंदर जितने भी लोग हैं सबको हेलो बोलने वाला है। तो ये कैसे बोलेगा, तो फॉर नेम इन नेम्स, ये सभी के अंदर फॉर लूप चला दिया हमने। उसके बाद यहाँ पे हम प्रिंट कर देते हैं नेम, ठीक है। तो इसको हम सेव कर देते हैं। तो ये हमारा एक फंक्शन तो बन गया। अब इस फंक्शन को हमें कॉल भी कराना है, तो उससे पहले हम लिस्ट बना देते हैं पहले नेम्स की। तो नेम्स इक्वल्स टू, उसके बाद इसे कॉल करा लेते हैं, तो ग्रीटिंग्स, उसके बाद नेम्स। इसको सेव करते हैं, रन करके देखते हैं क्या होता है। तो इसने क्या किया, hello Anuj, hello Shivam, hello Rohit, ठीक है। तो इस तरीके से ये फंक्शन बना यार, और इस फंक्शन के अंदर आप कुछ भी कर सकते हैं। फंक्शन बनाने के बाद उसके अंदर आप कुछ भी कर सकते हो, और उसका जब आप कॉल कराओगे तो उसके अंदर जितनी भी लाइन्स होंगी वो सारी सारी लाइन्स ऐसे ऐसे करके एग्जीक्यूट हो जाएंगी। तो अब बात करते हैं File Handling in Python। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, और Python को ज़्यादातर हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसके अंदर File Handling करना बहुत ही आसान है, और इसी वजह से डेटा साइंस वगैरह के अंदर और मशीन लर्निंग के अंदर बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं हम Python का, क्योंकि फाइल्स के साथ आप लोग बहुत ही ईजिली इसके अंदर चीज़ें कर सकते हो। बहुत ही कम कोड लिखना पड़ता है फाइल्स के साथ। आप, अगर आप लोगों को काम करना है तो, अगर आप लोगों को जावा या सी प्लस प्लस में फाइल के साथ काम करना है तो बहुत सारी चीज़ें लिखनी पड़ती हैं, उन सब का यहाँ पर कोई भी फंडा नहीं होता। तो what is a file, basically file क्या होती है, तो आप लोगों को याद होगा यार, अभी तक हम जो भी कोड करते आ रहे हैं, इस कोड को जब आप एग्जीक्यूट करते हो तो भी आपका मेमोरी में लोड होता है। मेमोरी मतलब मेन मेमोरी, रैम के अंदर लोड होता है, ठीक है, उसके अंदर लोड होता है, उसके बाद ही काम करता है। उसका जैसे आप लोगों ने कंप्यूटर बंद कर दिया या फिर उसका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन बंद हो गया, तो वो प्रोग्राम आप लोगों का मेमोरी में से चला जाएगा, ठीक है। वो रैम जो होती है आपकी वॉलेटाइल मेमोरी होती है, इसी वजह से वॉलेटाइल मेमोरी मतलब इसमें से आप लोगों की जो भी चीज़ें डलती हैं वो उड़ती रहती हैं। तो फाइल आप लोगों की वहाँ पर काम में आती है, क्योंकि फाइल के अंदर आप लोग एक तरीके से नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। फाइल आप लोगों की हार्ड डिस्क में स्टोर होती है, ठीक है, जो आप लोगों के पास स्पेस होता है, दो सौ छप्पन जीबी का, पाँच सौ बारह जीबी की जो S S D H D D होते हैं, वो आप लोगों की सेकेंडरी मेमोरी होती है और उनके अंदर आप लोग फाइल्स अपनी स्टोर कर सकते हो। तो file is a named location on a disk to store related information. तो फाइल आप लोगों की जैसे एम पी थ्री गानों की फाइल हो गई या फिर पी डी एफ फाइल हो गई, कोई भी चीज़ हो सकती है, आप लोग उसको डिस्क पर स्टोर करते हो, इसलिए हम उसे कहते हैं file. To store data permanently on a non volatile memory, ठीक है, हार्ड डिस्क के अंदर। In Python a file operation takes place in the following order. तो आप लोगों को अगर Python में फाइल के साथ काम करना है तो आप क्या करते हो, पहले आप लोग उस फाइल को ओपन करोगे, ओपन अ फाइल, देन उसके बाद आप लोग उस पर कुछ एक्शन करोगे, या तो रीड करोगे उस फाइल से कोई भी डेटा, या फिर उस फाइल के अंदर कुछ डेटा डालने का ट्राई करोगे, ठीक है। जैसे कोई गाने की कैसेट होती है तो उसको अंदर आप क्या करते हो, या तो उस गाने को सुनते हो, रीड करते हो उस गाने को, या फिर उस गाने उसके अंदर गाना भरते हो, राइट करते हो उस कैसेट के अंदर गाने को, ठीक है। तो रीड या राइट करोगे, उसके बाद क्लोज द फाइल, फाइल को क्लोज कर दिया, बंद कर दिया। फाइल को क्लोज करना का ज़रूरी क्यों है, क्योंकि जब भी आप फाइल को ओपन करते हो Python के अंदर तो आप लोग उसके अंदर कुछ कुछ रिसोर्सेज अटैच कर देते हो, ठीक है। कंप्यूटर के कुछ कुछ रिसोर्सेज होते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं हार्ड डिस्क में से डेटा को लेके आने के लिए, ठीक है। तो वो जो रिसोर्सेज होते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं यार इन टर्म्स ऑफ सीपीयू और in terms of IO operations. तो उनको आप लोगों को जब आप करते हो क्लोज द फाइल, तो वो रिसोर्सेज जो उसके साथ अटैच होते हैं उस फाइल के साथ, वो आपके डिटैच हो जाते हैं, ठीक है। तो क्लोज करना जरूरी होता है फाइल को जब भी आप ओपन करते हो। जरा देखते हैं किस तरीके से आप लोग फाइल ओपन करते हो। तो how to open a file, Python as a built in function open, ठीक है। तो ओपन नाम का फंक्शन होता है Python के अंदर, जिसकी हेल्प से आप लोग ओपन कर सकते हो किसी भी फाइल को, और वो रिटर्न रिटर्न करता है एक फाइल ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो वो रिटर्न करता है file object. We can specify the mode while opening a file. तो जब भी आप लोग फाइल ओपन करते हो तो आप लोग बता सकते हो कि ये फाइल मैं किस लिए ओपन कर रहा हूँ, क्या मैं रीड करना चाहता हूँ इस फाइल से या फिर मैं राइट करना चाहता हूँ। तो ये सब चीज़ें आप बता सकते हो। आप जरा देखते हैं किस तरीके से आप लोग ओपन करते हो। तो सबसे पहले तो एक फाइल बनाते हैं जिसके अंदर से हम डेटा रीड करने वाले हैं। तो एक तो मैंने ये फाइल बनाई है फाइल डॉट पी वाई, ये तो हमारा Python का कोड होने वाला है। लेकिन इसके अलावा एक और बनाते हैं हम और इसको हम बोलेंगे let's call it data dot, इसके अंदर डेटा डॉट टी एक्स टी कर देते हैं, ठीक है। ये डॉट टी एक्स टी फाइल है और इस डेटा डॉट टी एक्स टी के अंदर आप लोगों ने कुछ डेटा डाल रखा है। मैं यहाँ पे एक डमी डेटा डाल देता हूँ। तो ये मैंने डेटा डॉट टी एक्स टी के अंदर कुछ डमी डेटा डाल दिया है। अब देखते हैं इस डेटा डॉट टी एक्स टी को हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं। ये तो एक फाइल है, इसको एक्सेस कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें इसे ओपन करना पड़ेगा। पहला स्टेप है ओपन करना है, तो उसके लिए होता है हमारे पास ओपन। उसके बाद इस फाइल की लोकेशन क्या है, उस फाइल का जो पूरा नाम है ना उस लोकेशन के साथ वो डालो। तो ये तो हमारा है डेटा डॉट टी एक्स टी, और डेटा डॉट टी एक्स टी मैं यहाँ पे क्यों लिख पा रहा हूँ, क्योंकि फाइल्स डॉट पाई जिस लोकेशन में है उसी लोकेशन पर डेटा डॉट टी एक्स टी भी पड़ा हुआ है। आप लोग देख सकते हो कि ये रहा हमारा डेटा डॉट टी एक्स टी और ये रहा हमारा फाइल्स डॉट पी वाई। तो इसलिए मुझे यहाँ पे सिर्फ डेटा डॉट टी एक्स टी लिखूंगा तो भी मेरा काम चल जाएगा। लेकिन सपोज करो यहाँ पर एक फोल्डर के अंदर मेरा डेटा पड़ा होता, सपोज करो मैंने एक न्यू फोल्डर बनाया होता है, इसके अंदर मैं बोल दिया कि डेटा फोल्डर, ठीक है, और इस डेटा फोल्डर के अंदर मेरा डेटा ऐसे पड़ा होता सपोज करो। तो अब मुझे इस डेटा फोल्डर तक का एड्रेस चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिखता data folder slash data dot T X T, ठीक है। तो इस तरीके से मुझे इस डेटा फोल्डर के अंदर जो डेटा डॉट टी एक्स टी है वो मिल जाता। सपोज करो डेटा फोल्डर के अंदर ही पड़ा हुआ है, ठीक है।
तो ये हमारी ओपन हो गई फाइल, और बाय डिफ़ॉल्ट ये फाइल जो है ना हमारी रीड मोड में ओपन होती है। आपने देखा था कि फाइल जो होती है वो आप लोग बता सकते हो कि किस मोड में ओपन करनी है, रीड में ओपन करनी है, राइट में ओपन करनी है। तो बाय डिफॉल्ट ये रीड में ओपन होती है। आप लोग अगर नहीं बताओगे तो, अगर आप लोगों को बताना है तो आप ऐसे बता सकते हो। अगला आर्ग्यूमेंट पास करोगे वो आप लोगों का रीड या राइट मोड होगा, ठीक है। तो रीड करने के लिए मोड होता है आर, राइट करने के लिए मोड होता है आप लोगों का डब्ल्यू। हम यहाँ पे आर पास करते हैं तो ये हमें रिटर्न करता है एक फाइल ऑब्जेक्ट, ठीक है, फाइल ऑब्जेक्ट। तो इसको हम ले लेते हैं, तो इसका नाम रख देता हूँ एफ। तो एफ इक्वल्स टू ओपन, तो इसने हमें फाइल ऑब्जेक्ट रिटर्न किया, उसको हमने एफ में स्टोर करा लिया। अब इस फाइल ऑब्जेक्ट के हेल्प से हम लोग इसके अंदर जो भी डेटा है उसको हम रीड कर सकते हैं। कैसे रीड करने वाले हैं? अब इस फाइल ऑब्जेक्ट के अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं हमें। तो एक होता है इसके अंदर function F dot read line. तो इससे क्या होगा, आप लोगों की पहली लाइन रीड हो जाएगी। उसके बाद आप लोग दोबारा से एफ डॉट रीड लाइन करोगे तो अब अगली लाइन रीड होगी, ठीक है। एफ डॉट रीड लाइन आप बार बार करते चलोगे तो अब आपकी तीसरी लाइन रीड होगी। और इसको आप लोग रीड तो करते जा रहे हो, इसको आप प्रिंट भी करते चलो, ठीक है। तो प्रिंट भी कर देते हैं हम। तो हमने फाइल में से रीड कर लिया, अब हमें इस फाइल को क्लोज भी करना है। याद रखना जब भी ओपन करो क्लोज ज़रूर करना है, ठीक है। तो एफ डॉट क्लोज और सेव करते हैं, इसको रन करते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो आ, रन करना है हमें Python three files dot py. तो यहाँ पर देख लो क्या क्या प्रिंट हो रहा है, दिस इज़, फिर a dummy data, then we are learning file handling. और आप लोगों के डेटा डॉट टेक्स्ट में देखो क्या क्या है, this is a dummy data, उसके बाद we are learning file handling. तो यहाँ पर हो क्या रहा है जरा समझते हैं। तो पहले ही लाइन में है दिस इज़, और उसके बाद दिस इज़ के बाद एक और करेक्टर है जो आप लोगों को दिख नहीं रहा, वो करेक्टर है आपका न्यू लाइन करेक्टर, आप लोगों को दिखता नहीं है वो, ठीक है। ऐसा ये वाला करेक्टर स्लैश एन, ये वाला करेक्टर भी है। तो आप लोगों को क्या मिलता है, दिस इज़, उसके बाद अगली लाइन में आते हो आप लोग, उसके बाद आप लोग और अगली लाइन में आते हो, क्योंकि प्रिंट जो होता है वो बाय डिफॉल्ट आप लोगों को और अगली लाइन में लेकर आता है, ठीक है। तो प्रिंट ने आपको और अगली लाइन में लेकर आया, तो आप पहले यहाँ से इस लाइन में आए, उसके बाद फिर आप अगली लाइन में आए प्रिंट की हेल्प से, उसके बाद फिर आपने अगली लाइन को किया रीड लाइन, तो एफ डॉट रीड लाइन ने क्या किया, ए डमी डेटा को रीड किया, और ए डमी डेटा के एंड में एक और स्लैश एन लगा हुआ है, तभी तो आप इस लाइन में आए हो, ठीक है। स्लैश एन के बिना आप लोग नई लाइन में आते ही नहीं फाइल के अंदर भी। तो ये रीड लाइन जो होता है ये आप लोगों का न्यू लाइन करेक्टर को भी रीड कर रहा होता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग फाइल के अंदर चीज़ें रीड कर सकते हो। तो ये तो एक तरीका हो गया। आप लोग बार बार रीड लाइन ना लिखने की बजाय एक और काम कर सकते हो, वो क्या कि आप लोग यहाँ पर एक फॉर लूप बना सकते हो। फॉर लूप की हेल्प से भी आप लोग पूरी की पूरी लाइन में, पूरी पूरी फाइल में इटरेट कर सकते हो। तो हम करेंगे फॉर लाइन इन एफ, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इस फाइल ऑब्जेक्ट के अंदर हम इटरेट कर रहे होंगे फॉर एवरी लाइन, तो एक एक लाइन में चल रहे होंगे हम। यहाँ पर तो मैंने इसका नाम वेरिएबल नेम रखा है, कुछ भी नाम डाल सकते हो, लेकिन यहाँ पर हमें एक एक लाइन मिलने वाली है। उसके बाद हम इस लाइन को प्रिंट कर सकते हैं, तो प्रिंट कर देते हैं इस लाइन को, सेव करते हैं, रन करके देखते हैं। इसको मैं क्लियर करता हूँ पहले, रन। तो यहाँ पर देखिए सारी की सारी लाइन्स आपकी प्रिंट हो गई, जो भी लाइन्स हमने यहाँ पर लिखी थी वो सारी सारी लाइन्स आपकी प्रिंट हो गई। तो अगेन आप लोग यहाँ पर ऐसे फॉर लूप लगा रहे हो, उसके बाद आप लोग इस फाइल को क्लोज कर रहे हो। अब आप लोग देख रहे हो यार यहाँ पर ना फाइल को क्लोज करना बार बार पड़ रहा है हमें, ठीक है। और अगर सपोज करो काम करने के बीच में आप लोगों ने यहाँ पे कोई एरर कर दिया और उसकी वजह से आप लोगों की यहाँ पे फाइल क्लोज नहीं हो पाई, ठीक है। सपोज करो आपने ये किया कि ए नाम का एक आपने ऑब्जेक्ट बनाया, उसके बाद आपने इसके अंदर ए फोर कॉल करने का ट्राई किया, ठीक है। तो ये तो हमारी लिस्ट है, एम्प्टी लिस्ट है, और इसके अंदर आपने ए फोर कॉल करने का ट्राई किया, तो यहाँ पर तो आपका एरर आ जाएगा और आप लोगों का जो प्रोग्राम एग्जीक्यूशन है यहीं पर रुक जाएगा। एफ डॉट क्लोज कभी कॉल होगा ही नहीं, तो फाइल आपकी कभी क्लोज हो ही नहीं, ठीक है। इसे सेव करते रन करते हैं, तो यहाँ पर देख लो आपका एक एरर आ गया कि आप लोग ए फोर कॉल करने का ट्राई कर रहे हो, तो आपका ये एरर आ गया, उसके बाद एफ डॉट क्लोज कभी कॉल हुआ ही नहीं, तो फाइल के साथ जो भी रिसोर्सेज अटैच थे वो सारे सारे कभी डिटैच हुए ही नहीं। तो ये बहुत ही एक्सपेंसिव हो जाता है यार, और ये रिकमेंडेड वे नहीं होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, एक दूसरा कीवर्ड यूज़ करते हैं जिसका नाम होता है विद, ठीक है। तो विद को ज़रा देखते हैं, तो विद कैसे काम करता है। तो विद ओपन, उसके बाद उस फाइल का नाम, तो फाइल हमारी है डेटा फोल्डर के अंदर, तो with open this file as F, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एफ है ये बेसिकली आप लोगों का एक एलियस है, ये ओपन जो है आप लोगों को रिटर्न करता है कुछ, रिटर्न क्या करता है, फाइल ऑब्जेक्ट, तो उसको हमने एलियस दे दिया एफ, और उसके बाद ये एक ब्लॉक बन जाएगा विद का ब्लॉक, और इसके अंदर जो भी काम करोगे ना आप लोग तो क्लोजिंग अपने आप लग जाएगी इसके अंदर, ठीक है। तो ये गारंटी करता है कि क्लोज हमेशा ये करेगा ही करेगा। तो उसके बाद आप लोग यहाँ पर अपना वही काम कर सकते हो जो हमने नीचे किया हुआ है। तो हम लोग चाहें तो अपनी लाइन्स को प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अपनी लाइन्स को प्रिंट कर देता हूँ। तो for every line in F print line, ठीक है। इसे सेव करते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ क्लोज स्टेटमेंट नहीं लिखूंगा, ये इस विद का काम है, जब भी फाइल ओपन करेगा क्लोज भी करेगा, ठीक है। तो हमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं कि ये कब क्लोज कर रहा है। तो इसको ज़रा सेव करते हैं, रन करते हैं कमांड के। तो यहाँ पर हमारी लाइन्स प्रिंट हो रही है, और अगर बीच में कोई एरर भी आता है तो भी ये अपने आप क्लोज कर देगा, ठीक है। अपने आप ही रिसोर्सेज जो भी अटैच होंगे इस फाइल के साथ उनको डिटेच कर देगा। तो ये वाला हमेशा रिकमेंडेड भी होता है जब भी आप लोगों को कॉल करना है, जब भी आप लोगों को File Handling करनी है। इसके अलावा कुछ और फंक्शन भी होते हैं रीड के अंदर, जरा वो भी देखते हैं। तो ये क्या करता है, आपकी पूरी की पूरी फाइल को रीड कर देता है। मैं प्रिंट करा के दिखाता हूँ आप लोग को ये क्या करता है। तो एफ डॉट रीड सेव करते हैं, इसको क्लियर करते हैं, रन करते हैं। तो इसने सारी की सारी फाइल आप लोगों की पूरी की पूरी रीड कर डाली, ठीक है। तो एफ डॉट रीड आप लोगों की पूरी की पूरी फाइल को रीड करने काम में आता है। सपोज करो आप कुछ कैरेक्टर्स ही रीड करना चाहते हो, सपोज करो आप शुरुआत के दस कैरेक्टर्स रीड करना चाहते हो इस फाइल के अंदर से, ठीक है। सेव करते हैं और इसे रन करते हैं, देखते हैं क्या प्रिंट होता है। तो अब आप लोगों के दस कैरेक्टर्स प्रिंट हो रहे हैं। कैसे? टी एच आई एस चार कैरेक्टर, पाँच छः सात, फिर न्यू लाइन कैरेक्टर एक आठ कैरेक्टर, और फिर नौ, और फिर ए के बाद जो स्पेस है दस कैरेक्टर, ठीक है। तो टोटल दस कैरेक्टर्स इसने रीड कर लिए आप लोगों के। तो अब ये अगले दस कैरेक्टर्स रीड करेगा, ठीक है। दिस इज ए, उसके बाद अगली लाइन में डमी डेट, ठीक है। तो डमी डेटा पूरा का पूरा रीड नहीं किया इसने, क्योंकि डमी डेट तक ही इसको दस करेक्टर मिल गए थे, ठीक है। तो ये इस तरीके से काम करता है। रीड आपका बार बार अगले अगले करेक्टर्स को रीड करता रहता है। तो यहाँ पर ये इसे पता क्या चला कि मुझे अब अगले करेक्टर पे आना है। तो एफ बेसिकली क्या करता है यार, एफ हर एक रीड ऑपरेशन के साथ एक कर्सर मेंटेन करके चलता है और उस कर्सर को ये आगे बढ़ाता रहता है। तो जब आपने पहला लिखा एफ डॉट रीड टेन, तो ये क्या करेगा, उस कर्सर को टेन तक ले जाएगा। उसके बाद जब आपने दोबारा से एफ डॉट रीड टेन करा तो कर्सर तो ऑलरेडी टेंथ पोजीशन पे था, कर्सर आपका यहाँ पे आ चुका है ए पे, ठीक है। अब क्या करेगा, इस ए से चलेगा और दसवीं पोजीशन तक लेके जाएगा उस कर्सर तक, कर्सर को। तो आप चाहते हो कि नहीं, मैं चाहता हूँ कि मेरा जो कर्सर है वापस किसी और पोजीशन पर चला जाए, तो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, कर्सर डॉट पीक कर सकते हो, ठीक है, सीक कर सकते हो बेसिकली, एफ डॉट सीक। यहाँ पे लिखोगे आप एफ डॉट सीक जीरो, उसे आप दोबारा रन करोगे तो आप लोगों का दिस इज ए, फिर दिस इज ए दोबारा से प्रिंट हो रहा है, ठीक है। तो एफ डॉट सीक किस काम में आता है, ये बेसिकली आपको कर्सर को मूव करने का काम आता है, ठीक है। आप लोग चाहते हो कि कर्सर जो है वो मेरा कहीं और चला जाए, सपोज करो मेरा कर्सर ट्वेंटियथ पोजीशन पर चला जाए, उसके बाद मैं इसे रन करता हूँ, दोबारा से चला के दिखाता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पर आप लोगों का ट्वेंटियथ पोजीशन पर जा चुका है कर्सर आपका, ठीक है। कहाँ पर आ चुका है, यहाँ पर वी आर पे, और उसके बाद ये यहाँ से लेकर यहाँ तक दस कैरेक्टर्स को रीड करता है। तो कर्सर का कंसेप्ट होता है, हमेशा याद रखना है, कर्सर को मूव करना है तो सीक कमांड होती है, अगर कोई लाइन रीड करनी है तो उसके लिए आपकी रीड कमांड होती है। रीड कमांड के अंदर आप लोग कोई ऑपरेटर, कोई पैरामीटर पास नहीं करोगे तो आप लोगों की पूरी की पूरी फाइल रीड हो जाएगी। अगर इसके अंदर आप लोग कोई पैरामीटर पास करते हो तो ये उतने ही कैरेक्टर्स को रीड कर रहा होता है, ठीक है। तो ये होता है आप लोगों की File Handling के अंदर रीडिंग वाला पार्ट। अब चलो बात करते हैं राइटिंग किस तरीके से कर रहे होते हैं आप लोग फाइल के अंदर। तो जब आप लोगों को फाइल में कुछ राइट करना है तो उसको आप लोगों को ओपन करते टाइम बताना पड़ेगा कि मुझे राइट ऑपरेशन में ओपन करना है, ठीक है, राइट मोड में ओपन करना है। तो open the file using W mode. तो पहले हम आर मोड से ओपन कर रहे थे, अब इसे हम डब्ल्यू मोड से ओपन करेंगे। अगर कोई मोड पास नहीं करते तो बाय डिफॉल्ट रीड मोड होता है, ठीक है। We get a file object that can be use to write strings to a file. तो उस फाइल के अंदर हम स्ट्रिंग्स राइट कर सकते हैं और उसके लिए फंक्शन होता है राइट या फिर राइट लाइन्स। राइट के अंदर आप लोग एक स्ट्रिंग पास कर सकते हो, राइट लाइन्स के अंदर आप लोग एक सीक्वेंस पास कर सकते हो, ठीक है। तो एक एरे ऑफ स्ट्रिंग पास कर सकते हो, लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग, या फिर एक रेंज पास कर सकते हो, कुछ भी पास कर सकते हो, ठीक है। तो जरा इनको चला के देखते हैं। तो राइट करना है, राइट करने के लिए अगेन पहले फाइल को ओपन करना पड़ेगा। तो ओपन और क्लोजिंग की जो टेंशन होगी वो विद ले लेगा। तो विद ओपन, और उस फोल्डर में आते हैं, तो डेटा फोल्डर के अंदर मैं बनाता हूँ राइट फाइल, एक दूसरी फाइल बना रहा हूँ मैं, कुछ भी नाम मैंने दे दिया इसका, write file dot T X T दे दिया। लेकिन यहाँ पर अब मोड लगाना पड़ेगा, ठीक है, मोड। अब यहाँ पर राइट मोड लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग ये राइट मोड नहीं लगाओगे तो रिसोर्सेज वो वाले अटैच नहीं होंगे जिसकी हेल्प से ये राइट कर सकता है। तो आप लोगों के जो राइट वाले फंक्शंस होंगे वो चलेंगे ही नहीं। तो हमने डब्ल्यू मोड से इसको राइट किया और अभी फिलहाल ये वाली फाइल एग्जिस्ट नहीं करती, राइट, ये वाली file write file dot T X T exist नहीं करती। तो अब मैं क्या करूँगा, आ, इसके अंदर राइट करूँगा कुछ चीज़ें। तो मुझे एज एफ लेना चाहिए इसे, ठीक है, एज एफ। आप लोग यहाँ पर एफ की जगह कुछ और भी डाल सकते हो, मैं यहाँ पे एफ लिख रहा हूँ। उसके बाद एफ डॉट राइट, आप लोग इसके अंदर एक स्ट्रिंग पास कर सकते हो, मेरा नाम पास करता हूँ मैं इसके अंदर अनुज, इसको मैं करता हूँ सेव। और आप लोग देख रहे हो यहाँ पर कोई भी डेटा फोल्डर के अंदर आ, ये वाली फाइल नहीं है, write file dot T X T नहीं है। लेकिन अब इसको मैं ज़रा एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ आप लोगों को। मैंने इसे सेव किया, इसे रन करते हैं। पहले इसे मैं क्लियर कर लेता हूँ। तो रन किया तो कुछ भी नहीं हुआ, देख रहे हो, रन किया तो कुछ नहीं हुआ क्योंकि मैंने कोई प्रिंट थोड़ा ना कराई कोई चीज़। लेकिन यहाँ पर write file dot T X T बन चुकी है हमारी, और इस write file dot T X T को जब मैं खोलूँगा तो उसके अंदर हमारा लिखा हुआ है अनुज। तो यहाँ पर इस तरीके से आप लोगों की राइटिंग हो गई है, ठीक है, आप लोगों ने कुछ राइट किया इस फाइल के अंदर। तो ये होता है हमारा राइट करने का। आप लोग चाहते हो मल्टीपल लाइंस को राइट करना, आप लोगों के पास सपोज करो बहुत सारी लाइंस का डेटा पड़ा हुआ है, ठीक है, और आप चाहते हो कि ये सारा सारा डेटा एक साथ राइट हो जाए, तो उसके लिए होता है आपका एफ डॉट राइट।
लाइंस डेटा। तो आप लोग ऐसे नहीं कर सकते, राइट लाइंस करना पड़ेगा उसके लिए आप लोगों को, ठीक है। राइट लाइंस सेव करते हैं, इसे रन करते हैं। तो अगेन कुछ भी चीज़ नहीं हुई यहाँ पे प्रिंट, लेकिन अगर हम अपनी फाइल को खोलेंगे तो अब हमारे यहाँ पे अनुज, शिवम, गौरव, काइट सब कुछ चिपक चिपक के आ रहा है। आप लोग चाहते हो कि हर एक चीज़ अलग अलग लाइन में आए तो आप लोग यहाँ पर अलग अलग लाइन पास कर सकते हो यार, ठीक है। तो शिवम के अंदर लाइन पास कर दो, गौरव के अंदर लाइन पास कर दो, यहाँ पर ऐसे ही काइट के अंदर भी लाइन डाल दो। सिमिलरली राइट करते टाइम अनुज के अंदर भी एक लाइन डाल दो, ठीक है। तो ये लाइन वाला करेक्टर भी डालोगे ना तो आप लोगों की वो लाइन ऐड हो जाएगी। इसको मैं रन करके दिखाता हूँ। अगेन रन करूँगा, कुछ भी नहीं हुआ यहाँ पर, लेकिन इस फाइल को जब मैं दोबारा ओपन करूँगा तो अब यहाँ पर हर चीज़ अलग अलग लाइन में आ रही है। लाइन में अलग अलग क्यों आ रही है? क्योंकि यहाँ पर हमने एक न्यू लाइन करेक्टर भी राइट किया है हर एक के साथ। तो इस तरीके से आप लोगों का राइट ऑपरेशन काम करते हैं। रीड और राइट के अलावा कुछ और मोड भी होते हैं, वो भी देख लेते हैं। तो read opening a file by default ये होता है, write open a file for writing. और इसके बाद एक और चीज़ करता है ये, अगर फाइल प्रेजेंट नहीं है तब तो वो फाइल बना देगा आप लोगों के लिए, और साथ में उस फाइल के अंदर दोबारा से राइट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। अगर फाइल के अंदर ऑलरेडी कुछ डेटा है तो वो डेटा पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा और दोबारा से आप लोगों का डेटा स्टार्ट हो जाएगा भरना, ठीक है। तो open a file for writing, creates a new file if does not exist और truncates the file if it exist, ठीक है। अगर फाइल ऑलरेडी प्रेजेंट है तो उस फाइल के अंदर के सारे डेटा को उड़ा देगा और उसके अंदर नया डेटा डालना ट्राई करेगा, दोबारा से डालने का ट्राई करेगा, ठीक है। तो सपोज करो मेरी जो फाइल थी इसके अंदर ना पहले कुछ और डेटा पड़ा हुआ था, मैं इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट डेटा डाल देता हूँ मैं, और इसको मैं सेव कर देता हूँ। तो अभी मेरी राइट फाइल के अंदर क्या पड़ा हुआ है, एक इंपॉर्टेंट डेटा पड़ा हुआ है, है ना। लेकिन मैं इस प्रोग्राम को रन कर देता हूँ यहाँ पे आके, तो अब क्या होगा, मेरा इंपॉर्टेंट डेटा गया यहाँ से, ठीक है, important data is no more. तो इसलिए जो राइट ऑपरेशन होता है वो बहुत खतरनाक होता है। अगर आप लोगों को अपेंड करना है, आप लोग चाहते हो पहला वाला डेटा भी रहे और आप, आपकी फाइल के एंड में अपेंड हो जाए, तो उसके लिए आप यूज़ करते हो ए, ठीक है, A open for appending at the end of the file without truncating it, truncate नहीं करता, अपेंड करने काम में आता है। Creates a new file if does not exist, ठीक है, अगर फाइल एग्जिस्ट नहीं करती तो ये न्यू फाइल बना देता है। तो ये अपेंड मोड भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है आप लोगों का फाइल के अंदर। इस अपेंड मोड को जरा ठीक से देखते हैं एक बार। तो मैंने यहाँ पर राइट मोड की जगह लगाऊंगा ए अपेंड मोड। उसके बाद इस फाइल के अंदर अगेन मेरे पास कुछ इंपॉर्टेंट डेटा होगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है, ये मैं चाहता हूँ कि खोए ना। तो अपेंड मोड में से हमने ओपन किया है, उसके बाद इसे सेव करते हैं, इसे रन करते हैं। तो अब जो आपका डेटा है वो अपेंड हो जाना चाहिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेटा भी रहा, उसके बाद जो भी डेटा था वो आपका अपेंड हो गया। तो ये होता है फ़ायदा अपेंड मोड में ओपन करने का। अगर आप लोग चाहते हो कि डेटा ट्रंकेट हो जाए तो आप लोग राइट मोड में ओपन करोगे, अगर आप लोग चाहते हो कि डेटा एंड ऑफ फाइल से दोबारा से भरना स्टार्ट हो जाए तो आप लोग अपेंड मोड में इस फाइल को ओपन कर रहे होगे। तो ये हो गया आप लोगों की File Handling. इसके बाद हमने देखा रीड फ्रॉम फाइल देख लिया, राइट फ्रॉम फाइल देख लिया, और यहाँ पर आप लोगों की File Handling खत्म हो जाती है। और इसी के साथ मुझे जो भी चीज़ें आप लोगों को पढ़ानी थी इस वीडियो के अंदर वो सारी सारी ओवर हो जाती है। अगर कहीं भी आप लोगों के कोई भी डाउट्स रह गए हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। वीडियो बताना कैसी लगी, अगर आप लोगों को पसंद आई तो ज़रूर वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो को बनाने में काफ़ी सारी मेहनत लगी है, तो as a token of gratitude आप लोग इस वीडियो को शेयर कर सकते हो अपने दोस्तों के बीच में, मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स पर शेयर कर सकते हो, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप वगैरह पर शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों की हेल्प हो जाएगी इसी के साथ।
तो यही था इस वीडियो का मोटिव, आप लोगों को Python के अंदर सिखाना कि किस तरीके से Python काम करता है from a very beginner friendly overview, ठीक है, कि आप लोगों को समझ में आ जाए कि अगर आप लोग बिल्कुल बिगनर हो तब भी आप लोग सीख सको Python को, क्योंकि काफ़ी कमाल की लैंग्वेज है और आप लोग काफ़ी सारे कमाल के प्रोजेक्ट्स इसके अंदर बना सकते हो। तो मुझे ज़रूर बताना कि आप लोग क्या-क्या चीज़ें कर पाते हो Python की हेल्प से, और बताना ये वीडियो कैसी लगी। अगर आप लोगों की कुछ हेल्प हुई तो ज़रूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।